चलो। Good afternoon everyone, good afternoon. Olympiad के इस बैच में आप सभी का बहुत बहुत welcome है। मैं हूँ शैलेंद्र पांडे, आपका Physics एजुकेटर। कैसे हैं मेरे प्यारे बच्चों? ऋषभ, शुभम, शिवम, सभी का बहुत बहुत welcome है। सभी लोग वीडियो को पहले दबा करके शेयर करिए अपने सारे फ्रेंड्स में, सारे बच्चे आ जाए, फिर हम लोग अपने आज के इस बेहतरीन से सेशन को स्टार्ट करते हैं। आज के सेशन में हम लोग पढ़ने वाले हैं आपकी Class 9th Physics के कुछ ऐसे चैप्टर्स जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है Olympiad पॉइंट ऑफ व्यू से, और बहुत ही अच्छे लेवल में, डिटेल्ड लेवल में हम लोग चीजों को पढ़ने वाले हैं। सो आज मेरे प्यारे बच्चों हम लोग motion chapter, force and laws of motion यानी कि newton's laws of motion, इसकी बात करेंगे, इन डेप्थ बात करेंगे। हाँ, एकदम चकाचक लेवल पर, फुल ऑन डिटेल्ड लेवल पर हम लोग इस चैप्टर को, अ, करने वाले हैं आज के इस सेशन में। मनीष धन्यवाद, thank you भाई। सो, आज के सेशन में भाई जल्दी से सभी लोग बता दीजिए एक बार, एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी करवाएँगे कुशल, बिल्कुल आप परेशान ना हो, ढेर सारे क्वेश्चंस करवाएँगे। और आप लोग को आज के ही इस सेशन के जस्ट ओवर होने के बाद एक प्रैक्टिस शीट मेरी तरफ से मिलेगी जिसमें आपको 35 क्वेश्चंस मैं देने वाला हूँ। वो 35 क्वेश्चंस आप लोग सॉल्व करेंगे, जो कि एक बहुत ही मतलब धांसू लेवल के क्वेश्चंस हैं। आपकी एनटीएससी जैसे एग्जामिनेशंस में कुछ-कुछ आए हुए क्वेश्चंस हैं, मतलब आपको एकदम बिंदास मजा आएगा अगर आज के इस सेशन को पूरी तरीके से आप लोग अटेंड करते हैं, एक-एक कॉन्सेप्ट को ध्यान से सुनते हैं और समझते हैं। तो सभी लोग जरा चैट बॉक्स में एक बार आग लगा दीजिए अगर आप चाहते हैं कि भैया आज का सेशन हम लोग स्टार्ट करें। सभी लोग भाई चैट बॉक्स में एक बार आग लगा दीजिए और मुझे आज्ञा दीजिए कि मैं आज के इस सेशन की धुआंधार शुरुआत कर सकूँ। यस, और सभी लोग वीडियो को लगातार शेयर करते रहेंगे, लाइक करते रहेंगे, है ना। हाँ, सो, आज की क्लास का हमारा टॉपिक क्या है? मेनली भाई साहब हम लोग दो चैप्टर्स को फुल ऑन कवर करेंगे, Motion और newton's laws of motion. तो सबसे पहले भैया Motion क्या होता है ये पढ़ेंगे, Motion के बेसिक्स के बारे में समझेंगे, then equations of motion क्या है, है ना, उनका डेरिवेशन भी आपको बता देंगे, उनका मेनली एप्लीकेशन आपको सिखाएँगे, किस तरह के क्वेश्चंस में हम लोग इक्वेशंस ऑफ Motion को अप्लाई करने वाले हैं। Then newton's laws of motion, तो हमारे न्यूटन साहब के लॉज कौन-कौन से हैं, एंड then आखिरी कॉन्सेप्ट है कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम, और कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम के भी ढेर सारे धुआंधार क्वेश्चंस भी हम लोग करेंगे, और साथ ही साथ पोल भी आपको मिलेगा। ऋषभ भाई बिल्कुल टेंशन ना लो, पोल की सारी व्यवस्था यहाँ पर कर रखी है, पोल्स पर आप लोग आंसर करेंगे। फाइनली मैं आप लोग की रैंक भी बताऊँगा, यानी कि पढ़ने के साथ साथ मस्ती भी होने वाली है।
आज के इस सेशन में, राइट। सो आइए हम लोग अपने आज के इस सेशन की शुरुआत करते हैं। तो सेशन हमारा है Motion, यानी चैप्टर हमारा है Motion. तो भाई सबसे पहली बात तो यही आती है, सर Motion क्या होता है, है ना। शुभ भाई सब बताएँगे, तुम बिल्कुल परेशान मत हो। जैसे जैसे भी चीजें आती जाएँगी आप पूछते जाना, हर एक चीज मैं बताऊँगा। रिखिल कह रहे हैं सर पोल पर क्वेश्चंस कैसे करेंगे, आपको कमेंट्स में आंसर देना है। यहाँ पर मैं क्वेश्चन पूछूँगा, उसके चार ऑप्शंस दूँगा, ए बी सी डी। आपको कमेंट में आंसर करना है जो भी आपको सही लगे, ए बी सी या डी। जैसे ही आप कमेंट पे आंसर करोगे हमारा सॉफ्टवेयर अपने आप आपके आंसर को ले लेगा और यहाँ पर मुझे बताएगा कि भाई साहब कैसे, कितने बच्चों ने कौन से ऑप्शन को चूज किया है और कितने बच्चों ने सही किया है, राइट है। मनीष कह रहे हैं सर आपने कैलकुलस पूरी तरीके से क्लियर कर दिया है, बहुत बहुत धन्यवाद मनीष भाई। आज का ये सेशन मनीष मैं बता रहा हूँ आपके लिए और बहुत बेहतरीन होगा, मेमोरेबल होगा। सो आइए हम लोग सेशन को स्टार्ट करते हैं। देखो यार, Motion से रिलेटेड मेरे प्यारे बच्चों दो टर्म्स होते हैं। सबसे पहला टर्म है रेस्ट और दूसरा टर्म है Motion, राइट। तो रेस्ट का मतलब यह होता है जब कोई ऑब्जेक्ट सराउंडिंग के रिस्पेक्ट में, टाइम के रिस्पेक्ट में अपनी पोजीशन को चेंज ना करे तो वो ऑब्जेक्ट हमारा रेस्ट में कहलाता है। और अगर कोई ऑब्जेक्ट टाइम के रिस्पेक्ट में, सराउंडिंग के रिस्पेक्ट में अपनी पोजीशन को चेंज कर रहा है तो वही ऑब्जेक्ट हमारा Motion में कहलाता है। लेकिन मेरे प्यारे बच्चों, कोई एक ही ऑब्जेक्ट एक ही समय पर रेस्ट में भी हो सकता है और किसी नेक्स्ट ऑब्जर्वर के लिए सेम ऑब्जेक्ट उसी समय पर Motion में भी हो सकता है। यानी कि यहाँ पर हम लोग एक चीज और पढ़ेंगे कि rest and motion they both are relative terms. Rest और Motion दोनों ही जो हैं वो रिलेटिव टर्म्स होते हैं, आपस में कनेक्टेड टर्म्स होते हैं। रिलेटिव टर्म्स कहने का मतलब सिंपली यही है कि सेम एक ऑब्जेक्ट, जैसे आपके लिए अभी फिलहाल मैं अगर यहाँ पे ऐसे रुका हुआ हूँ तो आपके लिए मैं रेस्ट में हो सकता हूँ, लेकिन कोई और दूसरा ऑब्जर्वर जो होगा उसके लिए मैं अभी Motion में हूँ। तो ये भी मेरे प्यारे बच्चों आप देख सकते हो, ठीक है। तो इसी को हम लोग बोलते हैं कि भैया रेस्ट और Motion ये दोनों ही रिलेटिव टर्म्स हैं। तो आइए इस चीज को थोड़ा सा आपको पहले मैं समझाता हूँ। मान लो ये हमारा अर्थ है, मान लीजिए ये हमारी धरती माता है, ये हमारा अर्थ है, और अर्थ के ऊपर, ठीक है, एक कोई यहाँ पर हम एक बड़ा सा स्टैचू खड़ा कर दे। फॉर एग्जाम्पल मान लो स्टैचू ऑफ लिबर्टी है, है ना। अब अगर अर्थ, एक चीज समझो, अभी आप लोग मेरे को बताओ, अगर ये स्टैचू ऑफ लिबर्टी है, जल्दी से कमेंट करके बताओ ये स्टैचू ऑफ लिबर्टी आपको रेस्ट में लग रहा है या Motion में लग रहा है? बताओ बेटा जरा। तो फटाफट बता दो जरा सब लोग। स्टैचू ऑफ लिबर्टी आप लोगों को रेस्ट में दिखाई पड़ रहा है या Motion में दिखाई पड़ रहा है? सुधीर भाई साहब कह रहे हैं सर आपकी सैलरी कितनी है, सर प्लीज बता दीजिए सैलरी कितनी है। भाई थोड़ी मोड़ी है, घर चल जाता है, गरीब आदमी है, थोड़ा मोड़ा बच्चों को पढ़ाते हैं, हाँ बस, और कोई इतनी ज्यादा नहीं है, हाँ है ना। <laughs> सो, बहुत सारे बच्चे यहां पर कमेंट कर रहे हैं हमारे कि सर ये जो स्टैचू ऑफ लिबर्टी है सर वो रेस्ट पर है। बिल्कुल ठीक बात है। आप लोग के लिए या मेरे लिए अभी वो हमें देखने में कैसा लग रहा है, रेस्ट पर लग रहा है। लेकिन अगर सोचो एक भाई साहब हो किसी जादुई विमान में, है एक भाई साहब जादुई विमान में हो और इन भाई साहब का नाम है मान लो जादू। जादू आपने देखा ना, कोई मिल गया मूवी सबने देखा होगा। तो वो जो जादू भाई साहब हैं अगर वो किसी दूसरे प्लेनेट से ऑब्जर्व कर रहे हैं इस स्टैचू ऑफ लिबर्टी को, तो वो तो ये कहेंगे कि यार ये जो स्टैचू ऑफ लिबर्टी है ये जिस प्लेनेट पर है वो प्लेनेट तो अपनी ही जगह पर ऐसे ऐसे घूम रहा है। भैया हमारा जो अर्थ है बोलो अपनी ही जगह पर घूम रहा होता है। अगर ये अर्थ अपनी ही जगह पर घूम रहा है तो जादू भाई साहब को अब ये स्टैचू ऑफ लिबर्टी क्या घूमता हुआ नजर आएगा मेरे प्यारे बच्चों? जल्दी से फटाफट कमेंट करके बता दीजिए। ऋषभ बिल्कुल सही बता रहे हैं, विद रिस्पेक्ट टू ऑब्जर्वर, यानी कि स्टैचू ऑफ लिबर्टी हम लोगों के लिए, हम लोगों के रिस्पेक्ट में स्टैचू ऑफ लिबर्टी रेस्ट पर है, लेकिन इस जादू के रिस्पेक्ट में यही स्टैचू ऑफ लिबर्टी बोलो Motion में है। यानी कि कौन सा ऑब्जेक्ट रेस्ट में है, कौन सा ऑब्जेक्ट Motion में है, ये किस पर डिपेंड करता है मेरे प्यारे बच्चों? ये डिपेंडेंट है ऑब्जर्वर पर, right. So rest and motion depends on, depends on observer, कि हमारा ऑब्जर्वर कहां पर है, उस ऑब्जर्वर पर यह डिपेंड करता है कि हम रेस्ट में बोलेंगे या फिर हम उसको Motion में बोलेंगे, है ना। डिस्प्लेसमेंट भी बताएंगे, एनथ सेकंड भी बताएंगे, आप बिल्कुल टेंशन ना लीजिए, कुछ भी छोड़ेंगे नहीं, हाँ कुछ भी छोड़ेंगे नहीं मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है। चलो अब Motion को, ये चीज आप लोग समझ गए होंगे, मैं यहां कहो तो लिख भी दूं, इस पॉइंट को मैं यहां पर नोट कर दे रहा हूं। Statue of Liberty is at, is at rest with respect to us, हम लोगों के रिस्पेक्ट में, but It is in motion with respect to जादू। जादू के रिस्पेक्ट में ये Motion में था, हम लोगों के रिस्पेक्ट में भाई साहब ये रेस्ट पर था। इसीलिए हम लोग कहते हैं कि भैया रेस्ट और Motion ये दोनों ही टर्म्स कैसे हैं, these two terms are relative terms, यानी कि रेस्ट और Motion जो है वो ऑब्जर्वर पर डिपेंड करता है। यानी कि दूसरे शब्दों में हम लोग ये भी कह सकते हैं भाई साहब कि रेस्ट और Motion में एब्सोल्यूट रेस्ट या एब्सोल्यूट Motion जैसा कुछ भी नहीं होता है। There is not any term like absolute rest और एब्सोल्यूट Motion. किसी भी ऑब्जेक्ट को हम ये नहीं कह सकते कि ये ऑब्जेक्ट एब्सोल्युटली रेस्ट पर है या ये एब्सोल्युटली Motion में है, क्योंकि ये रिलेटिव टर्म्स होते हैं। ठीक है, अब देखो यार Motion को समझने के लिए कुछ छोटे-छोटे टर्म्स हमारे पास हैं। सबसे पहला टर्म जो हम सबको पता होना चाहिए वो है डिस्टेंस क्या होता है। ठीक, बहुत छोटे-छोटे टर्म्स की मैं तुरंत जल्दी-जल्दी से आपसे बात करूँगा। ठीक है, सभी लोग ध्यान से मेरी बात सुनेंगे और आप सबको उम्मीद करता हूँ पता भी होगा भैया। डिस्टेंस का मतलब क्या होता है भाई, किसी भी एक जगह से दूसरी जगह तक जब जाते हो आप, मान लो आप अपने घर से आप अपने स्कूल तक जा रहे हो, ये आपका घर है और ये भाई साहब आपका स्कूल है। जब आप अपने घर से अपने स्कूल तक जाते हो तो घर से स्कूल तक जाने के बहुत सारे रास्ते हो सकते हैं। हो सकता है आप ऐसे जा रहे हो, हो सकता है आप घूमते टहलते अपने स्कूल तक पहुंचो, हो सकता है घर से निकलो अमेरिका चले जाओ फिर लौट करके आओ अपने स्कूल तक पहुंचो। यानी कि आपके घर से आपके स्कूल तक जाने के इनफाइनाइट रास्ते हैं और हर एक रास्ते में जो टोटल पाथ लेंथ है मेरे प्यारे बच्चों, वो पाथ लेंथ अलग-अलग होता है। यहां पर L1 है, यहां L2 है, ये L3 है, ये L4 है और हम सबको पता है कि ये एक भी पाथ लेंथ आपस में बराबर नहीं होता है, राइट। तो जो एक्चुअल पाथ लेंथ है बिटवीन टू पॉइंट्स, किन्हीं भी दो पोजीशंस के बीच में जो एक्चुअल पाथ लेंथ होता है भाई साहब, वही एक्चुअल पाथ लेंथ डिस्टेंस कहलाता है। जबकि shortest path length between two positions, two points is known as displacement. Clear है? शॉर्टेस्ट पाथ लेंथ जो होता है उसी को भाई साहब हम लोग डिस्प्लेसमेंट कहते हैं, डिस्प्लेसमेंट कहते हैं। बहुत ध्यान से सुनिएगा, एक एक चीज समझा रहे हैं, डेफिनेशंस लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि अब हमें थोड़ा सा, अ, कॉम्पिटिटिव अप्रोच डेवलप करना है। हम लोग आज जो पढ़ाई कर रहे हैं वो बोर्ड्स के लिए नहीं कर रहे हैं। आज की जो हमारी पढ़ाई है वो हमारे कॉम्पिटिटिव एटीट्यूड को डेवलप करने के लिए है। एक कॉम्पिटिटिव अप्रोच आज हम लोग को डेवलप करना है। तो लिखने पे बहुत ज्यादा फोकस ना करके आपको समझने पर बहुत ज्यादा फोकस करना है कि एक एक चीज दिमाग में आपके सेट हो जाए, राइट। तो डिस्प्लेसमेंट का मतलब सिंपल सा होता है बेटा, shortest डिस्प्लेसमेंट का मतलब होता है शॉर्टेस्ट डिस्टेंस। दो पॉइंट्स के बीच में जो सबसे छोटा डिस्टेंस होता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं भैया, वही है डिस्प्लेसमेंट। दैट मींस जब आप अपने घर से अपने स्कूल तक जा रहे थे तो बोलो शॉर्टेस्ट पाथ होता है घर से स्कूल को डायरेक्टली ज्वाइन कर देना, ठीक है, डायरेक्टली ज्वाइन कर देना। तो ये रहा आपका होम, ये रहा आपका स्कूल। शॉर्टेस्ट पाथ की अगर कभी कोई भी बात करे तो that is a simple straight line joining your home to the school. क्या ये बात सभी को 100% क्लियर है? अगर बात क्लियर है फटाफट जरा यहाँ पर हार्ट स्पैम हो जाए, सभी का दिल दिखाई पड़ जाना चाहिए चैट बॉक्स में। हाँ, धड़ाधड़ सभी का दिल दिखाई पड़ जाना चाहिए। बहुत ही सिंपल सी चीज है। डिस्टेंस का मतलब actual path length between two positions और डिस्प्लेसमेंट का मतलब है shortest path length between two positions, right? ठीक है सर, ये बात समझ में आई सर। आइए नेक्स्ट कॉन्सेप्ट्स की तरफ चलते हैं। अगला बहुत ही छोटा सा कॉन्सेप्ट है जो कि है स्पीड, राइट? देखो स्पीड का बहुत ही सिंपल सा मतलब है, speed means distance covered per unit time. Speed को v से रिप्रेजेंट करते हैं, it simply means distance covered upon time taken, right? तो स्पीड का फॉर्मूला हो गया डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं distance covered per unit time, distance covered per unit time is defined as speed, right? Unit की बात कर दें इसकी तो मीटर पर सेकंड हो जाएगी, ये हम सभी को पता है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। अब अगला टर्म हमारे पास है मेरे प्यारे बच्चों वेलोसिटी। कि सर ये आखिर वेलोसिटी क्या होता है sir? So what is velocity मेरे प्यारे बच्चों? वेलोसिटी का मतलब है rate of change of displacement, है ना। वेलोसिटी को भी हम लोग v से रिप्रेजेंट करते हैं, बट डिस्प्लेसमेंट को s से डिनोट कर दिया जाता है, राइट? तो फॉर्मूला हमारा क्या हो गया? Velocity is simply defined as rate of change of displacement, rate of change of displacement, rate of change of displacement is simply defined as velocity, या फिर displacement covered per unit time is also known as velocity। इस तरीके से भी हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये हमने आपको चार क्वांटिटीज की बात बता दिया। डिस्टेंस क्या है, डिस्प्लेसमेंट क्या है, स्पीड क्या है, वेलोसिटी क्या है। अगर मैं डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट के यूनिट की बात करूँ तो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट दोनों का ही यूनिट होता है मीटर।
या फिर सेंटीमीटर, है ना, किलोमीटर। लेकिन अगर स्पीड और वेलोसिटी की बात किया जाए तो उसका यूनिट होता है metre per second, centimetre per second, kilometre per hour, इस तरीके का हम लोग यूनिट लिख सकते हैं, राइट। तो मेरे प्यारे बच्चों, एक चीज मैं आपको और यहां पर सिखाने की कोशिश कर रहा हूं, that is system of units. हाँ, सिस्टम ऑफ यूनिट्स। तो यूनिट्स को लिखने के कितने तरीके हो सकते हैं, कितने सिस्टम्स हैं हमारे पास, फटाफट जरा आप लोग कमेंट करके बता दीजिए कितने सिस्टम होते हैं। हाँ भाई, ये एलविश भाई वाला सिस्टम नहीं है, ये यूनिट्स लिखने का तरीका है। सबसे पहला जल्दी से बता दो भाई कितने होते हैं। सबसे पहला सिस्टम है मेरे प्यारे बच्चों एमकेएस सिस्टम ऑफ यूनिट्स। तो एमकेएस सिस्टम में, एमकेएस सिस्टम में length is measured in metre, mass is measured in kilogram and time is measured in seconds. Length को मीटर में, मास को किलोग्राम में और टाइम को सेकंड्स में जब हम लोग मेजर करते हैं भाई साहब, तो इसको हम लोग कहते हैं एमकेएस सिस्टम। ठीक है, अब अगला हम लोग देखने वाले हैं next sir system of unit कौन सा है। अगला सिस्टम ऑफ यूनिट है मेरे प्यारे बच्चों सीजीएस सिस्टम ऑफ यूनिट, जिसमें लेंथ को हम लोग लिखने वाले हैं सेंटीमीटर में, मास को हम लोग लिखने वाले हैं ग्राम्स में, टाइम को हम लोग फिर से रिप्रेजेंट करने वाले हैं सेकंड्स में। नेक्स्ट सिस्टम ऑफ यूनिट है एफपीएस सिस्टम, जिसमें भाई साहब लेंथ को आप लिखने वाले हैं फुट में या फीट में, मास को रिप्रेजेंट हम लोग करने वाले हैं पाउंड्स में, पाउंड्स, और टाइम को यहां पर भी हम लोग लिखते हैं किसमें, सेकंड में। जनरली स्टार्टिंग फेज जब हुआ था भैया मेजरमेंट का, तब मेरे प्यारे बच्चों सिर्फ और सिर्फ तीन सिस्टम बनाए गए थे। एमकेएस सिस्टम, सीजीएस सिस्टम हमारे इंडिया में खूब धुआंधार तरीका से यूज होता है, लेकिन एफपीएस सिस्टम जो है वो थोड़ा फॉरेन कंट्रीज में ज्यादा यूज होता है, जहां पर लेंथ को फीट में, मास को पाउंड्स में, टाइम को सेकंड में मेजर किया जाता है, राइट। अच्छा सर, इसके बाद बेटा एक सिस्टम ऑफ यूनिट और बनाया गया जो कि फाइनल था, उसको एसआई सिस्टम ऑफ यूनिट कहा गया। हाँ, ऋषभ और इधर रिखिल दोनों लोग बिल्कुल सही कह रहे हैं। एसआई सिस्टम ऑफ यूनिट होता है मेरे प्यारे बच्चों international system of unit. International system of unit का मतलब यह था कि भाई साहब लेंथ को हम लोग भी मेजर करेंगे मीटर में, मास को हम लोग मेजर करेंगे किलोग्राम्स में, टाइम को फिर से मेजर करेंगे सेकेंड्स में। तो सर एसआई सिस्टम तो बिल्कुल एमकेएस की तरह लग रहा है। मेरे प्यारे बच्चों, एमकेएस, सीजीएस और एफपीएस इन तीनों सिस्टम्स में सिर्फ और सिर्फ तीन क्वांटिटीज को मेजर करने का हिसाब किताब बनाया गया था। लेकिन जब इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट बनाया गया तो यहां पर केवल तीन नहीं, सात क्वांटिटीज के मेजरमेंट का हिसाब किताब बनाया गया। लेंथ को हम मीटर में, मास को किलोग्राम में, टाइम को सेकंड में। करंट कभी मेजर करना होगा भाई साहब तो करंट को हम लोग एम्पियर में मेजर करेंगे। टेम्परेचर मेजर करना होगा तो उसको हम लोग केल्विन में मेजर करेंगे। Temperature is measured in kelvin. इसके बाद अगला मेजरमेंट है अमाउंट ऑफ सब्सटेंस का, जिसको हम लोग मोल में मेजर करते हैं। So next one is amount of substance, जिसको बेटा मोल्स में मेजर कराया गया, राइट। और आखिरी एक और है ल्यूमिनस इंटेंसिटी। ल्यूमिनस इंटेंसिटी को हम लोग मेजर करने वाले हैं कैंडला में, तो मैं वो भी यहां पे लिख रहा हूं, luminous intensity measured in candela. हाँ, तो ऑल टोटल जरा चेक कर लो, जब इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट्स की बात किया गया तो इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट्स में बेटा सात क्वांटिटीज के बारे में बताया गया, सात क्वांटिटीज के यूनिट्स को यहां पर एक्सप्लेन किया गया है, बाकी सभी में तीन-तीन यूनिट्स ही लिए जाते हैं। इसीलिए जब हम लोग इसीलिए जब हम लोग कोई भी न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं तो जनरली हम लोग का प्रेफरेंस होता है कि भाई साहब एसआई सिस्टम में क्वेश्चन को लेकर के सॉल्व करिए। शुभ बेटा, यहां पर आपको यह बताया गया है एमकेएस, सीजीएस और एफपीएस इन तीनों सिस्टम ऑफ यूनिट्स में केवल और केवल तीन ही क्वांटिटीज की बात की गई है, ठीक है, जो कि है मास, लेंथ और टाइम। जबकि एसआई यानी इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट्स में टोटल सात क्वांटिटीज की बात की गई है। सबसे पहला है लेंथ, फिर मास, फिर time, current, temperature, amount of substance और ल्यूमिनस इंटेंसिटी, और सभी का यूनिट्स भी हम लोगों को बता दिया गया है, राइट। तो हम लोग एसआई सिस्टम ऑफ यूनिट में जनरली मेजरमेंट करते हैं। अब जरा देखो, अगर डिस्टेंस कभी भी हमें मेजर करना होगा तो डिस्टेंस का यूनिट हम लोग क्या लेंगे? एसआई अगर लिख रहे हो तो मीटर लेंगे, सीजीएस यूनिट अगर आप लिख रहे हैं तो हम लोग सेंटीमीटर लेंगे, और हम सबको पता है कि वन मीटर जो है वो हंड्रेड सेंटीमीटर के बराबर होता है, या फिर वन किलोमीटर जो होता है वो वन थाउजेंड मीटर्स के बराबर होता है। बोलो ये चीज हम सबको पता है, इसमें कोई नई बात मेरे प्यारे बच्चों नहीं है। ये तो हम सभी लोग फॉर्मूला जानते ही हैं, एकदम आसान आसान से फॉर्मूले हैं, राइट।
सेम डिस्प्लेसमेंट के लिए भी है। स्पीड और वेलोसिटी की बात जब भी, भी आपसे किया जाएगा तो एसआई यूनिट उसका हो जाएगा मीटर पर सेकंड, सीजीएस यूनिट बेटा हो जाएगा उसका सेंटीमीटर पर सेकंड। और हम सबको पता है वन मीटर पर सेकंड जो है वो हंड्रेड सेंटीमीटर पर सेकंड होता है। स्पीड या वेलोसिटी को लिखने के लिए एक यूनिट, थोड़ा बड़ा यूनिट हमारे पास और है, which is one kilometre per hour. बताएँगे, बताएँगे ऋतु भाई, आप टेंशन ना लीजिए, सब बताएँगे। Syllabus के हिसाब से थोड़ा आने दो, सॉलिड एंगल क्या है, प्लेन एंगल क्या है, सब बताएँगे, तुम टेंशन ना लो भाई, तो बस मेरी बात को ध्यान से सुनो, है ना। वन किलोमीटर पर आवर, तो किलोमीटर पर आवर भी स्पीड का एक यूनिट होता है। वन किलोमीटर का मतलब होता है थाउजेंड मीटर, और वन आवर्स में बेटा सिक्सटी मिनट होते हैं, हर एक मिनट में सिक्सटी सेकेंड होता है, इसलिए यहां पर सिक्सटी इंटू सिक्सटी सेकेंड्स हो गए, यानी कि अल्टीमेटली क्या बन गया, one thousand divided by thirty six hundred metre per second. Zero zero हमने उड़ा दिए, टू से कैंसिल करेंगे तो बन जाएगा five by eighteen metre per second. So मेरे प्यारे बच्चों, वन किलोमीटर पर आवर कभी भी कहीं भी हो तो हम लोग उसको सिंपली कन्वर्ट कर सकते हैं मीटर पर सेकंड में बाय मल्टीप्लाइंग फाइव बाई एटीन। और अगर कभी इसका उल्टा करना हो, यानी कि वन मीटर पर सेकंड हो और इसको हमें कन्वर्ट करना हो किलोमीटर पर आवर में, तो हम एटीन बाई फाइव का मल्टीप्लाई वहां पर धड़ाधड़ कर देंगे। बोलो यार, फील आ रहा है क्या? वीडियो को लाइक नहीं किया है तो पाप पड़ेगा ना लायकों। वीडियो को फटाफट लाइक करिए, अपने सारे फ्रेंड्स में शेयर करो ताकि ज्यादा से ज्यादा बच्चे कनेक्ट हों और यार थोड़ा सा बेहतरीन माहौल और बन जाए, है ना। फटाफट सभी लोग शेयर कर देंगे, लाइक नहीं किया है तो तुरंत लाइक करो, है ना। वेरी गुड बेटा, फील आ रहा है, हाँ, very nice very nice very nice, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। चलो आ जाओ, आगे बढ़ते हैं, थोड़ा और आगे बढ़ते हैं और डेप्थ में आ जाते हैं। अब आ जाओ जरा आपको थोड़ा सा फील दिला देते हैं फिजिकल क्वांटिटी के बारे में। What is physical quantity बेटा? एनीथिंग विच इज मेजरेबल, कोई भी ऐसी चीज जिसको हम लोग मेजर कर सकते हैं उसको हम लोग बेटा फिजिकल क्वांटिटी कहते हैं। तो फिजिकल क्वांटिटी कहने का मतलब कहीं ना कहीं किस चीज से है? मेजरेबल से। अगर कोई क्वांटिटी हमारी मेजरेबल है, उस क्वांटिटी को अगर हम नाप सकते हैं, मेजर कर सकते हैं, तो वो क्वांटिटी हमारी फिजिकल क्वांटिटी कहलाती है। फॉर एग्जाम्पल, किसी भी चीज का मास अगर मेजर करना हो बेटा तो सिंपली आप मेजर कर सकते हो। कोई डिस्टेंस मेजर करना हो, लेंथ मेजर करना हो, आप मेजर कर सकते हैं। टाइम को मेजर करना हो आप कर सकते हैं। करंट को मेजर करना हो आप कर सकते हैं। बोलो एरिया वॉल्यूम को मेजर करना हो हम लोग धड़ाधड़ कर सकते हैं।
है ना, डेंसिटी को मेजर करना हो हम वो भी कर सकते हैं। ये सारी ही क्वांटिटीज और ऐसी बहुत सारी क्वांटिटीज हमारे पास हैं, इन सारी क्वांटिटीज को हम लोग धड़ाधड़ मेजर कर सकते हैं। लेकिन जरा कमेंट करके बता दो, क्या प्यार को मेजर किया जा सकता है? फटाफट बताइए, क्या प्यार को मेजर किया जा सकता है मेरे प्यारे बच्चों? बताओ, क्या प्यार को मेजर किया जा सकता है? Is the love measurable? क्या ये मेजरेबल है? It is not measurable. प्यार को हम मेजर नहीं कर सकते हैं। इसका मतलब मेरे प्यारे बच्चों, <laughs> इसका मतलब मेरे प्यारे बच्चों, प्यार जो है, लव जो है, वो हमारी फिजिकल क्वांटिटी नहीं होती है। हाँ, राइट है ना? So love is not measurable, so love is not physical quantity. Love जो है वो फिजिकल क्वांटिटी नहीं होती है। Love is not physical quantity. Clear है? अच्छा सर, ठीक है सर, बात समझ में आई। मेरे प्यारे बच्चों, अगर मैं आपसे इन जनरल कुछ क्वेश्चंस पूछ लूं, जैसे ये पेन भैया कितने रुपए का आता है, तो कुछ लोग कहेंगे सर जी दस रुपए का आता है। मैं कहूं बेटा मेरी हाइट जरा बता दो कितनी है, तो आप कहेंगे सर जी छह फीट है। ठीक है, मैं आपसे कहूं यार मेरा मास बता दो, तो आप सब लोग कहेंगे सर देखने में हट्टे कट्टे लग रहे हो, आपका मास अस्सी किलो से कम तो नहीं है होगा। बोलो यार, बोलो यार, क्या ये बात समझ में आ गई आपको? क्या ये बात समझ में आ गई? मैंने तीन जनरल क्वेश्चंस आपसे पूछे हैं, लेकिन तीनों क्वेश्चंस का जो आंसर आपने दिया है वो आंसर के हिसाब से पहले आपने नंबर बताए हैं। नंबर का मतलब होता है बेटा न्यूमेरिकल वैल्यू। नंबर का मतलब क्या होता है भाई साहब? न्यूमेरिकल वैल्यू, राइट। और जो बाद में लिखा है इनको हम लोग क्या बोलते हैं? They are known as units, right. किसी भी एक फिजिकल क्वांटिटी में मेरे प्यारे बच्चों दो चीजें होती हैं। सबसे पहला है उसका न्यूमेरिकल वैल्यू और दूसरा है उसका यूनिट। इसी न्यूमेरिकल वैल्यू को मैग्नीट्यूड भी कहा जाता है। This is also termed as magnitude. तो कभी भी मैग्नीट्यूड की बात करें, न्यूमेरिकल वैल्यू की बात करें, मतलब नंबर वाले पार्ट्स की बात हो रही है। और बेटा कोई भी फिजिकल क्वांटिटी जो होती है, that physical quantity is always constant.
कोई भी फिजिकल क्वांटिटी बेटा हमेशा कैसी होती है? कांस्टेंट होती है। कांस्टेंट कहने का मतलब यह है कि अगर मैंने लिखा है वन मीटर तो मैं इसको 100 सेंटीमीटर लिख सकता हूं, मैं इसको 1000 मिलीमीटर लिख सकता हूं, लेकिन मेरे प्यारे बच्चों चाहे मैं वन मीटर बोलूं, चाहे मैं 100 सेंटीमीटर बोलूं, चाहे मैं 1000 मिलीमीटर बोलूं, बोलो तीनों का मतलब एक ही है, तीनों का सेंस एक ही है। मैं वन किलोग्राम बोलूं या फिर मैं इसी को वन थाउजेंड ग्राम बोल दूं, बोलो मतलब सेम है, मतलब कहीं भी यहां पर चेंज मेरे प्यारे बच्चों नहीं हुआ है। इसका मतलब फिजिकल क्वांटिटी हमेशा कांस्टेंट होती है। इसका मतलब अगर फिजिकल क्वांटिटी हमारी कांस्टेंट है, ठीक है, तो हम एक चीज यहां पर और कह सकते हैं कि भैया n इंटू यू अगर कांस्टेंट है तो numerical value is constant upon unit. Constant को हटाओगे प्रोपोर्शनलिटी का साइन आ जाएगा, यानी कि numerical value is inversely proportional to unit. Numerical value हमारा यूनिट के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, तो अगर यूनिट बड़ा है तो न्यूमेरिकल वैल्यू छोटी होगी, अगर यूनिट छोटा है तो उसमें न्यूमेरिकल वैल्यू मेरे प्यारे बच्चों बड़ी हो जाएगी। जैसे मीटर छोटा यूनिट है, है ना, लेकिन अगर सेंटीमीटर के कंपैरिजन में देखें तो मीटर बड़ा यूनिट है। अगर मीटर बड़ा यूनिट है तो नंबर देखो छोटा है, सेंटीमीटर छोटा यूनिट है तो उसके बगल में जो नंबर है वो बड़ा है, है ना। बिल्कुल उसी तरीके से किलोग्राम बड़ा यूनिट है तो उसके बगल में जो न्यूमेरिकल वैल्यू है वो छोटी है, और ग्राम छोटा यूनिट है तो उसके बगल में जो न्यूमेरिकल वैल्यू है वो मेरे प्यारे बच्चों बड़ी है। क्या आप सभी को फील आ रहा है? अगर फील आ रहा है तो फटाफट यहां पर जरा सभी लोग अपना अपना दिल दिखा दीजिए भैया, है ना। और क्योंकि n इंटू यू कांस्टेंट है मेरे प्यारे बच्चों, तो n1 u1 is equal to n2 u2 ऐसा भी लिखा जा सकता है, राइट। n1 u1 बराबर n2 u2 का मतलब यही है, one metre is equal to hundred centimetre. तो देखो one metre is equal to hundred centimetre, it simply means unit बड़ा हुआ तो न्यूमेरिकल वैल्यू छोटी, यूनिट छोटा हुआ तो न्यूमेरिकल वैल्यू बड़ी हो गई। अल्टीमेटली जो फिजिकल क्वांटिटी है वो हमेशा कांस्टेंट होती है, ठीक है। ठीक है सर, बात समझ में आई। फिजिकल क्वांटिटी को, फिजिकल क्वांटिटी को on the basis of direction, physical quantity को on the basis of direction हम लोग सबसे पहली कैटेगरी में ला सकते हैं जिसका नाम है स्केलर क्वांटिटी। दूसरी कैटेगरी है बेटा वेक्टर क्वांटिटी, और एक कैटेगरी और होती है जिसका नाम है टेंसर क्वांटिटी। थोड़ा सा लेवल भैया उठ गया है, है ना। वैसे तो हम सभी के Syllabus में Class 9th में, 10th में, 11th में, 12th में, 12th तक के Syllabus में बेटा सिर्फ दो ही क्वांटिटी तुम्हारे Syllabus में है, स्केलर और vector quantities. But in originally, original way में अगर मैं आपको समझाऊं तो तीन तरह की क्वांटिटीज होती हैं, स्केलर, वेक्टर और टेंसर क्वांटिटीज। स्केलर क्वांटिटीज वो हैं जिनके पास सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड है। All those quantities which have only magnitude, they are known as scalar quantities. Vector quantities वो होती हैं जिनके पास मैग्नीट्यूड के साथ-साथ, मैग्नीट्यूड के साथ-साथ डायरेक्शन भी होता है। मैग्नीट्यूड के साथ-साथ डायरेक्शन भी जिनके पास होता है वो वेक्टर क्वांटिटी है। अच्छा सर, तो फिर टेंसर क्या है सर? बेटा टेंसर के पास भी मैग्नीट्यूड के साथ-साथ डायरेक्शन होता है। तो सर डिफरेंस क्या है? डिफरेंस क्या है सर? डिफरेंस मेरे प्यारे बच्चों ये है, वेक्टर क्वांटिटीज वो होती हैं जिनमें मैग्नीट्यूड के साथ-साथ डायरेक्शन होता है और उसके साथ-साथ these quantities follow, these quantities follow vectors addition law, follow vectors addition laws. Vectors को ऐड करने के लिए बेटा कुछ सर्टेन नियम होते हैं, कुछ रूल्स होते हैं, तो वेक्टर क्वांटिटीज उनको फॉलो करती हैं, है ना। लेकिन, लेकिन जो टेंसर क्वांटिटी है, they doesn't follow vectors addition laws. Vectors को ऐड करने के लिए मेरे प्यारे बच्चों कुछ सर्टेन मेथड्स होते हैं, ठीक है। तो ये वेक्टर क्वांटिटीज उन वेक्टर के मेथड्स को, एडिशन लॉज को फॉलो करती हैं, लेकिन टेंसर क्वांटिटीज उनको फॉलो नहीं करती हैं। क्लियर है ना? अब आ जाओ और डेप्थ में आपको ले चलते हैं, क्योंकि भैया Olympiad की बात है तो एकदम आपका दिल गार्डन गार्डन हो जाएगा भैया। हाँ, सो स्केलर क्वांटिटीज की अगर बात कर लिया जाए मेरे प्यारे बच्चों, तो स्केलर क्वांटिटीज का एग्जाम्पल मैं आपको बता रहा हूं, जैसे मास। किसी भी चीज की मास को बताने के लिए बोलो डायरेक्शन का कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। किसी भी चीज का लेंथ बताने के लिए या किसी भी चीज का डिस्टेंस बताने के लिए बोलो डायरेक्शन का कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। मैं आपसे कहूं किसी चीज की, किसी ऑब्जेक्ट की स्पीड को बताने के लिए भी डायरेक्शन का कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। वॉल्यूम बताने के लिए भी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। डेंसिटी के लिए भी डायरेक्शन का कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। ऐसी बहुत सारी क्वांटिटीज बोलो हम लोग यहां पर नोट कर सकते हैं, राइट। बहुत सारी क्वांटिटीज को हम लोग नोट कर सकते हैं। वर्क की बात करें तो वर्क भी बेटा हमारा कैसी क्वांटिटी है? स्केलर क्वांटिटी है। Work is also scalar quantity. अब वेक्टर्स की बात करें, जैसे जैसे डिस्प्लेसमेंट, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट के केस में हमसे क्या बोला गया, अपने घर से सीधे स्कूल जाओ, अपने घर से सीधे स्कूल जाओ, एक सर्टेन डायरेक्शन में जाना है, it is shortest distance in fixed direction, है ना, क्योंकि फिक्स्ड डायरेक्शन में मूव करना है इसलिए डिस्प्लेसमेंट कैसी क्वांटिटी है बेटा, वेक्टर क्वांटिटी होती है, राइट। बिल्कुल इसी तरीके से वेलोसिटी भी हमारी वेक्टर क्वांटिटी होती है, एक्सेलरेशन भी हमारा वेक्टर क्वांटिटी होता है, ठीक, एक्सेलरेशन। फोर्स भी हमारा वेक्टर क्वांटिटी होता है, मोमेंटम भी हमारा वेक्टर क्वांटिटी होता है। ये सारी क्वांटिटीज मेरे प्यारे बच्चों वेक्टर के एडिशन लॉज को भी फॉलो कर रही होती हैं। क्लियर है क्या, बात समझ में आ रही है क्या? अब बात आई सर टेंसर क्वांटिटीज क्या है। बेटा जैसे टाइम, टाइम कैसी क्वांटिटी है, टेंसर क्वांटिटी। बोलो टाइम हमेशा आगे बढ़ता है, कहते हैं ना कि समय हमेशा आगे बढ़ता है, समय कभी भी लौट कर नहीं आता, वापस नहीं आता टाइम कभी भी लौट कर। तो टाइम कैसी क्वांटिटी है, टेंसर क्वांटिटी है। क्यों? क्योंकि टाइम के पास मैग्नीट्यूड भी है, डायरेक्शन भी है, लेकिन टाइम वेक्टर के एडिशन लॉ को फॉलो नहीं करता है। बिल्कुल इसी तरीके से करंट, करंट के पास भी बेटा डायरेक्शन होता है, क्योंकि इलेक्ट्रिक करंट हमेशा इलेक्ट्रॉन के अपोजिट डायरेक्शन में बेटा फ्लो कर रहा होता है। इलेक्ट्रॉन जाएगा इधर तो इलेक्ट्रिक करंट माना जाता है अपोजिट डायरेक्शन में, तो इसके पास भी डायरेक्शन हो गया, है ना। डायरेक्शन करंट के पास है, लेकिन करंट भी वेक्टर के एडिशन लॉ को फॉलो नहीं करता है, इसलिए करंट भी कैसी क्वांटिटी हो गई, टेंसर। बाकी आप लोग अभी आगे और पढ़ेंगे, जैसे प्रेशर, प्रेशर भी बेटा टेंसर क्वांटिटी है। क्लास इलेवेंथ में आओगे तो एक क्वांटिटी पढ़ोगे मोमेंट ऑफ इनर्शिया, वो मोमेंट ऑफ इनर्शिया भी कैसी क्वांटिटी है भाई साहब, टेंसर क्वांटिटी है, ठीक है। लेकिन क्योंकि टेंसर अपने लोगों के Syllabus में नहीं होता है, इसीलिए मेरे प्यारे बच्चों ये सारी टेंसर क्वांटिटीज को Class 9th और 10th में उठाकर किसमें डाल दिया जाता है, स्केलर क्वांटिटीज में। तो 9th और 10th के लेवल पर अगर कोई आपसे पूछे टाइम कैसी क्वांटिटी है, तो आपको कहना चाहिए सर वैसे तो टेंसर होती है, बट 9th 10th के लेवल पर वो स्केलर क्वांटिटी है। कोई पूछे आपसे कि भाई करंट और प्रेशर कैसी क्वांटिटी है, तो आपको क्या बोलना चाहिए सर, स्केलर क्वांटिटी होती है। क्लियर है क्या? बोलो यार, क्या आपको फील आ रहा है, क्या चीजें समझ में आ रही हैं, है ना? एक बच्चा पूछ रहा है सर वेक्टर का एडिशन लॉ क्या है। देखो यार, अब वो आउट ऑफ ट्रैक आप मेरे को लेके जा रहे हैं, लेकिन अब मैं आपकी इच्छाओं की पूर्ति जरूर करूँगा, है ना। <laughs> सो, अगर ये कोई एक वेक्टर है इस डायरेक्शन में, कोई दूसरा वेक्टर है इस डायरेक्शन में, और हमसे कहा जाए भैया दोनों वेक्टर्स को ऐड कर दो, तो वेक्टर को ऐड करने का तरीका है सेकंड वेक्टर के टेल को फर्स्ट वेक्टर के हेड पर ज्वाइन कर दीजिए। जैसे ही आप ज्वाइन करेंगे, जरा चेक कर लो, ये रहा हमारा पहला वेक्टर, ये रहा हमारा दूसरा वेक्टर। अब अगर कोई बोले कि इन दोनों को ऐड करना है तो फर्स्ट पॉइंट को लास्ट पॉइंट से जोड़ देना है, यही कहलाता है रिजल्टेंट वेक्टर, जिसका मतलब है A vector plus B vector. तो वेक्टर को ऐड करने के लिए यह मेथड होता है जिसको कहा जाता है triangles law of vector addition. ये वेक्टर को ऐड करने के लिए ट्रायंगल्स लॉ कहलाता है। This is triangles law of vector addition. This is triangles law of vector addition, right? ये ट्रायंगल्स लॉ होता है वेक्टर्स को ऐड करने के लिए। और मेरे प्यारे बच्चों, हम सबको पता है कि स्केलर क्वांटिटीज को ऐड करने के लिए ऐसा कोई नियम नहीं होता है। मैं कहूं भैया एक ऑब्जेक्ट का मास था चार किलो, इसके ऊपर पांच किलो का एक ऑब्जेक्ट और रख दिया, बोलो टोटल मास कितना हुआ? तो हम सब बोलेंगे फोर केजी प्लस फाइव केजी, यानी टोटल नाइन केजी। लेकिन यहां पर एक सर्टेन मेथड होता है कि इस डायरेक्शन में दिखाएंगे, इस डायरेक्शन में दिखाएंगे, फिर इनिशियल पॉइंट को फाइनल पॉइंट से ऐड करेंगे, मिलाएंगे, तब जाकर के रिजल्टेंट मिलेगा, है ना। ऐसा कुछ भी स्केलर क्वांटिटीज में नहीं होता है, है ना। शुभ भाई, टेंसर क्वांटिटी का मतलब ऐसी क्वांटिटीज जिनके पास मैग्नीट्यूड भी है, डायरेक्शन भी है, लेकिन वो वेक्टर के एडिशन लॉ यानी इस तरह के किसी भी लॉ को फॉलो नहीं करता। जैसे मैं आपसे बोलूं कि भैया करंट देखो, मैं आपसे बोलूं ये एक वायर है, ये दूसरा वायर है, यहां पे जुड़ गया है और ये तीसरा वायर है। इस वाले वायर से वन एम्पियर का करंट आ रहा है, इस वाले वायर से टू एम्पियर का करंट आ रहा है। शुभ जरा कमेंट करके बताओ इधर की तरफ कितना करंट जाने वाला है, फटाफट बता दो बेटा। वन एम्पियर का करंट आ रहा है, टू एम्पियर का करंट आ रहा है, बोलो इधर की तरफ कितना करंट जाएगा, शुभ फटाफट बता दीजिए। तो तीन एम्पियर, यस। शुभ ने कहा सर इधर तीन एम्पियर जाएगा। तो शुभ भाई ये तीन एम्पियर कहां से आया? तुमने कहा सर वन प्लस टू थ्री होता, सर ये कौन सी बड़ी बात है, ये तो हमें बचपन से आता है। बोलो यार, है ना। तो ये जो तुमने यहां पे अप्लाई किया ना वन एम्पियर प्लस टू एम्पियर बराबर थ्री एम्पियर, ये सिंपल है, यही है स्केलर क्वांटिटी वाला नेचर। यानी कि करंट के पास डायरेक्शन भी है, उसके बावजूद उसको ऐड करने का तरीका सिंपल सा है, इसीलिए करंट को हम टेंसर क्वांटिटी में कंसीडर करते हैं। बिल्कुल इसी तरीके से टाइम को भी टेंसर और प्रेशर को भी हम टेंसर क्वांटिटी कहते हैं, क्योंकि उसको ऐड करने का तरीका ऐसा होता है। अथर्व भाई मैं समझा चुका हूं, ये है वेक्टर्स को ऐड करने के कुछ नियम। तो ये triangles law of vector addition मैंने बताया है, वीडियो को थोड़ा पीछे करो और धड़ाधड़ देख डालो, ठीक है। सो, फिलहाल हम लोगों ने यहां पे चार क्वांटिटीज की बात किया था। डिस्टेंस कैसी क्वांटिटी हो गई भैया? स्केलर।
डिस्टेंस कैसी क्वांटिटी है? स्केलर, क्योंकि इसका कोई फिक्स डायरेक्शन नहीं है। डिस्प्लेसमेंट कैसी क्वांटिटी है भैया? वेक्टर, क्योंकि इनके पास एक फिक्स डायरेक्शन होती है। स्पीड कैसी क्वांटिटी है? स्केलर, क्योंकि इनके पास फिर से कोई फिक्स डायरेक्शन नहीं होती है। वेलोसिटी कैसी क्वांटिटी है भैया? वेक्टर, क्योंकि इनके पास फिक्स डायरेक्शन होती है। ठीक है भाई, चलो बहुत बढ़िया। देखो मेरी बातों को, एक एक बात को ध्यान से बेटा सुनना। हँसी मजाक में बातें जरूर आएँगी, लेकिन आएँगी सारी सीरियस बातें, है ना। इसलिए एक एक चीज को सुनते रहिएगा, कहीं पर भी आप बोर भी नहीं होंगे और आपको हर एक चीज आज समझ में आएगी, एक बेहतरीन लेवल पर चीजें समझ में आएँगी। सिर्फ ध्यान से सुनना है एक एक बात को, ठीक है। और थोड़ा सा यहाँ पे अपना दिल विल दिखाते रहना कमेंट सेक्शन में, है ना, पता चलना चाहिए, पता चलना चाहिए, है ना, टीचर को भी। सो, स्केलर और वेक्टर क्वांटिटी, टेंसर क्वांटिटी के बारे में मैंने आपको हिंट दे दिया है। अब थोड़ा सा और डेप्थ में घुसने की बात आ गई है, इसलिए अब हम लोग आगे बढ़ रहे हैं अपने अगले टॉपिक की तरफ, जिसका नाम है भाई साहब, जिसका नाम है भाई साहब एक्सेलरेशन। अभी पोल वाले क्वेश्चंस भी करने, थोड़े से कुछ एक दो कॉन्सेप्ट्स और पढ़ा लेने दो, फिर वापस आते हैं पोल्स पर और आपसे क्वेश्चन सॉल्व करवाते हैं, और आप ही लोग सॉल्व करके अभी बताओगे मेरे को क्वेश्चंस, है ना। So next topic we have is acceleration. Sir acceleration क्या होता है? तो मेरे प्यारे बच्चों, एक्सेलरेशन का मतलब है, it is denoted by A. Acceleration का मतलब है delta V by delta T. Sir delta V क्या होता है? डेल्टा वी का मतलब है change in velocity. Delta V का मतलब क्या होता है? Change in velocity, right. तो एक्सेलरेशन को हम लोग क्या लिख सकते हैं? Change in velocity upon time interval. Time interval. जब किसी ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी लगातार चेंज हो रही हो, जब किसी ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी लगातार चेंज हो रही हो, तब हम लोग कहते हैं कि वो ऑब्जेक्ट एक्सेलरेशन में है। तब हम लोग कहते हैं कि वो ऑब्जेक्ट हमारा एक्सेलरेशन में है। So acceleration is simply defined as delta v by delta t, यानी change in velocity upon time interval. इसी को हम ऐसा भी लिख सकते हैं, final velocity minus initial velocity upon t. तो ये भी एक्सेलरेशन का एक फॉर्मूला होता है कि final velocity v minus initial velocity u divided by time taken. Deepu Raj पूछ रहे हैं सर ये डॉट प्रोडक्ट क्या होता है? बेटा आज हम लोग डॉट और क्रॉस प्रोडक्ट में नहीं जा रहे हैं, क्योंकि ये सेशन हमारा जो है वो Motion और Laws of Motion के लिए डेडिकेटेड है। कभी वेक्टर की बात करेंगे तो आपको वहाँ पर बताएँगे कि डॉट प्रोडक्ट क्या है और क्रॉस प्रोडक्ट क्या है। वेक्टर्स को ऐड, अ, सॉरी मल्टीप्लाई करने के लिए दो तरीके होते हैं, डॉट प्रोडक्ट और क्रॉस प्रोडक्ट। वो एकदम अलग चीज है। अभी फिलहाल यहाँ पे डॉट और क्रॉस प्रोडक्ट का कोई यूज नहीं है, इसलिए आप कतई टेंशन ना लें, है ना। क्लास इलेवेंथ में आपके Syllabus में आएगा। सो एक्सेलरेशन क्या होता है भाई साहब? Rate of change of velocity. तो मैं यहाँ लिख रहा हूँ लिख रहा हूं, rate of change of velocity, rate of change of velocity of any object is defined as acceleration. So acceleration is delta v by delta t, v minus u by t. ऐसा फॉर्मूला एक्सेलरेशन का होता है। अगर एक्सेलरेशन पॉजिटिव है तो ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी लगातार इंक्रीज करती है, एक्सेलरेशन निगेटिव है ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी लगातार डिक्रीज करती है, और अगर एक्सेलरेशन जीरो है मेरे प्यारे बच्चों तो ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी कांस्टेंट हो जाती है, राइट। अगर एक्सेलरेशन पॉजिटिव है तो वेलोसिटी इंक्रीज होगी, लगातार वेलोसिटी बढ़ेगी। एक्सेलरेशन निगेटिव है अगर, तो इसी को हम लोग रिटार्डेशन भी कहते हैं। निगेटिव एक्सेलरेशन को ही हम लोग रिटार्डेशन भी कहते हैं, रिटार्डेशन भी हम लोग कहते हैं, राइट। और अगर वही एक्सेलरेशन जीरो हो जाए तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं कि भैया वेलोसिटी जो है वो कांस्टेंट हो गई है ना, वेलोसिटी जो है वो कांस्टेंट हो गई। क्या इतनी बात आप सभी को एकदम क्रिस्टल क्लियर है? फटाफट जरा बता दीजिए कमेंट सेक्शन में। अगर क्रिस्टल क्लियर है फटाफट वीडियो को लाइक करें, <laughs> चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने सारे दोस्तों में शेयर करें। ऐसा <laughs> नहीं नहीं, यहां कमेंट में बताओ भाई, लाइक तो कर ही देना, लेकिन कमेंट में बताओ क्या एकदम क्रिस्टल क्लियर है। तो मनीष पांडे ने बिल्कुल हीरा निकाल के दिखाया है। कह रहे सर ये देखो डायमंड, एकदम सर क्रिस्टल क्लियर है, बिल्कुल हीरा है सर सदा के लिए। ऐसा मीना बेटा अभी वर्क पावर एनर्जी की बात नहीं कर रहे हैं, सीक्वेंस से चलने दो यार। अगर मैं मेढक की तरह ऐसे कूदूंगा कि अभी Motion, फिर जंप करके तुरंत आ गया मैं डिफरेंशिएशन, फिर मैं आ गया वेक्टर, फिर लो वर्क, फिर आ गया <laughs> newton's laws of motion, फिर आ गया पावर, तो भैया खिचड़ी पक जाएगी। जैसे खिचड़ी होता है ना, खिचड़ी में सब मिला दिया जाता है, जो घर में सामान धरा हो सब उठा के खिचड़ी में मिला दो, खिचड़ी है ना। तो वैसा हम लोग यहां नहीं करेंगे, नहीं तो एकदम ही भैया क्या हो जाएगा, खिचड़ी बन जाएगा। ऐसा नहीं करेंगे बेटा मीना, है ना। हाँ मिक्स वेज बन जाएगा मनीष भाई, बिल्कुल सही है। हाँ ठीक है अथर भाई, तुम मेरी बात को बस ध्यान से सुनो। अगर एक्सेलरेशन पॉजिटिव है तो वेलोसिटी लगातार बढ़ रही होगी, एक्सेलरेशन निगेटिव है तो वेलोसिटी लगातार घट रही होगी, और अगर एक्सेलरेशन जीरो है तो वेलोसिटी को कांस्टेंट मान लेंगे। कई बार टीचर्स ये समझाते हैं साइन कन्वेंशन के हिसाब से, वो भी सही है, साइन कन्वेंशन के हिसाब से कि अगर ऑब्जेक्ट ऊपर जा रहा है, है ना, तो उन्होंने बोला वेलोसिटी पॉजिटिव है, एक्सेलरेशन पॉजिटिव है। ऑब्जेक्ट नीचे जा रहा है, वेलोसिटी निगेटिव है, एक्सेलरेशन निगेटिव है। ये भी तरीके होते हैं। अभी आगे उन सब की बात मैं आपसे करूँगा, आप कतई टेंशन ना लीजिए, ठीक है भाई। तो अब आ जाते हैं टाइप्स ऑफ motion पर। टाइप्स ऑफ motion पर जो मैं चीजें समझा रहा हूँ तुम बस पूरी तरीके से उसको समझ लो। हर एक न्यूमेरिकल तुम्हारा तुमसे सॉल्व होगा मेरे प्यारे बच्चों। टाइप्स ऑफ motion, तो भैया motion होता है बिल्कुल दो तरीके का। सबसे पहला है यूनिफॉर्म motion और दूसरी कैटेगरी है नॉन यूनिफॉर्म motion. पहला motion का टाइप है यूनिफॉर्म motion, दूसरा है नॉन यूनिफॉर्म motion. Motion का मतलब ऑब्जेक्ट का पोजीशन चेंज होना। यूनिफॉर्म motion का मतलब है जब कोई ऑब्जेक्ट इक्वल डिस्टेंस कवर करे, जब कोई ऑब्जेक्ट इक्वल डिस्टेंस कवर करे in equal interval of time, equal interval of time. अगर कोई ऑब्जेक्ट इक्वल टाइम इंटरवल में इक्वल डिस्टेंसेस कवर कर रहा है, है ना, तो भैया इक्वल टाइम में इक्वल डिस्टेंस अगर वो कवर कर रहा है तो motion बेटा कैसा है, यूनिफॉर्म, है ना। Motion कैसा है, यूनिफॉर्म। और अगर वो ऑब्जेक्ट अनइक्वल डिस्टेंस कवर कर रहा हो in equal interval of time, then its motion is said to be non uniform motion. मान लो ऑब्जेक्ट पहले एक सेकंड में दो मीटर चला, नेक्स्ट एक सेकंड में फिर से दो मीटर चला, नेक्स्ट एक सेकंड में भैया फिर से दो मीटर चला, नेक्स्ट एक सेकंड में फिर से दो मीटर चला, तो बोलो ये ऑब्जेक्ट हर एक सेकंड में दो दो मीटर का डिस्टेंस कवर कर रहा है, इसलिए इस ऑब्जेक्ट की जो स्पीड है मेरे प्यारे बच्चों, इस ऑब्जेक्ट की जो स्पीड है मेरे प्यारे बच्चों वो दो मीटर पर सेकंड हो जाएगी। यानी कि ऑब्जेक्ट की स्पीड यहाँ पर कैसी है, कांस्टेंट है। तो अगर किसी ऑब्जेक्ट की स्पीड कांस्टेंट हो तो उस ऑब्जेक्ट के motion को यूनिफॉर्म motion कहा जाता है। अगर स्पीड कांस्टेंट है मेरे प्यारे बच्चों, और हम लोग बात कर रहे हैं स्ट्रेट लाइन motion का, स्ट्रेट लाइन motion का, बोलो यार अगर स्पीड कांस्टेंट है और स्ट्रेट लाइन motion की बात कर रहे हैं तो बोलो वेलोसिटी भी कैसी हो जाएगी, कमेंट करके बता दो जरा।
For straight line motion बोलो वेलोसिटी भी कैसी हो जाएगी मेरे प्यारे नन्हे मुन्ने बच्चों? Velocity will be also constant. क्योंकि जब बात स्ट्रेट लाइन की की जाती है तो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट बराबर होता है। जब स्ट्रेट लाइन की बात करते हैं तो स्पीड और वेलोसिटी भी बराबर होती है। क्लियर है ना? हाँ, स्पीड और वेलोसिटी बराबर हो जाएगी अगर हम स्ट्रेट लाइन motion की बात कर रहे हैं तो। ठीक है भाई, सो स्पीड कांस्टेंट है, वेलोसिटी भी हमारी कांस्टेंट है। जरा सभी लोग बता दीजिए एक्सेलरेशन कितना होगा? एक्सेलरेशन बोलो इस केस में कितना होगा? What is the value of acceleration? Acceleration का फॉर्मूला होता है change in velocity upon time interval. Yes yes, very good. So this value is zero. यानी कि यूनिफॉर्म motion हमारा जो होता है वो अनएक्सेलरेटेड motion होता है, है ना? यूनिफॉर्म motion मेरे प्यारे बच्चों कैसा motion है? Unaccelerated. Uniform motion is unaccelerated motion. और नॉन यूनिफॉर्म motion की बात जरा कर लेते हैं, नॉन यूनिफॉर्म motion की बात कर लेते हैं। ऑब्जेक्ट भैया पहले सेकंड में फॉर एग्जांपल दो मीटर चला, नेक्स्ट एक सेकंड में तीन मीटर चला, नेक्स्ट एक सेकंड में चार मीटर चला। इस बार जो ऑब्जेक्ट है वो हर एक सेकंड में अनइक्वल डिस्टेंस कवर कर रहा है, इसलिए ऑब्जेक्ट की जो स्पीड है वो कांस्टेंट नहीं है। Speed of the object is not constant. ठीक, अगर स्पीड कांस्टेंट नहीं है भाई साहब तो वेलोसिटी तो बोलो वैसे भी कांस्टेंट नहीं होगी। स्पीड कांस्टेंट नहीं है, वेलोसिटी भी कांस्टेंट नहीं है, लेकिन एक्सेलरेशन के बारे में क्या ख्याल है बता दो? ये motion में एक्सेलरेशन होगा या नहीं होगा? बोलो एक्सेलरेशन यहां पर होगा या नहीं होगा? फटाफट बता दीजिए। एक्सेलरेशन के बारे में क्या ख्याल है? स्पीड कांस्टेंट नहीं है, वेलोसिटी भी कांस्टेंट नहीं है, इसका मतलब वेलोसिटी वेरिएबल है। अगर वेरिएबल वेलोसिटी है मेरे प्यारे बच्चों तो बोलो it is accelerated motion. ये motion कैसा होता है? एक्सेलरेटेड होता है, यानी कि यहां पर कुछ ना कुछ एक्सेलरेशन की वैल्यू भाई साहब होगी ही होगी, है ना? कुछ ना कुछ एक्सेलरेशन की वैल्यू यहां पर होगी ही होगी। ठीक है, अब बात आई, ठीक है सर, अगर एक्सेलरेशन कुछ भी है सर, है ना, अब आ जाओ यहां पर मैं बात करता हूं तुमसे फॉर्मूले की चलो बात करते हैं, फॉर्मूले की बात आपसे करते हैं, है ना, फॉर्मूले की बात करते हैं, ध्यान से सुनना। अगर यूनिफॉर्म Motion है, एक्सेलरेशन की वैल्यू जीरो है, तो भाई साहब सिर्फ और सिर्फ एक फॉर्मूला हमारे पास है। कोई भी न्यूमेरिकल को पढ़िएगा, अगर न्यूमेरिकल को पढ़ करके आपको ये फील आ जाए कि भैया स्पीड कांस्टेंट है, वेलोसिटी कांस्टेंट है, एक्सेलरेशन जीरो है, तो सिर्फ एक फॉर्मूला लगेगा, और वो फॉर्मूला कौन सा है? स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम। सिर्फ एक फॉर्मूला है यूनिफॉर्म Motion के लिए। मैं यहां लिख रहा हूं, मैं यहां लिख रहा हूं फॉर यूनिफॉर्म Motion. मेरे प्यारे बच्चों, यूनिफॉर्म Motion के लिए हमारे पास सिर्फ और सिर्फ एक फॉर्मूला है, that formula is speed is equal to distance upon time. Speed बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम, बस एक ही फॉर्मूला है और कोई फॉर्मूला नहीं हमारे पास यूनिफॉर्म Motion के लिए, सिर्फ एक, ठीक, सिर्फ एक। जबकि फॉर नॉन यूनिफॉर्म Motion, अगर आप नॉन यूनिफॉर्म Motion की बात कर रहे हो तो ये Motion एक्सेलरेटेड है। अगर ये एक्सेलरेटेड है इसका मतलब कुछ ना कुछ यहां पर एक्सेलरेशन होगा, है ना। So non uniform motion is accelerated motion. बेटा ध्यान से सुनना, पूरा चैप्टर समराइज होने जा रहा है, इसी एक स्लाइड में पूरा चैप्टर समराइज हो जाएगा। सारे क्वेश्चंस का फंडामेंटल आपके साथ मैं डिस्कस कर रहा हूं, सारे क्वेश्चंस का, ठीक है ना, ध्यान से देखना। नॉन यूनिफॉर्म Motion अगर है तो वो हमेशा एक्सेलरेटेड Motion होगा, और अगर एक्सेलरेशन है भाई साहब तो दो केसेस हो सकते हैं, या तो एक्सेलरेशन तुम्हारा कांस्टेंट होगा, या तो एक्सेलरेशन कांस्टेंट होएगा, या तो एक्सेलरेशन कांस्टेंट नहीं होगा। दो ही केस हो सकता है बेटा। भैया यहां तो एक्सेलरेशन है ही नहीं, यूनिफॉर्म Motion में तो बोलो एक्सेलरेशन है ही नहीं, यहां तो एक्सेलरेशन की वैल्यू कितनी है, जीरो है, तो इसमें तो कोई लोचा ही नहीं है। जब एक्सेलरेशन है ही नहीं तो कोई समस्या नहीं है, ठीक। लेकिन यहां पर अगर एक्सेलरेटेड Motion की बात कर रहे हो तो बोलो कुछ ना कुछ एक्सेलरेशन तो होगा। अगर एक्सेलरेशन होगा तो दो ही केस हो सकता है, या तो एक्सेलरेशन कांस्टेंट या तो एक्सेलरेशन नॉट कांस्टेंट। अगर एक्सेलरेशन कांस्टेंट है मेरे प्यारे बच्चों तो आप अप्लाई करेंगे इक्वेशंस ऑफ Motion.
आप क्या अप्लाई करेंगे? Equations of motion. तो सभी लोग जरा कमेंट करके मेरे को बता दो, इक्वेशंस ऑफ motion कब अप्लाई की जाती हैं बेटा? बताओ सब, सभी लोग भाई कमेंट करके बताओ, फटाफट बताओ, इक्वेशंस ऑफ motion कब अप्लाई किया जाता है, सब लोग बता दीजिए। तो ऋतुराज सब बताएँगे, जो हम बता रहे हैं पहले वो सुन लो, जो तुम पूछ रहे हो वो सब आएगा सीक्वेंस के साथ। अभी जल्दी से बताओ, इक्वेशंस ऑफ motion मेरे प्यारे बच्चों कब अप्लाई किया जाता है? जब एक्सेलरेशन कैसा होगा? कांस्टेंट। जब एक्सेलरेशन कांस्टेंट हो, सिर्फ और सिर्फ तभी इक्वेशंस ऑफ motion हम लोग अप्लाई करेंगे। पहली इक्वेशन ऑफ motion है v is equal to u plus at। Second equation of motion है s is equal to ut plus half at square. Third equation of motion है v square बराबर u square plus two a s. Basically देखा जाए तो हमारे पास तीन इक्वेशंस ऑफ motion होती हैं। We have three equations of motion, right? V is equal to u plus at, s is equal to ut plus half at square, v square बराबर u square plus two a s, जिसमें v का मतलब क्या होता है? फाइनल। V का मतलब भैया क्या होता है? फाइनल वेलोसिटी, ठीक। U का मतलब क्या होता है? इनिशियल वेलोसिटी। U का मतलब इनिशियल वेलोसिटी। A का मतलब क्या होता है? एक्सेलरेशन। A का मतलब एक्सेलरेशन, ठीक है। T का मतलब क्या होता है? टाइम। S का मतलब क्या होता है? डिस्प्लेसमेंट। यस, उत्सव है ना, डिस्प्लेसमेंट। S का मतलब डिस्प्लेसमेंट, यहां सबसे नीचे लिखो S का मतलब डिस्प्लेसमेंट, ठीक है भाई। सो ये तीन बेसिक तीन इक्वेशंस ऑफ motion हमारे पास हैं। ये तीनों इक्वेशंस ऑफ motion हम तभी लगाएंगे जब एक्सेलरेशन की वैल्यू कांस्टेंट होगी। लेकिन सर अगर एक्सेलरेशन कांस्टेंट सर ना हो तब क्या करेंगे? तब बेटा तब हम लोग कॉन्सेप्ट लाते हैं डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन का। तब कॉन्सेप्ट किसका आता है? तब कॉन्सेप्ट किसका आता है? डिफरेंशिएशन, या सीधे कहो कॉन्सेप्ट ऑफ कैलकुलस। तब वहां पर कैलकुलस का कॉन्सेप्ट आ जाएगा, यानी कि वेलोसिटी को मैं लिखूंगा ds by dt, यानी differentiation of displacement with respect to time. Acceleration को मैं लिखूंगा dv by dt, यानी rate of change of velocity. और इसी एक्सेलरेशन का एक फॉर्मूला और होगा v dv over ds।
ये तीन फॉर्मूले हमारे पास आ जाते हैं अगर एक्सेलरेशन कांस्टेंट ना हो तब, ठीक। अगर एक्सेलरेशन बेटा कांस्टेंट ना हो तब ये तीन फॉर्मूले तुम्हारे पास आएँगे, और अगर वो कांस्टेंट है तो ये तीन फॉर्मूले तुम्हारे पास आएँगे। क्या अभी आप सभी को फील आया है? पूरे इसी स्लाइड पर पूरा का पूरा चैप्टर तुम्हारे सामने समराइज्ड वे में रखा हुआ है। अगर यूनिफॉर्म Motion है तो सिर्फ एक फॉर्मूला, स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम या फिर वेलोसिटी बराबर डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, ठीक। और अगर नॉन यूनिफॉर्म Motion है, मतलब अगर एक्सेलरेटेड Motion है तो दो ही केस हो सकता है, या तो एक्सेलरेशन कांस्टेंट होएगा या तो कांस्टेंट नहीं होगा। अगर एक्सेलरेशन पॉजिटिव है वेलोसिटी बढ़ेगी, एक्सेलरेशन निगेटिव है वेलोसिटी घटेगी, ठीक। एक्सेलरेशन जीरो है वेलोसिटी कांस्टेंट हो जाएगी। अगर एक्सेलरेशन है तो ये तीन इक्वेशंस अप्लाई होंगी, ठीक है। और अगर एक्सेलरेशन कांस्टेंट नहीं है तो ये तीन इक्वेशंस अप्लाई होंगी जहाँ पे डिफरेंशिएशन की बात की जाएगी आप लोगों से, ठीक है भाई। हाँ चलो थोड़ा सा आपको पहले न्यूमेरिकल्स की तरफ ले चलते हैं ताकि आप लोगों को थोड़ा सा और फील आ जाए। सो, ओ हो हो हो, वापस आ जा भाई। हाँ ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, हो जाता है। चलो ये क्वेश्चन हमारे पास है, एकदम बउआ छाप क्वेश्चन है, एकदम आसान सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन में कह रहे हैं a person travels a distance of 5 metre towards east, then 4 metre towards north and then 2 metre towards west. 5 metre in east, 4 metre in north, then 2 metre in west, 2 metre west की तरफ। देखो ये होता है ईस्ट, ये होता है नॉर्थ, ये होता है वेस्ट। बोलो यार क्या इतना समझ में आ रहा है आपको? Calculate the total distance travelled. फटाफट कमेंट करो यार सब लोग जरा, तो टोटल डिस्टेंस भी बता दो, टोटल डिस्प्लेसमेंट भी बता दो। देखो डिस्टेंस का मतलब actual path length, so that is 5 metre plus 4 metre plus 2 metre हो जाएगा शुभ शुभ 11 मीटर, है ना। लेकिन अगर बात किया जाए डिस्प्लेसमेंट, तो भाई साहब डिस्प्लेसमेंट का मतलब होता है इनिशियल पॉइंट को फाइनल पॉइंट से जोड़ देना, ठीक है भाई। यहाँ से अगर मैं एक लाइन ऐसी ड्रॉ कर लूँ, डॉटेड लाइन, तो भैया आपको दिख रहा होगा, दिख रहा होगा टोटल था 5 मीटर, अगर ये 2 मीटर लौट के आए तो ये भी 2 मीटर, तो ये कितना हो गया 3 मीटर, दिस इज 3 मीटर। ये 4 मीटर है तो बोलो ये भी कितना हो गया 4 मीटर। पाइथागोरस थ्योरम हम सभी को आता है। अकॉर्डिंग टू पाइथागोरस थ्योरम अगर मैं नेमिंग कर दूँ, ये ए है मान लो, ये बी है, ये सी है, ये डी है, ये ई है, ठीक है। सो बाय पाइथागोरस थ्योरम, By Pythagoras theorem. Pythagoras theorem apply करोगे तो ए ई का स्क्वायर जो है वो ए बी का स्क्वायर प्लस बी ई के स्क्वायर के बराबर हो जाएगा। ए बी का स्क्वायर मतलब थ्री का स्क्वायर, बी ई का स्क्वायर मतलब फोर का स्क्वायर, तो ये बन गया नाइन प्लस सिक्सटीन, ये बन गया हमारा ट्वेंटी फाइव। तो ए बी नहीं, ए ई की वैल्यू आ गई under root twenty five which is five metre. Displacement बोलो यार, डिस्प्लेसमेंट हमारा कितना निकल करके आ गया, पाँच मीटर के बराबर। इस क्वेश्चन से एक चीज अपने को और क्लियर समझ में आ रही है, वो ये है कि सर डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट में अगर कंपेयर किया जाएगा तो डिस्टेंस हमेशा बड़ा होगा डिस्प्लेसमेंट से। Distance is always greater than displacement if object is moving on curved path. किसी भी कर्व्ड पाथ पर अगर ऑब्जेक्ट है तो डिस्टेंस हमेशा बड़ा होगा। कर्व्ड पाथ क्या होता है? जब डायरेक्शन चेंज हो। कर्व्ड पाथ का मतलब क्या है? इन विच डायरेक्शन चेंजेस। अगर डायरेक्शन चेंज हुआ है, डायरेक्शन अगर चेंज हुआ है तो बेटा डिस्टेंस बड़ा होगा और डिस्प्लेसमेंट छोटा होगा। Distance is always greater than displacement in this situation, right? Next condition, distance is equal to displacement. Distance आपका डिस्प्लेसमेंट के बराबर होगा अगर आप स्ट्रेट लाइन पाथ पर मूव कर रहे हो तो, ठीक है। तो इसको भी हम लिखेंगे फॉर स्ट्रेट लाइन पाथ। अगर कोई ऑब्जेक्ट हमारा स्ट्रेट लाइन पाथ पर मूव कर रहा है तो मेरे प्यारे बच्चों डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट कैसा हो जाएगा? बराबर हो जाएगा। क्लियर है क्या? क्लियर है क्या? सो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट स्ट्रेट लाइन पाथ पर इक्वल होते हैं, लेकिन कर्व्ड पाथ पर जहाँ भी डायरेक्शन चेंज हो रही होगी वहाँ पे डिस्टेंस बड़ा होगा, डिस्प्लेसमेंट जो है हमारा छोटा होगा। दोनों चीजों को अगर कंबाइंड फॉर्म में लिखा जाए तो distance is always greater than और इक्वल टू डिस्प्लेसमेंट।
Distance greater than और इक्वल टू बेटा क्या हो जाएगा? डिस्प्लेसमेंट। ऐसा हमें कहना चाहिए, ये कहना बिल्कुल सही होगा। सही है भाई? चलिए बहुत बढ़िया, वेरी गुड, नोट करते जाना। अब आ जाओ जरा एक अगले क्वेश्चन में, एक अगले क्वेश्चन में सभी लोग आ जाइए। Body is moving in a straight line, body जो है स्ट्रेट लाइन में मूव कर रही है। Its distances from origin are shown in this figure. इस फिगर में डिस्टेंस की बात हमसे की गई है, ठीक है। Find following displacement of the body in first 2 seconds. पहले 2 सेकंड में आपको बताना है बॉडी का डिस्प्लेसमेंट क्या होगा। 20 मीटर, 30 मीटर, 40 मीटर या फिर 50 मीटर। पहले 2 सेकंड्स में आपको बताना है। चलो पोल पर आंसर करना है, आपके पास पूरे 45 सेकंड का समय है। कमेंट में आंसर करिए, ए बी सी या फिर डी, फटाफट आंसर करो। Displacement of the body in first 2 second, पहले 2 सेकंड में आपको बताना है बॉडी का डिस्प्लेसमेंट क्या होगा। आंसर इट, आंसर इट। हाँ भाई देखते हैं जरा। तो पहले वाले क्वेश्चन का, फर्स्ट वाले क्वेश्चन का मैंने 4 ऑप्शंस आपको दिए थे। करेक्ट ऑप्शन इसमें है 40। करेक्ट ऑप्शन इसमें कितना है? ए से बी 40, यानी सी ऑप्शन एब्सोल्युटली राइट है। आइए जरा हम लोग चेक कर लेते हैं भैया। 79% बच्चों ने बिल्कुल सही जवाब दिया है। बेटा पोल आएगा नहीं, पोल आपको इसी चैट बॉक्स में ही ए बी सी डी लिखना था बस। ए बी सी डी वहीं पे लिख दो, वहीं से यहाँ पर एक्सेप्ट कर लिया जाएगा अपने आप, है ना। तो ए वाला ऑप्शन भी भैया 17% बच्चों ने किया है। मनीष पांडे जी है सबसे आगे, आर्क सिन्हा है, अथर्व है, शुभ है, ये युविक्स हैं, दीपू राज हैं, के एस हैं, श्रेयांश, अनुष्का, आर्यन, अंजू, पुलकित, रुद्रा, ईशांत, आर्यन, अनिल, हिमांशु, मिथिलेश, ईश्वरी, आराया शर्मा या आर्य शर्मा, सुमन और ये सभी लोग। वेरी गुड, बहुत बढ़िया भाई।
एक नंबर। दूसरे क्वेश्चन पे आ जाओ, total distance travelled in seven seconds. ये तो था बउआ छाप क्वेश्चन, अब थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है। टोटल डिस्टेंस बताना है सात सेकंड्स के अंदर। टोटल सात सेकंड्स में मेरे प्यारे बच्चों आपको बताना है टोटल डिस्टेंस यहां पर कितना कवर हुआ है। अगेन 45 सेकंड्स का आपके पास समय है। ये चार ऑप्शंस हैं आपको सेकंड पार्ट में, बताओ। और वीडियो लाइक नहीं किया है तो पाप पड़ेगा, और शेयर नहीं किया है तो उससे ज्यादा पड़ेगा। फटाफट सभी लोग वीडियो को शेयर कर दो अपने सारे दोस्तों में, सबको बुलाओ यार, तभी तो मजा आएगा। हम्म। हाँ भाई, सो देखो ऐसा है, टोटल डिस्टेंस बताना है सात सेकंड्स में। बेटा देखो जीरो से लेके सात सेकंड यहां तक की बात है। इस बीच में वो पहले देखो 40 मीटर चला है, फिर बी से सी उसका डिस्टेंस फिक्स है, मतलब वो रेस्ट में है, बी से सी तक वो रेस्ट में है। उसके बाद वो फिर से मूव कर गया है कहां तक, 80 मीटर तक, 80 मीटर तक चला गया है, फिर वापस लौट कर आया है बेटा। 80 मीटर जाना, 80 मीटर वापस लौट कर आना, बोलो मेरे प्यारे बच्चों क्या ये टोटल 160 मीटर हो जाएगा? क्या ये टोटल 160 मीटर हो जाएगा बेटा? 80 मीटर जाना, 80 मीटर वापस लौट कर आना, है ना। तो फैन ऑफ शैलेंद्र सर भी आ गए हैं, बहुत बहुत स्वागत है भैया आपका। सो 160 मीटर सी ऑप्शन आपका बिल्कुल चकाचक सही है। केवल 25% बच्चा लोगों ने सही किया, बाकी लोग क्या ध्यान से नहीं देख रहे हो बेटा? हमसे क्या बोला गया, टोटल डिस्टेंस बताना है। जब आप 70 मीटर गए, सॉरी 80 मीटर गए और 80 मीटर वापस लौट करके आए हो, 80 मीटर जाओ 80 मीटर वापस आओ, तो क्या ये टोटल 160 मीटर हो जाएगा बेटा, है ना? टोटल 160 मीटर। हर्ष ने सबसे पहले आंसर किया है, नैतिक, रुद्रा, अनिल, युविक्स, अंजू, अनुष्का, आदित्य, वेरी गुड। चलो कोई बात नहीं, होता है बड़े बड़े शहरों में, है ऐसी छोटी छोटी बातें हो जाती हैं। थर्ड पार्ट है, थर्ड पार्ट है displacement in seven seconds. Seven seconds में भैया डिस्प्लेसमेंट हमें बताना है। तो 80 मीटर, 160 मीटर, ठीक है, उसके बाद है 200 मीटर और उसके बाद है 0 मीटर। फटाफट 45 सेकंड का समय है, चलो आंसर करो। डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू बता दो 7 सेकंड्स में। What is displacement? ये गलत कर दिया तो बहुत पाप पड़ेगा। हाँ ये गलत कर दिया तो बहुत पाप पड़ेगा। <laughs> बहुत सिंपल है यार, बहुत सिंपल है। 80 मीटर गए हैं, वापस 80 मीटर लौट के आए हैं, जहाँ से आए हैं वहीं पे जाना है। तो बता दो जरा डिस्प्लेसमेंट कितना होगा हमारा? What is the value of displacement? So D is the right answer. D हमारा बिल्कुल सही जवाब है। 77% बच्चों ने बिल्कुल सही जवाब दिया है। शीबा है सबसे पहले, अनुष्का है, जय है, सम्राट है, हर्ष है, अथर्व है, दीपू है, इट्स एनबी भी है, के एस क्रिएशन भी है, फैन ऑफ शैलेन सर भी है, अनिकेत, आर्क, आर्यन, आर्या, आर्यन, ऋषभ, अनिल, मिथिलेश, नैतिक, भावेश, ऋतु, अरे बहुत सारे बच्चे, वेरी गुड। चलो बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। तो एकदम सिंपल सी चीज है, समझ में आया होगा बेटा। इनिशियल और फाइनल पोजीशन जब सेम हो जाए तो ऐसे केसेस में डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू जीरो हो जाती है। हाँ भाई, चलो एक कॉन्सेप्ट आपको अब मैं और सिखाता हूं। कॉन्सेप्ट है concept of average velocity. Now we have one more concept of average speed और वेलोसिटी। ठीक है, पहले आपको मैं एवरेज स्पीड का कॉन्सेप्ट आइए सिखाता हूं। Concept of the average speed. हाँ देखो जरा, देखो देखो बेटा, अगर कोई ऑब्जेक्ट ऐसे Motion में है कि उसकी स्पीड लगातार, हाँ लगातार अगर उसकी स्पीड चेंज हो रही है तो ऐसे में फिर हम लोग एवरेज स्पीड निकालते हैं। और बेटा एवरेज स्पीड का मतलब है टोटल डिस्टेंस ट्रेवल्ड। एक ही फॉर्मूला है बस, total distance travelled upon total time taken. Total time taken. हमेशा बस यही एक फॉर्मूला बेटा आपको अप्लाई करना है जब भी कभी आपसे एवरेज स्पीड पूछी जाएगी तब। ठीक, कभी भी मैं आपसे कहूँ भैया एवरेज स्पीड बता दो, तुरंत यही फॉर्मूला अप्लाई करना है, total distance travelled upon total time taken. Always रामबाण फॉर्मूला है, हमेशा यही अप्लाई होगा। टोटल डिस्टेंस कितना ट्रेवल हुआ है डिवाइडेड बाई टोटल टाइम कितना लगा है। मान लो ऑब्जेक्ट ए से गया बी तक, फिर वो बी से गया सी तक। यहां पर स्पीड v1 थी, यहां पर स्पीड v2 था, यहां पर टाइम t1 है, यहां पर टाइम t2 था। ए से बी जाने में t1 time लगा, v1 speed थी। बी से सी जाने में t2 time लगा, v2 speed थी। तो अब अगर आपको ऐसे केसेस में कहा जाए कि भैया एवरेज स्पीड बतानी है, तो जरा सोचो एवरेज स्पीड क्या हो जाएगी यहां पर। बहुत सिंपल, एवरेज स्पीड का मतलब होता है टोटल डिस्टेंस ट्रेवल्ड। तो डिस्टेंस कितना है बेटा, A B plus B C. Total time कितना है, साफ साफ क्वेश्चन में गिवन है T one plus T two, है ना। अब मेरे प्यारे बच्चों, क्योंकि हमारे पास फॉर्मूला बड़ा सिंपल है, speed is equal to distance upon time, तो distance is equal to speed multiplied by time, है ना। स्पीड कितना है v1 और टाइम कितना है t1, तो ए बी कितना हो जाएगा बेटा v1 t1, BC कितना हो जाएगा v2 t2 divided by t1 plus t2। तो ये आपके पास एक फॉर्मूला आ गया, इसको आप एज अ फॉर्मूला अपने दिमाग में रख सकते हैं, ठीक है। जब भी कभी आपसे यह कहा जाए कि कोई एक ऑब्जेक्ट ने सब एक ये डिस्टेंस, ठीक है, आधा डिस्टेंस या सर्टेन डिस्टेंस v1 velocity से t1 time के लिए कवर किया, रिमेनिंग डिस्टेंस v2 velocity से t2 time में कवर किया, तो एवरेज स्पीड का फॉर्मूला भैया कितना है? एवरेज स्पीड का फॉर्मूला कितना है? v1 t1 plus v2 t2 upon t1 plus t2। ये फॉर्मूला हम लोग डायरेक्ट यूज कर लेंगे जब ऐसा केस आएगा। लेकिन मैं आपसे यही कहूंगा, कभी भी कोई भी क्वेश्चन आए इस फॉर्मूले पर फोकस कर देना, तुरंत क्वेश्चन आपका बन जाएगा। तुरंत आपका क्वेश्चन बेटा फटाफट क्वेश्चन आपका सॉल्व हो जाएगा, राइट। अच्छा आओ मैं आपको क्वेश्चन सॉल्व करके दिखाता हूं। इस क्वेश्चन में हमसे कहा जा रहा है car travels first half of the distance between the two places at a speed of at a speed of 40। आधा डिस्टेंस यानी ए से लेकर वो मान लो बी तक गया, आधा डिस्टेंस उसने 40 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ट्रेवल किया, रिमेनिंग हाफ डिस्टेंस उसने 60 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ट्रेवल किया, सी पॉइंट तक पहुंच गया। आपको बताना है what is the average speed of this car. Average speed मेरे प्यारे बच्चों आपको बताना है कितना होगा, ठीक है। आधा डिस्टेंस 40 से ट्रेवल किया, आधा डिस्टेंस 60 से ट्रेवल किया, आपको बताना है एवरेज स्पीड आखिर यहां पर कितनी होने वाली है। चलो जरा आंसर it, आंसर इट। एक मिनट का समय मैं आपको दे रहा हूं, पूरे पूरे एक मिनट का समय मैं आपको दे रहा हूं, फटाफट सभी लोग सॉल्व कर डालिए।
हिंट दे रहा हूँ, एवरेज स्पीड का मतलब total distance travelled upon total time taken. इधर मान लो टी वन, इधर मान लो टी टू, ठीक। तो डिस्टेंस कितना हो जाएगा भाई, फोर्टी टी वन, डिस्टेंस को एक्स मान लो, इसको भी एक्स मान लो, आधा ये है आधा ये है, टाइम निकाल लो खाली। ए से बी जाने में एक्स डिस्टेंस उसने ट्रेवल किया है, which is equal to speed into time. Speed है 40, टाइम टी वन मान लो। सिमिलरली एक्स जो है हमारा वो 60 टी टू मान लो। तो बस टी वन की वैल्यू आ गई यहाँ पे एक्स अपॉन 40, और यहाँ से टी टू की वैल्यू आ गई एक्स अपॉन 60, रख दो उठाकर, x upon 40 plus x upon 60, तो ये बन जाएगा टू एक्स। यहाँ से आप एक्स कॉमन कर सकते हैं, one by forty plus one by sixty, x से एक्स हो गया कैंसिल, एलसीएम लोगे तो two into forty into sixty divided by forty plus sixty करोगे हंड्रेड आएगा, दो जीरो से दो जीरो हम लोग उड़ा देंगे, वैल्यू आ जाएगी कितनी, अड़तालीस, forty eight kilometre per hour, forty eight kilometre per hour, है ना। ओ हो हो हो, तो यहाँ पर भैया 46 है, ये तो मिसप्रिंट हो गया, टाइपिंग एरर हो गया भाई साहब, भाई साहब ये 48 है, हाँ टाइपिंग एरर है ना। तो सी ऑप्शन सबसे क्लोजेस्ट ऑप्शन <laughs> है ना, तो 48 हमारा एकदम चकाचक सही है, सी ऑप्शन को ही हम लोग सही मान लेते हैं, ठीक है। 100% बच्चे लोगों ने सी ऑप्शन किया है, इसका मतलब 100% बच्चा गलत था। हाँ नालायकों। <laughs> नहीं, नहीं सही है, सही है, सही है, हाँ बिल्कुल सही है मेरे प्यारे बच्चों, सी ऑप्शन एकदम चकाचक है। दीपू है, आर्क है, स्टॉक भी है, यहाँ पे अनिल भी है, अथर्व भी है, शुभ है, सारे ही बच्चे हैं जब 100% है। हाँ इसकी तो ओहो हो चला गया, हाँ नहीं तो ये तो फोटो खींच लेना चाहिए था ना, इसको फोटो खींच के हम अपने घर में ऐसे मड़वा के इसको जो है टांग लेते। 100% बच्चों ने सही किया, बहुत बढ़िया। तो एक बार आप सभी लोगों के लिए एक जोरदार तालियाँ हो जाए तो सभी लोग जरा ताली बजाइए अपने लिए, और इतनी तेज ताली बजाइएगा कि यहाँ पे मेरे कानों तक आपकी आवाज आए। फटाफट एक बार खुद को अप्रिशिएट करिए, है ना। आप सभी ने आंसर बिल्कुल चकाचक सही दिया है, तो जरा खुद को अप्रिशिएट करिए, एक बार फटाफट ताली बजा दीजिए सभी लोग। हाँ कोई बात नहीं अथर भाई, कोई बात नहीं। हाँ सही है, सही है। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या है जरा ध्यान से देखो। A non-stop bus goes from one station to another station with a speed of forty, 54 kilometer per hour. अच्छा जी, ये बस है किसी स्टेशन ए से स्टेशन बी तक जाती है 54 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, and same bus returns from the second station to first station with the speed of 36 kilometre per hour. Find the average speed of the bus for the entire journey. ये जो बस है ए से बी गई है 54 की स्पीड से, बी से वापस ए आई है 36 की स्पीड से। आपको बताना है कि इसकी एवरेज स्पीड कितनी है। 90 सेकेंड्स का आपके पास समय है। इस बस की एवरेज स्पीड बेटा बतानी है कितनी होगी। Total distance travelled upon total time taken, यही लगाना है बस। ए से बी जाना, बी से वापस ए आना, टोटल डिस्टेंस हो गया two A B, total time निकालना है खाली, टाइम निकालना है खाली। देख लो भैया, A B is equal to 54 T one और बाद में वही A B is equal to 36 T one, तो यहां से निकालो T one, A B upon 54, यहां से निकालो T two, that is A B upon 36। दोनों वैल्यूज उठाकर यहां धड़ाधड़ रख दो, तो A B upon 54, two into fifty four into thirty six divided by 54 plus 36, है ना। तो अब हमें भैया एक शानदार से हथियार की जरूरत है, तो ये आ गया हमारा, हाँ, धड़ाधड़ वाला हथियार। फटाफट two into fifty four into thirty six divided by, इसको ऐड करेंगे तो 90 आ जाएगा। सो 43.2, 43.2 किलोमीटर पर आवर, ये हमारा आंसर होना चाहिए। ऐसा आंसर है हमारा बी पार्ट, इसलिए बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल चकाचक सही जवाब है। 89%। अरे वाह भाई, वेरी गुड वेरी गुड। 89% बच्चों ने बिल्कुल चकाचक सही किया है, सबसे फास्ट सॉल्व किया है प्रथम।
कुमार ने, फिर एनबी भी है, भावेश है, Shubh, Himanshu, Anil, Ark, Suman, Manish, very good, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब देखो जरा अगला क्वेश्चन पे आ जाओ। अब ये जो क्वेश्चन हमारा है ये इक्वेशंस ऑफ मोशन पर बेस्ड क्वेश्चन है। इक्वेशंस ऑफ मोशन कब अप्लाई करते हैं हम लोग मेरे प्यारे बच्चों? जब एक्सेलरेशन की वैल्यू कांस्टेंट हो। आओ जरा क्वेश्चन को देखते हैं। A stone drops from the edge of a roof, it passes a window 2 meter high at in 0.1 second. यानी कि एक स्टोन यहां से गिराया गया है, इस जगह से एक स्टोन गिराया गया है, वो इस विंडो को जो कि 2 मीटर हाइट की विंडो है उसको 0.1 सेकंड में ट्रेवल करता है। How far is the roof above the top of window? इस विंडो के ऊपर कितना रूफ है, यानी कि आपको एच की वैल्यू बतानी है, आपको एच की वैल्यू बतानी है मेरे प्यारे बच्चों। चलो जरा पूरे 2 मिनट का समय दे रहा हूं, सॉल्व इट। पूरे 2 मिनट का समय है, सॉल्व करो बेटा, सॉल्व करो। विंडो क्रॉस करने में अगर उसको 2 मीटर का विंडो है, 0.1 सेकंड का टाइम लगता है, तो आखिर एच की वैल्यू क्या है इन दिस डायग्राम? क्या ये क्वेश्चन आप लोगों ने पहले ही कर रखा है? कुछ बच्चे धड़ाधड़ पहले ही जो है आंसर दे रहे हैं। क्या आप लोग कर चुके हैं इस सेम क्वेश्चन को? सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन होती है S is equal to U T plus half A T square. 2 metre का उसने बेटा डिस्टेंस ट्रेवल किया, ठीक। मान लो जब वो स्टोन, जब स्टोन यहां पर था तो उसकी स्पीड कुछ u के बराबर थी, लेट अस सपोज, तो ये u हो गया। टाइम कितना उसको लगा, 0.1 का हाफ। एक्सेलरेशन हम सबको पता है ये फ्री फॉल है, तो यहां पर 9.8 लगेगा या 10 मान लो, चलो 9.8 ले लेते हैं, ठीक, और 0.1 का whole square divided by 2, ये इधर जाएगा माइनस टू हो जाएगा 1.951 और डिवाइडेड बाई पॉइंट वन हो जाएगा, तो u की वैल्यू आ जाएगी तुम्हारी 19.51 मीटर पर सेकेंड। यानी कि एक चीज अपने को अभी मिल चुकी है, वो ये है कि जब स्टोन यहाँ से गिर रहा होगा और यहाँ से यहाँ तक जा रहा था, यहाँ से यहाँ तक, यानी बी से सी तक के Motion की मैंने बात किया है, तो बी पॉइंट पर स्टोन की हमें स्पीड मिल गई है जब वो बी पर था, ठीक है, जब वो बी पर था। लेकिन हमारा इंटरेस्ट तो एच में है, तो आ जाइए Motion हम लोग ए से बी की बात करते हैं। अभी हम लोगों ने Motion की बात किया है बी से सी, ठीक। Now for A B again H is equal to, ऊपर से अगर स्टोन को ड्रॉप किया जाता है, किसी भी चीज को अगर ड्रॉप करते हैं तो बेटा यहाँ पर इसकी इनिशियल स्पीड कितनी होती है हमेशा, जीरो के बराबर। तो इसको ऊपर से ड्रॉप किया गया है तो यू टी जीरो हो गया, हाफ एक्सेलरेशन है 9.8, ठीक है, और टाइम अपने को निकालना है, है ना, लेकिन इससे तो काम बनेगा नहीं क्योंकि टाइम तो हमें पता नहीं है। तो ऐसा करते हैं हम लोग थर्ड इक्वेशन लगाते हैं भाई, वी स्क्वायर बराबर U square plus two G H, इसको अप्लाई करते हैं। फाइनल वेलोसिटी देखो ए की वेलोसिटी जीरो है लेकिन बी की वेलोसिटी हम सब लोगों ने निकाल रखी है, सो that is 19.51 का whole square is equal to U square zero हो गया प्लस टू इंटू 9.8 इंटू एच। ये एच हम लोग यहाँ से निकाल सकते हैं, 19.51 स्क्वायर टू इंटू 9.8। आइए इसको सिंप्लीफाई करने की कोशिश करते हैं। 19.51 इंटू 19.51 स्क्वायर हो गया divided by two divided by 9.8। So H की वैल्यू आ गई है 19.42 मीटर्स के बराबर, 19.42 मीटर्स के बराबर। तो 19.42 मीटर जैसा ऑप्शन बेटा कौन सा है? A option. ए ऑप्शन वाले सिर्फ 13% बच्चे हैं। ये आप लोगों ने डी क्यों टिक किया बेटा, जरा ये बताओ मेरे को, ये आप लोगों ने डी काहे टिक किया है, है? बोलो भाई, ये डी आप लोगों ने क्यों टिक किया है मेरे प्यारे बच्चों, जरा सभी लोग बता दो तो, डी काहे टिक किया है?
हाँ डी बता दीजिए जरा। तो देखो यहाँ पर मैंने आपको इस क्वेश्चन में क्या किया है, पहले ध्यान से सुनो। जब हम किसी भी ऑब्जेक्ट को ऊपर से ड्रॉप करते हैं, किसी भी ऑब्जेक्ट को ऊपर से ड्रॉप करते हैं मेरे प्यारे बच्चों, तो उसकी इनिशियल स्पीड जीरो होती है। इनिशियल स्पीड जीरो होती है, ठीक है। हाँ, तुक्का मार दिया बच्चों ने, सही कह रहे हो, तुक्का ना मारो भाई सब लोग। अगर यहाँ से ड्रॉप करोगे तो इनिशियल स्पीड जीरो होगी, ठीक है। तो बेटा पहले मैं ए से बी के लिए, ए से बी के लिए थर्ड इक्वेशन अप्लाई कर रहा हूँ। थर्ड इक्वेशन होती है ना, we square बराबर U square plus two G H, right. तो v यानी कि फाइनल वेलोसिटी कितनी है, तो फाइनल वेलोसिटी कहाँ की हो जाएगी, बी पॉइंट की वेलोसिटी, बी पॉइंट की वेलोसिटी, इनिशियल जीरो है, टू जी की वैल्यू 9.8 है, है ना, और एच, तो एच की वैल्यू हम लोग यहाँ से निकालेंगे, ठीक है, वो इस स्पीड का square divided by two into nine point eight, value solve होकर के आ गई है 19.42 मीटर्स के बराबर। क्लियर है? हाँ, स्नेहा आर्या thank you बेटा। आध्या थोड़ा समझने की कोशिश करो, हाँ समझने की कोशिश करो भैया, देख लो ध्यान से सब लोग देख लो भैया, ठीक है। चलो वेरी गुड, I think समझ में आ गया होगा थोड़ा सा। चलो पहले मैं तुम्हें इंट्रो और देता हूँ, इक्वेशंस ऑफ मोशन के बारे में तुमको थोड़ा सा और बताता हूँ। देखो अगर बेटा हम लोग किसी भी एक ऑब्जेक्ट को यहाँ से ड्रॉप करते हैं कभी भी, तो उसकी इनिशियल वेलोसिटी जीरो होती है। देखो जो तरीका मैं अप्लाई करता हूँ, मैं आपको पहले वो तरीका सिखा रहा हूँ, ठीक है। जो तरीका मैं अप्लाई कर रहा हूँ वो तरीका मैं आपको सिखा रहा हूँ, ध्यान से मेरी बात को सुनिएगा। तरीका यह है, क्योंकि ये ऑब्जेक्ट नीचे की तरफ जा रहा है, अर्थ भी ऑब्जेक्ट को अपनी तरफ खींच रहा है, इसलिए मैं इसके एक्सेलरेशन को कैसा मानता हूँ, पॉजिटिव। ऑब्जेक्ट नीचे जा रहा है, अर्थ भी इसको नीचे की तरफ ही खींच रहा है, तो मैं इसके एक्सेलरेशन को कैसा मानता हूँ मेरे प्यारे बच्चों, positive. This acceleration is assumed to be positive. ये हमारा ग्राउंड है, ठीक। तो इक्वेशंस क्या बन जाएँगी, v is equal to u plus gt, h is equal to ut plus half gt square, v square बराबर u square plus two g h, जहाँ पर h क्या है, जितना हाइट ये नीचे जाने वाला है, जितना हाइट ये नीचे जाएगा वो मैं यहाँ पर h ले लूँगा। क्लियर है?
ठीक है, ठीक है भाई, एक मिनट देंगे बेटा, ठीक है। अब अगर हम लोग किसी भी ऑब्जेक्ट को ऊपर की तरफ फेंकते हैं, मान लो किसी स्पीड u से, ग्राउंड से हम ऑब्जेक्ट को ऊपर फेंक रहे हैं, है ना, अगर हम ग्राउंड से ऑब्जेक्ट को ऊपर की तरफ फेंक रहे होंगे, टॉप मोस्ट पॉइंट पर इसकी फाइनल वेलोसिटी हमेशा जीरो हो जाती है, ठीक है। टॉप मोस्ट पॉइंट पर फाइनल वेलोसिटी इसकी कितनी हो जाएगी बेटा, जीरो हो जाएगी, ठीक है। अब एक चीज समझो, ऑब्जेक्ट जा रहा है ऊपर और अर्थ उसको खींच रहा है नीचे, इसलिए मैं उसको रिटार्डेशन मानता हूं, इसलिए मैं एक्सेलरेशन को यहां पर निगेटिव मानता हूं, ठीक है, निगेटिव मानता हूं, ठीक है। ये ग्राउंड है हमारा, ये ग्राउंड है, ऑब्जेक्ट को हम ऊपर फेंक रहे हैं, अर्थ नीचे खींच रहा है, इसलिए हम लोग इसको रिटार्डेशन मानेंगे, निगेटिव लेकर चलेंगे, और यही हमारा बन जाएगा v is equal to u minus g t, h is equal to u t minus half g t square, और v square बराबर u square minus two g h। ये तीन इक्वेशंस हमारे पास कुछ इस तरीके से मैनिपुलेट हो जाएंगी, ठीक है। देखो कई बार टीचर्स जो हैं वो साइन कन्वेंशन भी लेकर के बताते हैं, वो भी तरीका सही है, उसमें कहीं कोई गड़बड़ नहीं है, लेकिन ये भी तरीका सही है, इसमें भी कहीं कोई गड़बड़ नहीं है। देखो जब ऑब्जेक्ट मेरे प्यारे बच्चों नीचे की तरफ जा रहा हो तो हमें भी तो पता है ना कि नीचे जा रहा है। अगर ऑब्जेक्ट नीचे जा रहा है तो हमें भी पता है कि डिस्प्लेसमेंट कैसा है, निगेटिव, उसके लिए टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। जब भी हम किसी वेक्टर क्वांटिटी की बात करते हैं, उस वेक्टर क्वांटिटी का पॉजिटिव या निगेटिव होना, वेक्टर क्वांटिटी का पॉजिटिव या निगेटिव होना डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करता है। और यहां पर हमें साफ-साफ पता है कि ऑब्जेक्ट नीचे आ रहा है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी भी नीचे लग रहा है। जब डायरेक्शन अपने को पता है तो वहां पॉजिटिव निगेटिव से कोई फर्क नहीं पड़ता है मेरे प्यारे बच्चों, राइट। अब यहां पर देख लो, यहां पर भी वही बात है, हमें पता है ऑब्जेक्ट ऊपर जा रहा है लेकिन अर्थ उसको नीचे खींच रहा है। जब सारी डायरेक्शंस आपको अगर पता है तो पॉजिटिव निगेटिव से कोई फर्क यहां पर नहीं पड़ता है। बात समझ में आई? दोनों तरीके होते हैं क्वेश्चंस को सॉल्व करने के, ठीक है, दोनों मेथड्स हैं। हाँ, ये वाला क्वेश्चन बोलो कितने लोगों को क्लियर है? ये वाला क्वेश्चन कितने लोगों को क्लियर है? जरा एक बार सभी लोग यहां पर कमेंट सेक्शन में जरा आग लगा दीजिए अगर ये वाला क्वेश्चन आपको एकदम क्लियर हो गया है, बात समझ में आ गई है तो फटाफट बेटा बता दो जरा अगर ये क्वेश्चन समझ में आ गया है तो।
ठीक है, चलो, जिन बच्चों को क्लियर नहीं हुआ है उन बच्चों के लिए मैं इस क्वेश्चन को एक बार और डिस्कस कर रहा हूं, ठीक है, यहां पर डिस्कस कर रहा हूं। चलो देखो, ये विंडो है, विंडो की जो हाइट है भैया वो 2 मीटर है। इस विंडो को क्रॉस करने में उसको टाइम लगता है 0.1 सेकंड का, 0.1 सेकंड का, राइट। और यहां कहीं से उस स्टोन को ड्रॉप किया गया था, तो उसकी इनिशियल स्पीड 0 रही होगी, ठीक है, ठीक है। यहां से हमने स्टोन को ड्रॉप किया, इनिशियल स्पीड 0 रही होगी, स्पीड लगातार बढ़ रही है, बढ़ रही है, बढ़ रही है। ए पॉइंट से ड्रॉप किया था, जब वो बी पॉइंट पर पहुंचा है, फिर सी पे आया है, फाइनली नीचे गिर रहा है। हमसे क्वेश्चन में ये वाली हाइट पूछी गई है कि भैया ये हाइट बता दो, ठीक है। तो मेरे प्यारे बच्चों ध्यान से मेरी बात को सुनना। अगर ये स्टोन यहां से यहां पहुंचने में 0.1 सेकंड का टाइम लेता है और हाइट अपने को पता है, हाइट भी गिवन है, टाइम भी गिवन है, इसलिए मैं यहां पे सेकंड इक्वेशन लगा रहा हूं, h is equal to U T plus half G T square. अब देखो, क्योंकि वो स्टोन नीचे आ रहा है तो मैं एक्सेलरेशन को कैसा मान रहा हूं, पॉजिटिव प्लस जी, इसलिए मैंने देखो पॉजिटिव वाला साइन यहां पर कंसीडर किया है। तो हाइट की वैल्यू कितनी हो गई, 2 मीटर। यू का मतलब यहां की स्पीड, u इस बी पॉइंट की स्पीड, क्योंकि शुरुआत तो यहां से हो रही है ना, बी से सी वाले Motion की शुरुआत यहां से हो रही है, तो ये स्पीड u हो गई, तो ये हो गया u, टाइम है हमारा 0.1, ठीक, प्लस एक्सेलरेशन है 9.8, टाइम है 0.1। इसको आप पूरी तरीके से जब सॉल्व कर लोगे तो सॉल्व करके u की वैल्यू हमारी कितनी आएगी, u की वैल्यू सॉल्व होकर आएगी 19.51 मीटर पर सेकेंड, 19.51 मीटर पर सेकेंड। बोलो सॉल्व तो कर लोगे ना भाई, सॉल्व तो मेरे प्यारे बच्चों कर लोगे ना, उसमें तो दिक्कत I think नहीं होगा, सिंप्लीफाई तो कर लोगे ना, है ना। हाँ, और, और, और अगला देखो, नेक्स्ट केस देखो, नेक्स्ट केस देखो, नेक्स्ट केस देखो। नेक्स्ट ये है कि अगर यहां की स्पीड हमें मिल गई है तो क्यों ना मैं ए से बी की बात कर लूं। अगर मेरे को बी पॉइंट की स्पीड मिल गई है तो मैं ए से बी वाले Motion की बात कर लूं। ये मैंने बी से सी के Motion की बात की है, अब मैं ए से बी वाले Motion की बात कर रहा हूं। जब आप ए से बी ऑब्जेक्ट को लेकर के आ रहे हो, अब मैं इक्वेशन अप्लाई कर रहा हूं थर्ड वाला, we square बराबर U square plus two G H. फिर से क्योंकि वो डाउनवर्ड्स आ रहा है इसलिए मैं एक्सेलरेशन को कैसा मान रहा हूं, पॉजिटिव, राइट। अब जरा चेक कर लीजिए मेरे प्यारे बच्चों, बी पॉइंट की जो स्पीड है वो हम लोग निकाल चुके हैं, तो उसको मैं लिख रहा हूं 19.51 का होल स्क्वायर, ठीक है, क्योंकि ड्रॉप किया गया है तो यहां की स्पीड कितनी है, जीरो के बराबर, प्लस टू जी की वैल्यू 9.8 है, एच हमें निकालना है। जैसे ही आप सॉल्व करेंगे एच की वैल्यू आपकी सॉल्व होकर के आ जाएगी कितनी, 19.42 मीटर, 19.42 मीटर के बराबर। अब तो बेटा समझ में आ गया होगा। अब आर्यन को एक डाउट है, आर्यन ने कहा सर आप बिल्कुल सही बता रहे हैं, लेकिन रक्षक सर ने थोड़ा अलग स्टाइल से बताया है, वो भी तरीका सही है मेरे भाई, मैं बोल तो रहा हूं ये भी तरीका सही है, दोनों ही मेथड सही हैं और उस मेथड से करोगे तो भी सेम आंसर आएगा। देखो रक्षक सर ने आपसे क्या बोला होगा, वो उन्होंने साइन कन्वेंशन तुम्हें सिखाया होगा कि ऊपर की डायरेक्शन को पॉजिटिव मानते हैं, नीचे की डायरेक्शन को भैया निगेटिव मानते हैं, ठीक। तो उन्होंने आपसे यह कहा होगा क्योंकि ऑब्जेक्ट नीचे आ रहा है तो हाइट को कैसा लेंगे, निगेटिव लेंगे, तो तुमने इसको माइनस मान लिया होगा। बोलो बोलो यार, तुमने इसको माइनस मान लिया होगा, है ना, माइनस मान लिया होगा। फिर क्योंकि ऑब्जेक्ट नीचे गिर रहा है तो वेलोसिटी को भी मैं माइनस मानूंगा, क्योंकि नीचे जा रहा है तो यू भी निगेटिव हो गया। एक्सेलरेशन आपसे सर ने बोला कि हमेशा निगेटिव होता है, तो तुमने जी को भी निगेटिव मान लिया, ये भी निगेटिव, ये भी निगेटिव, ये भी निगेटिव। मेरे भाई माइनस कॉमन लेके उड़ाओगे तो यही तो आ जाएगा। अरे यार सम्राट भाई, नाम सम्राट है, अरे दिमाग भी सम्राट करो, यहां भी माइनस लगाओ, यहां भी माइनस लगाओ, यहां भी माइनस लगाओ, और माइनस कॉमन लेके अगर उड़ा दोगे मेरे प्यारे बच्चों तो क्या होगा, सेम आ जाएगा बेटा। वो भी तरीका सही है, ये भी तरीका सही है, कहीं कोई गड़बड़ कोई लोचा नहीं है, है ना। हाँ सत्यम तो हमारे दो टीचर के पीछे ही पड़ गए हैं, हैं? चल भाई आगे देख, आगे देख, आगे देखो। क्वेश्चन है, bullet moving with the initial velocity of this strikes a target and comes to rest after penetrating the target to a distance of 10 centimetre, calculate retardation caused by the target. चलो 90 सेकेंड्स का समय है, पूरे 90 सेकेंड्स का समय है। बुलेट है, बुलेट की इनिशियल स्पीड है भैया 20 मीटर पर सेकेंड। बुलेट एक टारगेट में जाकर के टकराता है, कम्स टू रेस्ट यानी फाइनल वेलोसिटी जीरो, ठीक है, और फाइनली वो टारगेट के अंदर 10 सेंटीमीटर का डिस्टेंस ट्रेवल करता है। तो आपको बताना है रिटार्डेशन की वैल्यू क्या होगी। ये तो बहुत ही सिंपल है यार, बहुत ही सिंपल है, बहुत ही सिंपल है। हाँ बहुत सिंपल है, तुरंत अप्लाई कर दो। V square is equal to U square plus two A S. ये जीरो है, ये ट्वेंटी का स्क्वायर है, एक्सेलरेशन निकालना है, दस सेंटीमीटर है, सौ से डिवाइड करोगे मीटर में कन्वर्ट हो जाएगा। Zero is equal to four hundred plus zero zero cut जाएगा, टू टेन कैंसिल होगा, वन बाई फाइव ए के बराबर। तो एक्सेलरेशन की वैल्यू आ जाएगी माइनस का फोर हंड्रेड मल्टीप्लाइड बाई फाइव, तो माइनस का two thousand metre पर सेकेंड स्क्वायर। ऐसा कोई ऑप्शन है क्या? यस, डी ऑप्शन हमारे पास ऐसा है, इसलिए इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है मेरे प्यारे बच्चों डी ऑप्शन। ये तो एकदम आसान है, है ना। देखो मैं एक चीज आपको बता दूं, हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कुछ क्वेश्चंस इजी आते हैं। सबसे पहला टारगेट मेरे प्यारे बच्चों हम लोग का वही होना चाहिए, इजी क्वेश्चन तो कतई गलत नहीं होना है, आसान क्वेश्चन तो बिल्कुल भी गलत नहीं करना चाहिए, ठीक है। हाँ, सो स्नेह आर्या है, ममता, मिथिलेश, ऋषभ, शुभ, भावेश, ये सारे बच्चे सुपर फास्ट सॉल्व कर रहे हैं। बहुत ही सिम-, बहुत ही बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। अब आ जाओ, थोड़ा सा आपको मैं ग्राफ का कॉन्सेप्ट सिखाता हूं। अब कॉन्सेप्ट हम लोग कौन सा पढ़ रहे हैं? Graph, concept of graph, concept of graph. देखो किसी भी ग्राफ में हम लोग किसी भी दो क्वांटिटीज के बीच का रिलेशन रिप्रेजेंट करते हैं। We show relation between two quantities, relation between two quantities in any graph. किसी भी ग्राफ में दो क्वांटिटीज के बीच का हम रिलेशन रिप्रेजेंट करते हैं। एक क्वांटिटी एक्स एक्सिस पर होती है, एक क्वांटिटी वाई एक्सिस पर होती है। जो एक्स पर क्वांटिटी है वो इंडिपेंडेंट क्वांटिटी है, इंडिपेंडेंट क्वांटिटी है, जबकि वाई एक्सिस पर जो क्वांटिटी होती है बेटा वो डिपेंडेंट क्वांटिटी होती है। This one is dependent quantity, ऐसी क्वांटिटी जो एक्स पर डिपेंड करे, है ना। हाँ, ठीक है, चलो ध्यान से सुनो अब मेरी बात को। अगर कोई क्वांटिटी ऐसी हमें मिल जाए, कोई रिलेशन हमें ऐसा मिल जाए, इस रिलेशन को साफ देखकर यह समझ में आ रहा है कि जब x की वैल्यू जीरो थी तब y की वैल्यू भी जीरो थी। जैसे जैसे जब x यहां पर पहुंचा तो इसके करस्पॉन्डिंग जरा चेक कर लो, y यहां पर पहुंच गया। जब x यहां पर पहुंचा तो इसके करस्पॉन्डिंग बेटा y यहां पर पहुंच गया, ठीक। जब x यहां पर पहुंचा तो इसके करस्पॉन्डिंग चेक कर लो, जो y है वो यहां पर पहुंच गया। तो इससे यह समझ में आ रहा है कि जैसे जैसे x इंक्रीज हो रहा है वैसे वैसे y भी इंक्रीज हो रहा है। जैसे जैसे x इंक्रीज हो रहा है वैसे वैसे मेरे प्यारे बच्चों y भी इंक्रीज हो रहा है। क्लियर है? दोनों इंक्रीजिंग है, ठीक है। तो बेटा यही ग्राफ का पर्पस है, ग्राफ यही रिप्रेजेंट करता है एक क्वांटिटी के इंक्रीज होने से आखिर दूसरी क्वांटिटी पर क्या फर्क पड़ रहा है, ठीक है। एक क्वांटिटी के बढ़ने से, x के बढ़ने से y पर क्या फर्क पड़ रहा है, तो भैया x के बढ़ने पर y भी हमारा इंक्रीज हो रहा है, ये रिप्रेजेंट करता है कोई भी ग्राफ, राइट। ग्राफ से हम लोग बेटा सिर्फ और सिर्फ दो चीजें निकाल सकते हैं। किसी भी ग्राफ से मेरे प्यारे बच्चों हम लोग हमेशा दो चीजें निकाल सकते हैं। कोई बताएगा क्या क्या? ग्राफ से सिर्फ और सिर्फ दो चीजें निकाल सकते हैं, कोई बताएगा क्या क्या निकाल सकते हैं? जल्दी से कमेंट करके बता दो। दो चीजें, हाँ, स्लोप और एरिया। वेरी गुड। सबसे पहले बेटा हम लोग क्या निकालने वाले हैं ग्राफ से? स्लोप। दूसरा हम लोग क्या निकालने वाले हैं ग्राफ के नीचे का एरिया। दो चीजें निकाल सकते हैं, स्लोप और एरिया, राइट। ग्राफ का स्लोप और ग्राफ का area. Slope of the graph and next one is area under the graph. यही दो चीजें हम लोग निकाल सकते हैं किसी भी ग्राफ से। स्लोप का मतलब मेरे प्यारे बच्चों, स्लोप को एम से डिनोट करते हैं। स्लोप का मतलब होता है change in the quantity on y axis upon change in the quantity on x axis. Slope का मतलब क्या है भाई साहब? Change in the quantity on y axis upon change in the quantity on x axis. अगर इस ग्राफ में मैं आपको शो करूं तो ये है delta y, that is change in y, and this will be delta x which is change in x. ये हो गया चेंज इन वाई, ये हो गया चेंज इन एक्स, राइट। या फिर इसको मानोगे अगर डेल्टा वाई तो ये हो जाएगा डेल्टा एक्स, इसको मानोगे डेल्टा वाई तो ये हो जाएगा डेल्टा एक्स। कहने का मतलब स्लोप का मतलब क्या है? स्लोप का मतलब क्या है? स्लोप का मतलब है change in the quantity on y axis divided by change in the quantity on x axis. अगर बात समझ में आई है फटाफट जरा बता दो कमेंट में मेरे को, है ना। स्लोप डिपेंड किस पर करता है? लाइन के इंक्लिनेशन पर।
स्लोप किस पर डिपेंड करता है? लाइन के इंक्लिनेशन पर। इंक्लिनेशन का मतलब मेरे प्यारे बच्चों क्या है, ध्यान से समझना मेरी बात, नहीं तो बाउंस हो जाएगी। अब ये वाला जो एंगल थीटा है, यही एंगल थीटा लाइन के इंक्लिनेशन को रिप्रेजेंट करता है। ये जो एंगल थीटा है यही इंक्लिनेशन को रिप्रेजेंट करता है। जैसे जैसे ये इंक्लिनेशन बढ़ेगा स्लोप भी बढ़ेगा। जैसे जैसे इंक्लिनेशन बढ़ रहा है उसका स्लोप भी बढ़ेगा। यानी कि किसी भी लाइन में ये जो एंगल होता है, ये एंगल ही, ये एंगल ही उसके स्लोप को रिप्रेजेंट करता है। जैसे जैसे एंगल इंक्रीज होगा वैसे वैसे यहां पर स्लोप भी इंक्रीज हो जाएगा। ठीक है, हाँ, यस। ट्रिग्नोमेट्री के फॉर्म में अगर मैं आपको बताऊं तो यही स्लोप लिखा जाता है टैन थीटा। यही स्लोप किसके बराबर होता है भैया? Tan theta. ट्रिग्नोमेट्री के फॉर्म में यही थीटा है ना, यही स्लोप जो है वो टैन थीटा के बराबर होता है। This is tan theta, right. जैसे जैसे एंगल बढ़ेगा टैन थीटा की वैल्यू भी बढ़ रही होती है। और अगली चीज है एरिया क्या है। एरिया अंडर द ग्राफ का मतलब है area represent, area represents product of, product of quantity on x axis and, and quantity on, quantity on y axis. देखो स्लोप निकालना हम लोग को आता नहीं था, स्लोप हम लोग को निकालना आता नहीं था, इसलिए मैंने स्लोप निकालने का तरीका बताया। स्लोप क्या है? डेल्टा वाई बटे डेल्टा एक्स, यानी change in y upon change in x, ये स्लोप होता है। स्लोप इंक्लिनेशन को रिप्रेजेंट करता है, जैसे जैसे एंगल बढ़ेगा, इंक्लिनेशन बढ़ेगा, वैसे वैसे स्लोप भी बढ़ेगा। ठीक है, तो सर फिर एरिया क्या रिप्रेजेंट करता है? एरिया रिप्रेजेंट करता है product of the quantity on y axis upon quantity on x axis. जैसे, जैसे अगर एक्स एक्सिस पर टाइम गिवन हो, वाई एक्सिस पर वेलोसिटी गिवन हो, वेलोसिटी गिवन हो, तो आप ही बता दो इसका स्लोप क्या रिप्रेजेंट करेगा। बताओ जल्दी से, चलो स्लोप क्या रिप्रेजेंट करेगा बेटा अगर यहां पर वेलोसिटी है, वाई एक्सिस पर वेलोसिटी है, एक्स एक्सिस पर टाइम है, बताओ।
वाई एक्सिस पर वेलोसिटी, एक्स एक्सिस पर टाइम है। स्लोप क्या रिप्रेजेंट करेगा? स्लोप, स्लोप की बात कर रहा हूं, एरिया की बात नहीं कर रहा हूं। स्लोप पहले बताओ, स्लोप, इसका स्लोप क्या रिप्रेजेंट करेगा? स्लोप का मतलब क्या होता है? Quantity on Y axis upon quantity on X axis, यानी slope will represent velocity upon time. In fact change in velocity upon change in time, जो कि क्या होता है? एक्सेलरेशन। क्या रिप्रेजेंट करेगा? एक्सेलरेशन। Yes, acceleration. इस ग्राफ का स्लोप, वेलोसिटी टाइम ग्राफ का स्लोप क्या रिप्रेजेंट करता है? एक्सेलरेशन। और अगर मैं एरिया की बात करूं तो देखो एरिया की वैल्यू क्या है, ये बड़ा सिंपल है कि सर क्योंकि ये ट्रायंगल बन रहा है सर, तो इसके नीचे का जो एरिया है सर वो ये ट्रायंगल का एरिया है। ट्रायंगल का area half base into height होता है, सबको पता है। लेकिन वो एरिया रिप्रेजेंट क्या करेगा? ये एरिया क्या रिप्रेजेंट करेगा बेटा? This area will represent displacement. Yes, very good. This area will represent displacement. ये एरिया हमारा क्या रिप्रेजेंट करेगा? डिस्प्लेसमेंट। हाँ, very good. This will represent displacement. क्या आप सभी को एकदम क्रिस्टल क्लियर है ये कॉन्सेप्ट? बोलो, क्या ये कॉन्सेप्ट एकदम क्रिस्टल क्लियर है? अगर मैं आपको ग्राफ दे दूं, ग्राफ दे दूं डिस्प्लेसमेंट और टाइम का, मान लो ऐसा ग्राफ है डिस्प्लेसमेंट और टाइम का, ठीक है, इस ग्राफ का स्लोप बोलो क्या रिप्रेजेंट करेगा? इस ग्राफ का स्लोप बोलो क्या रिप्रेजेंट करेगा? स्लोप इसका क्या बताएगा? डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, यानी कि वेलोसिटी। और इस ग्राफ के नीचे का जो एरिया है that will represent displacement multiplied by time, जो कि कुछ नहीं होता है। This will represent displacement into time, जो कि कुछ भी नहीं होता है। वैल्यू हम भले निकाल लें लेकिन वो कुछ भी होता नहीं है। क्या आप सभी को बात समझ में आ गई है मेरे प्यारे नन्हे मुन्ने बच्चों? हाँ ठीक है ना भाई। इसका स्लोप बताएगा वेलोसिटी, इसका एरिया बताएगा डिस्प्लेसमेंट। अब आ जाओ थोड़ा सा डेप्थ वाली बात करते हैं। ये तो आसान आसान चीजें हो गई, अब थोड़ा डेप्थ में आओ, डेप्थ में घुसो जरा। देखो मान लो ये ग्राफ है पोजीशन और टाइम का, पोजीशन और टाइम का। वाई एक्सिस पर मैंने क्या ले रखा है? एक्स, मतलब पोजीशन, और एक्स एक्सिस पर मैं क्या लेके चल रहा हूं? टाइम। और बेटा ग्राफ कुछ ऐसा है, ये ग्राफ हमें क्या-क्या शो कर रहा है वो मैं आपको सिखा रहा हूं, मेरी बात को बहुत ध्यान से सुनना। ये ग्राफ शो कर रहा है जैसे जैसे टाइम बढ़ रहा है वैसे वैसे पोजीशन बढ़ नहीं रही है। पोजीशन कैसी है? कांस्टेंट है। अगर पोजीशन कांस्टेंट है इसका मतलब थ्योरेटिकली अपने को पता है ऑब्जेक्ट हमारा रेस्ट पर है। अगर ऑब्जेक्ट ने पोजीशन चेंज नहीं किया इसका मतलब वो ऑब्जेक्ट हमारा रेस्ट पर है। अब ग्राफ पर आओ। ग्राफ से क्योंकि दो ही चीज निकाली जा सकती है, पहला है ग्राफ का स्लोप, दूसरा है एरिया। इस ग्राफ का जो स्लोप है, स्लोप का मतलब होता है इंक्लिनेशन। तो ये जो ग्राफ है ये तो एक्स एक्सिस के पैरेलल है, ये तो एक्स एक्सिस के साथ एंगल बना ही नहीं रहा है, तो सर इसका एंगल तो जीरो है, तो स्लोप का मतलब tan जीरो डिग्री और tan जीरो की वैल्यू जीरो होती है, यानी कि इस ग्राफ का स्लोप जीरो होगा। और इस ग्राफ का स्लोप क्योंकि ये पोजीशन है ये टाइम है, पोजीशन अपॉन टाइम बेटा वेलोसिटी होता है, तो अपने को क्या पता चला कि भैया इस ग्राफ का जो स्लोप है वो जीरो के बराबर है और इस ग्राफ का स्लोप वेलोसिटी रिप्रेजेंट कर रहा है विच इज जीरो. इस ग्राफ के नीचे का एरिया मैं निकाल भी लूं तो एरिया कुछ रिप्रेजेंट करता नहीं है, इसलिए कोई फायदा निकालने का नहीं है, कोई फायदा निकालने का नहीं है। अगला ग्राफ देखो, नेक्स्ट ग्राफ देखिए, पोजीशन और टाइम का अगला ग्राफ मैंने ऐसे दिखाया। इस ग्राफ का मतलब टाइम बढ़ रहा है, उसके साथ साथ पोजीशन भी बढ़ रही है, इसका मतलब ऑब्जेक्ट हमारा Motion में है, ये मैंने थ्योरेटिकली बताया। अब ग्राफ में घुसो, ग्राफ से हम दो ही चीज निकाल सकते हैं, पहला था स्लोप, दूसरा एरिया। अगर मैं इस ग्राफ के स्लोप की बात करूं मेरे प्यारे बच्चों, तो इस ग्राफ का जो स्लोप है वो delta x upon delta t represent करेगा। Change in the quantity on y axis delta x upon change in the quantity on x axis यानी delta t, so it is delta x upon delta t. और किसी भी स्ट्रेट लाइन के लिए, क्योंकि ये एंगल देखो थीटा है, चाहे यहां देखो, यहां पर देखोगे तो भी एंगल थीटा है, यहां पर देखोगे तो भी एंगल थीटा है, किसी भी स्ट्रेट लाइन का स्लोप बेटा हमेशा क्या होता है, कांस्टेंट, और इसका स्लोप बोलो वेलोसिटी को रिप्रेजेंट कर देगा, राइट। ठीक है भाई, तो अपने को ये पता चला। क्या ये क्लियर है आपको? फटाफट बोलो, ये बात क्या एकदम चकाचक क्लियर है आपको, है ना बेटा? Rate of change of speed को भी एक्सेलरेशन ही बोल देते हैं, ठीक है, वैसे वो कुछ होता नहीं है। स्ट्रेट लाइन Motion के लिए स्पीड और वेलोसिटी दोनों सेम होता है, इसलिए उसको भी एक्सेलरेशन ही कह सकते हो। हाँ, स्लोप मतलब dy by D x, बिल्कुल सही है, स्लोप मतलब dy by D x. इस ग्राफ के नीचे का एरिया निकाल भी लें तो एरिया कुछ यहां रिप्रेजेंट करने वाला नहीं है, इसलिए हम एरिया में ज्यादा यहां नहीं इन्वॉल्व होने वाले हैं। अगला ग्राफ देखो, नेक्स्ट ग्राफ देखो, बड़ा इंपॉर्टेंट है। यहां पे है टाइम, यहां पर है पोजीशन, और ग्राफ बेटा इस बार ऐसा है।
ग्राफ इस बार कर्व्ड ग्राफ है, कर्व वाला ग्राफ है। मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पे फिर से पता चल रहा है कि जब टाइम बढ़ रहा है तो एक्स भी बढ़ रहा है, मतलब ऑब्जेक्ट हमारा Motion में है। इस ऑब्जेक्ट का जो स्लोप है वो वेलोसिटी रिप्रेजेंट करेगा, ये भी अपने को पता है। इस ग्राफ का जो स्लोप है वो वेलोसिटी रिप्रेजेंट करेगा, बिल्कुल सही बात है। अगर ये स्ट्रेट लाइन ग्राफ होता तो हम तुरंत बोल देते कि स्लोप इसका कांस्टेंट है, लेकिन यहाँ पर क्योंकि ये ग्राफ कर्व्ड ग्राफ है, अब किसी भी कर्व ग्राफ में मैं आपको सिखाने चल रहा हूँ कि स्लोप कैसे देखते हैं। स्लोप निकालने चल रहा हूँ मैं आपको। यहाँ पर बेटा अगर स्लोप निकालना है तो आप एक टेंजेंट ड्रॉ करो, ये टेंजेंट कितना एंगल बना रहा है, अल्फा। यहाँ पर अगर आपको स्लोप पता करना है तो यहाँ पर भी एक टेंजेंट ड्रॉ करो, ये कितना एंगल बना रहा है, बीटा। अब आप ही लोग मेरे को कमेंट करके बता दो इसका एंगल ज्यादा है या इसका एंगल ज्यादा है, कौन सा एंगल ज्यादा है बेटा? मैंने दो पॉइंट्स पर स्लोप को चेक किया है, पॉइंट ए और पॉइंट बी पर। पॉइंट ए और पॉइंट बी में किस पॉइंट पर स्लोप ज्यादा है, अल्फा वाले पर, बीटा वाले पर? स्लोप का मैं मतलब बता दूँ तुम्हें, अगर ए पॉइंट का स्लोप देख रहे हो तो उसका मतलब है टैन अल्फा, बी पॉइंट का अगर स्लोप देख रहे हो उसका मतलब है टैन बीटा। और हम सबको यह बात पता है अल्फा बीटा बेटा एंगल है, थीटा वन थीटा टू कह सकते हो, अल्फा बीटा एंगल है बेटा, ठीक है। तो साफ पता चल रहा है कि बीटा एंगल बड़ा है, क्योंकि बीटा बड़ा है तो टैन बीटा भी बड़ा होगा, ग्रेटर देन टैन अल्फा। और अगर टैन बीटा बड़ा है तो slope of the point B is greater than slope of point A. B point का स्लोप बड़ा है ए पॉइंट का स्लोप से, ठीक है भाई। बी पॉइंट का जो स्लोप है वो ए के स्लोप से बड़ा है। इसका मतलब क्या हुआ, इस तरह का जब ग्राफ होता है तो वो इंक्रीजिंग स्लोप को रिप्रेजेंट करता है। इस तरह का ग्राफ मेरे प्यारे बच्चों इंक्रीजिंग स्लोप रिप्रेजेंट करता है, इंक्रीजिंग स्लोप। इस तरह के ग्राफ में जो स्लोप होता है वो कैसा है, इंक्रीजिंग। अगर स्लोप इंक्रीजिंग है, पोजीशन टाइम ग्राफ का स्लोप बोलो वेलोसिटी रिप्रेजेंट करता है, तो क्या इस ग्राफ के लिए वेलोसिटी इंक्रीजिंग हो गई? इस ग्राफ के लिए बेटा वेलोसिटी बोलो इंक्रीजिंग हो गई। और अगर वेलोसिटी इंक्रीजिंग है, वेलोसिटी इंक्रीजिंग है तो बोलो एक्सेलरेशन कैसा होगा, फटाफट बताओ। अगर वेलोसिटी इंक्रीजिंग है तो मेरे प्यारे बच्चों एक्सेलरेशन कैसा होगा, फटाफट बता दो जरा। तो एक्सेलरेशन कैसा होगा? पॉजिटिव, क्योंकि वेलोसिटी बढ़ रही है, एक्सेलरेशन कैसा होगा? पॉजिटिव, ठीक है भाई।
तो आप लोग देख सकते हो मैंने इसी ग्राफ से कितनी चीजों की बात कर लिया। पोजीशन और टाइम का ग्राफ था तो इन दो के बारे में तो बात हुई हुई है, ठीक। उसके साथ ही साथ हमने इसका स्लोप वेलोसिटी होती है उसकी बात कर लिया, वेलोसिटी के बेसिस पे हमने एक्सेलरेशन के बारे में भी पता कर लिया, यानी चार चीजों की बात हमें पता चल गई। तन्मय कह रहे हैं सर क्या यह जरूरी है कि एक्सेलरेशन पॉजिटिव होगा? हां भाई बिल्कुल जरूरी है, क्योंकि वेलोसिटी इंक्रीजिंग है। अगर स्लोप बढ़ रहा है बेटा तो वेलोसिटी बढ़ रही है, वेलोसिटी अगर बढ़ रही है मतलब एक्सेलरेशन पॉजिटिव है। बात समझ में आ रही है? क्या आप सभी को फील आ रहा है इस तरीके के ग्राफ का? आ जाओ और डेप्थ में ले चलते हैं तुम्हें, और डेप्थ में आपको ले सक चलते हैं। ये रहा है टाइम, ये रहा पोजीशन, और ग्राफ हमने ऐसा बना दिया, ये ग्राफ बना दिया भैया। फिर से हमें दो पॉइंट्स चूज करने हैं, उन पॉइंट्स पर स्लोप को देखना है। पॉइंट ए पर अगर स्लोप निकालना है तो एक टेंजेंट ड्रॉ करो, उसका एंगल ले लो अल्फा। पॉइंट बी पर अगर तुम्हें स्लोप निकालना है तो तुम बी पर एक टेंजेंट ड्रॉ करो और उसका एंगल ले लो बीटा। इसका एंगल हो गया बीटा। अब बताओ अल्फा बड़ा या बीटा? अब बताओ अल्फा बड़ा या बीटा? बोलो यार, क्या आपको बात समझ में आ रही है? देखो तनय, तनय भाई साहब आप साइन कन्वेंशन में उलझे हुए हो, हम लोग थोड़ा ऊपर लेवल पे चल रहे हैं। तनय का कहना यह है सर अगर कोई ऑब्जेक्ट, अ, निगेटिव डायरेक्शन में जा रहा है, अगर मैं फोर्स भी उधर ही लगा दूँगा सर तब तो एक्सेलरेशन निगेटिव हो जाएगा सर। भाई देखो तुम ये सोच रहे हो कि ऑब्जेक्ट निगेटिव में जा रहा है इसलिए एक्सेलरेशन निगेटिव, तो मैं ये बात पहले ही समझा चुका हूँ। वेक्टर क्वांटिटी के लिए हमें ये टेंशन नहीं लेनी है। वेक्टर क्वांटिटी के पॉजिटिव या निगेटिव होने का मतलब होता है उसका अपना डायरेक्शन, उसका अपना डायरेक्शन। बात समझ रहे हो? कभी भी अगर आपसे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कोई क्वेश्चन पूछे और उसमें बोले वेलोसिटी इंक्रीजिंग है, बताओ उसका एक्सेलरेशन कैसा होगा, कभी भी निगेटिव मत लिख देना, कभी भी निगेटिव मत लिख देना। हां अगर उसमें बोले कि अकॉर्डिंग टू साइन कन्वेंशन बताओ तो बोल देना पॉजिटिव भी हो सकता है निगेटिव भी हो सकता है, ठीक है। बट इन जनरल अगर कभी बात हो तो आप यही बोलो कि अगर वेलोसिटी बढ़ रही है सर तो एक्सेलरेशन पॉजिटिव है। तो भैया यहाँ पर साफ बात यह है कि सर इसका एंगल ज्यादा है, अल्फा बड़ा है। अगर अल्फा बड़ा है बेटा तो टैन अल्फा भी बड़ा होगा टैन बीटा से, यानी ए पॉइंट का स्लोप ज्यादा था बी पॉइंट के स्लोप से। अगर ए का स्लोप ज्यादा था इसका मतलब इस ग्राफ में आगे बढ़ने पर स्लोप घट रहा है। तो ये जो ग्राफ है ये डिक्रीजिंग स्लोप को शो करता है।
इस तरीके का जो ग्राफ होता है वो क्या शो करता है? डिक्रीजिंग स्लोप को शो करता है। इस तरह का ग्राफ डिक्रीजिंग स्लोप को शो करता है। डिक्रीजिंग स्लोप, लगातार स्लोप घट रहा है। अगर स्लोप घट रहा है और इस ग्राफ का स्लोप बोलो वेलोसिटी को रिप्रेजेंट करता है, इसका मतलब बोलो वेलोसिटी घट रही है, इसका मतलब बोलो वेलोसिटी रिड्यूस हो रही है। अगर वेलोसिटी रिड्यूस हो रही है मेरे प्यारे बच्चों, तो अब एक्सेलरेशन को कैसा मानोगे? निगेटिव। साइन कन्वेंशन की बात मैं नहीं कह रहा हूँ, साइन कन्वेंशन की बात हम लोग यहाँ पे नहीं कर रहे हैं। साइन कन्वेंशन हमारा अंडरस्टूड है। ऑब्जेक्ट लेफ्ट में जा रहा है भैया तो निगेटिव है, ऑब्जेक्ट नीचे जा रहा है निगेटिव है, ऑब्जेक्ट ऊपर जा रहा है पॉजिटिव है, ऑब्जेक्ट राइट में जा रहा है पॉजिटिव है। ये अंडरस्टूड है मेरे प्यारे बच्चों, ये अंडरस्टूड है। अगर वेलोसिटी डिक्रीजिंग है तो एक्सेलरेशन हम कैसा मान लेंगे? निगेटिव। तो मैंने आपको चार तरह के, चार तरह का मैंने आपको पोजीशन टाइम ग्राफ बताया। ये देखो पोजीशन टाइम ग्राफ, ये, ये, ये वाला और ये वाला। क्या एकदम फील आ गया है? क्या फील आ गया है? तनय भाई क्लियर है ना? आप टेंशन ना लेना इसमें कभी। चलो अगला ग्राफ आपको दिखा रहे हैं स्पीड और टाइम का ग्राफ। चलो ये रही टाइम, ये रहा स्पीड और ग्राफ रहा ऐसा। बोलो इस ग्राफ से क्या समझ में आया? इस ग्राफ से समझ में यह आया कि सर टाइम बढ़ रहा है लेकिन स्पीड कैसी है? कांस्टेंट। अगर स्पीड कांस्टेंट है तो Motion कैसा हुआ? Uniform motion. बोलो Motion कैसा हुआ? यूनिफॉर्म Motion, ठीक, यूनिफॉर्म Motion. ग्राफ के स्लोप की बात अगर मैं करूँ तो इस ग्राफ का स्लोप हमें बताता है जीरो, और वेलोसिटी टाइम या स्पीड टाइम ग्राफ है, इसका स्लोप क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? एक्सेलरेशन। इसका स्लोप क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? एक्सेलरेशन। तो इस ग्राफ के स्लोप से अपने को बात समझ में आई कि भैया एक्सेलरेशन की वैल्यू कितनी है? जीरो। इस ग्राफ के नीचे का अगर मैं एरिया निकालूं तो इसके नीचे का एरिया हम सबको साफ-साफ दिख रहा है भैया, इसके नीचे का एरिया हम सबको दिख रहा है, रेक्टेंगल है, रेक्टेंगल का एरिया निकालना बड़ा आसान है, लेकिन वो एरिया रिप्रेजेंट क्या कर रहा है? तो that represents velocity into time. Velocity into time क्या होता है? डिस्प्लेसमेंट या डिस्टेंस। अब ये डिपेंड करता है, अगर स्पीड टाइम है तो बेटा डिस्टेंस होगा, अगर वेलोसिटी टाइम है तो डिस्प्लेसमेंट होगा, बात एक ही है, है ना भाई। यूनिफॉर्म Motion है, एक्सेलरेशन जीरो है, अनएक्सेलरेटेड Motion है, एरिया हमें क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? डिस्टेंस रिप्रेजेंट कर रहा है।
ठीक है, अच्छा सर, ठीक है सर, समझ में आया सर। अगला देखो भैया, अगला देखो जरा, ये टाइम है, ये स्पीड है, इस तरीके का ग्राफ हो गया बेटा। टाइम बढ़ रहा है, स्पीड भी बढ़ रही है। इस तरह के ग्राफ का जो स्लोप होता है, अगर ये वेलोसिटी टाइम ग्राफ है तो इसका स्लोप एक्सेलरेशन बताएगा, और स्ट्रेट लाइन के केस में बोलो एक्सेलरेशन कांस्टेंट होता है। एक्सेलरेशन अगर कांस्टेंट है तो ये हमारा नॉन यूनिफॉर्म Motion है। बोलो नॉन यूनिफॉर्म Motion है, लेकिन बेटा एक्सेलरेशन कैसा है? यूनिफॉर्म है, क्योंकि एक्सेलरेशन यहाँ पे कैसा है बेटा? कांस्टेंट है। Motion कैसा है? नॉन यूनिफॉर्म है। एक्सेलरेशन कैसा है? यूनिफॉर्म है। क्या ये बात एकदम क्लियर है? Motion नॉन यूनिफॉर्म है बट एक्सेलरेशन कैसा है? कांस्टेंट है, राइट। स्लोप जो है कांस्टेंट है, और इसका जो एरिया है वो एरिया हमें क्या रिप्रेजेंट करेगा भैया? डिस्प्लेसमेंट। और वो एरिया हम लोग निकाल लेंगे, ट्रायंगल है, ट्रायंगल का एरिया निकालना सबको आता है, हाफ बेस इंटू हाइट। बोलो तो इस ग्राफ से तुम्हें ये दो चीजें मिल गई हैं। हाँ सही है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। चलो नेक्स्ट चीज आपको सिखाते हैं। यही ग्राफ मेरे प्यारे बच्चों, अगर ये रहा टाइम, ये रहा स्पीड, यही ग्राफ तुम्हारा ऐसा हो जाए तो इस, ये पैराबोलिक ग्राफ ही है भैया। टाइम बढ़ रहा है, स्पीड बढ़ रही है, एक्सेलरेशन पॉजिटिव है। इस तरह के ग्राफ का जो स्लोप होता है वो इंक्रीजिंग होता है, यानी कि यहाँ पर जो एक्सेलरेशन है वो इंक्रीजिंग है। अगर एक्सेलरेशन इंक्रीजिंग है तो बोलो अब इस तरह का अगर कोई क्वेश्चन बनता है तो उसके लिए हमें डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन की बात करनी पड़ेगी। क्लियर है भाई? हाँ, इस ग्राफ के नीचे का जो एरिया होता है वो एरिया हमें क्या रिप्रेजेंट करेगा बेटा? डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट। आप में से कितने ऐसे बच्चे हैं जो मुझसे ओलंपियाड चैलेंजर्स बैच में पढ़ते हैं? जल्दी से बताओ जरा। तो आप में से ऐसे कितने बच्चे हैं जो ओलंपियाड चैलेंजर्स बैच में मेरे से पढ़ते हैं? हर्ष, वेरी गुड। बताओ जरा ओलंपियाड चैलेंजर्स बैच में कौन कौन है? हर्ष है, अच्छा है, काफी सारे बच्चे हैं।
Very good, very good. तो आप लोगों को मैंने एक बात और बता रखी है, अगर इसके नीचे का भाई साहब एरिया लेना है, इसके नीचे का अगर आप लोगों को एरिया निकालना है तो सोचो इसके नीचे का ये जो शेडेड एरिया आपको दिखाई पड़ रहा है, क्या ये एरिया ट्रायंगल है? नहीं। अगर ये ट्रायंगल नहीं है तो इस एरिया को निकालने का तरीका है बेटा इंटीग्रेशन, यानी कि इस एरिया की वैल्यू को मैं लिख सकता हूं integration quantity on Y axis यानी कि v और क्वांटिटी ऑन एक्स एक्सिस यानी कि t। यानी कभी भी इंटीग्रल v dt आप करोगे तो आपको इस तरह के ग्राफ के नीचे का एरिया मिल जाएगा, यानी इंटीग्रेशन का खेल यहां पर करना पड़ जाएगा, राइट। तो इस ग्राफ का स्लोप इंक्रीजिंग है, एक्सेलरेशन इंक्रीजिंग है, तो ये आपका नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन का केस है। ये आपका नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन का केस है, नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन का केस है। Motion भी कैसा होगा? Non uniform. Motion भी कैसा है बेटा? Non uniform. Motion भी तुम्हारा नॉन यूनिफॉर्म है, है ना? Motion भी भाई साहब नॉन यूनिफॉर्म है और एक्सेलरेशन भी नॉन यूनिफॉर्म है, क्योंकि एक्सेलरेशन यहां पर इंक्रीजिंग है। ठीक है। अच्छा एक चीज और बताओ, अगला देखो, नेक्स्ट केस देखिए, ये रहा टाइम, ये रहा स्पीड, और ग्राफ मान लो तुम्हारा बन जाए ऐसा, इस तरह का ग्राफ बन जाए, तो ये मैं आपको सिखा चुका हूं कि भैया टाइम बढ़ रहा है, देख लो स्पीड भी बढ़ रही है, लेकिन इस तरह के ग्राफ का जो स्लोप होता है, स्लोप वेलोसिटी टाइम ग्राफ है तो स्लोप एक्सेलरेशन बताएगा, और वो स्लोप बोलो कैसा है? डिक्रीजिंग है। स्लोप कैसा है मेरे प्यारे बच्चों? डिक्रीजिंग है। अगर ये स्लोप बेटा डिक्रीजिंग है तो वेलोसिटी के बारे में क्या ख्याल है, बताओ जरा, वेलोसिटी बढ़ेगी या घटेगी? स्लोप अगर डिक्रीजिंग है तो वेलोसिटी बढ़ेगी घटेगी? स्लोप क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? एक्सेलरेशन, तो, तो मैं लिख ही चुका हूं एक्सेलरेशन डिक्रीजिंग है। इस ग्राफ के नीचे का एरिया अगर मैं निकालूंगा तो that area will represent displacement, और एरिया निकालने का तरीका फिर से भैया वही इंटीग्रेशन है। So integral v d t, this is the method for calculating displacement. हाँ, कुछ बच्चों ने कह दिया डिक्रीजिंग, ना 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 ना, गलत है बेटा, एक्सेलरेशन घट रहा है लेकिन है तो एक्सेलरेशन पॉजिटिव ही।
नहीं समझ में आई बात। एक्सेलरेशन यहाँ पे भले घट रहा हो, लेकिन है तो एक्सेलरेशन पॉजिटिव ही। अगर एक्सेलरेशन पॉजिटिव है तो वेलोसिटी क्या होगी? लगातार बढ़ रही होगी। समझ रहे हैं? वेलोसिटी लगातार बढ़ रही है, एक्सेलरेशन भले घट रहा हो, एक्सेलरेशन घट रहा है बट वेलोसिटी बढ़ रही है। ठीक है, देखो वेलोसिटी तब घटना शुरू होती है जब एक्सेलरेशन निगेटिव हो जाए। ठीक है, हिमांशु कह रहे हैं सर इंटीग्रल क्या है? भैया इंटीग्रेशन, इंटीग्रेशन को ही इंटीग्रल कहा जाता है। ठीक है, इंटीग्रेशन एक मैथमेटिकल टूल है, बच्चों को पढ़ाया गया है ओलंपियाड चैलेंजर्स बैच में, क्योंकि आप में से बहुत सारे बच्चे ओलंपियाड चैलेंजर्स बैच के हैं तो उनको मैंने याद दिला दिया कि भाई मैं पढ़ा चुका हूं आपको ये चीज, राइट। हाँ यशवंत, ये बात आपकी सही है कि अगर एक्सेलरेशन निगेटिव हो जाएगा तब वेलोसिटी घटना शुरू हो जाएगा। सही है, ठीक है, यस। चलो अब आ जाओ, ग्राफ के बारे में काफी कुछ बता दिया है, अब आ जाओ क्वेश्चन पर। क्वेश्चन है find the distance covered by the particle during the time interval from t बराबर जीरो टू टी बराबर ट्वेंटी। टी बराबर जीरो से टी बराबर ट्वेंटी तक ये स्पीड टाइम ग्राफ गिवन है, आपको डिस्टेंस की वैल्यू बतानी है। पैंतालीस सेकंड का समय है, चलो आंसर करो, डिस्टेंस की वैल्यू बतानी है, एकदम हिंट भी गिवन है। ये शेडेड एरिया बता दो, area under speed time graph यानी वीटी ग्राफ। ठीक है, स्पीड टाइम ग्राफ का जो एरिया होता है वो हमारा क्या रिप्रेजेंट करता है? डिस्टेंस। यही डिस्टेंस यहां बताना है। ट्रायंगल है, हाफ बेस इंटू हाइट, तो वैल्यू कितनी आ जाएगी? दो सौ मीटर। और ऐसा ऑप्शन हमारा कौन सा है? बी ऑप्शन। ये डी वाले कहां से आ गए भाई? है यार तुम लोग एरिया नहीं निकाल पा रहे हो, ट्रायंगल का एरिया आप नहीं कर रहे हो, है? One by two base into height, base भी हमारा कितना है बेटा? ट्वेंटी, हाइट भी कितना है? ट्वेंटी, यही तो पूछा गया है। अरे भाई आंसर बता दे रहे बाबा, नहीं बताएगा, खैरा नहीं बताएंगे। हाँ हाँ पोल कह रहा हम आंसर नहीं बताएंगे, जाओ। इतने सारे बच्चों ने गलत किया है तो पोल कह रहा अब हम आंसर वांसर नहीं बताएंगे, ये सब नालायक हैं।
नहीं बताएगा। तुम लोगों ने ऐसा क्वेश्चन गलत कर दिया है कि हमारा पोल भी शर्मा गया है। वो कह रहा अब हम आंसर वांसर नहीं बताएँगे, बहुत हो गया। अगला क्वेश्चन देखो जरा, next question, a graph between square of the velocity of a particle, यानी कि यहाँ पे we square है, यहाँ पर एस है डिस्प्लेसमेंट, वेलोसिटी का स्क्वायर और डिस्प्लेसमेंट दो चीजों के बीच का ग्राफ है। Find acceleration of the particle in kilometre per hour square. बढ़िया क्वेश्चन है भैया। ये ग्राफ है we square और डिस्प्लेसमेंट एस के बीच का, आपको वैल्यू बतानी है एक्सेलरेशन की। चलो लगाओ दिमाग। अबे भाई या तो आंसर बता दो या तो छोड़ दो। अच्छा आंसर बता दिया, चलो बी सही था ना इसके पहले वाले का, हाँ बी सही था। तो पिछले वाले में 57% बच्चों ने सही किया था, हिमांशु, अनिल, आर्यन, ये लोग सबसे फास्ट थे। ठीक है, चलो अभी हम लोग एक क्वेश्चन मैंने आपको दिया है, पूरे एक मिनट का समय है आपके पास, ट्राई it. Velocity का स्क्वायर और हम लोग को गिवन है क्या, डिस्प्लेसमेंट, और एक्सेलरेशन आपसे पूछा जा रहा है। Solve it, solve it, solve it. देखो वेलोसिटी के स्क्वायर की इनिशियल वैल्यू बेटा कितनी है, 3600, यानी कि वो क्या है, वो you square है। वेलोसिटी के स्क्वायर की फाइनल वैल्यू कितनी है बेटा, 900। पहले वैल्यू थी 3600, बाद में वैल्यू हो गई 900, और इतने में वो डिस्प्लेसमेंट कितना कर गया है, 0.5 किलोमीटर्स के बराबर। फॉर्मूला यूज करो, v square is equal to U square plus two A S. ये हो गया हमारा 900, ये हो गया हमारा 3600 प्लस ट्वाइस एक्सेलरेशन ए, और डिस्प्लेसमेंट कितना है 0.5। ठीक, तो, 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 तो 900 में से 3600 आप घटाओगे तो ये बन जाएगा माइनस का 2500 is equal to ए। तो ए की वैल्यू है 900, 3600, ओहो, 25 नहीं आएगा, माइनस का 27 आएगा, ठीक है। हाँ, तो ये ऑप्शन आपका सही है, बी ऑप्शन, राइट। हाँ सही है, बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है, बी ऑप्शन। अरे यार तुम लोग ए क्यों लगा दिए, ए काहे लगा दिए? 55% बच्चों ने ए लगा दिया। अब देखो यही है, जरा सा क्वेश्चन है, जरा सा क्वेश्चन है बेटा। जब वेलोसिटी के स्क्वायर की वैल्यू घट रही है ना, अगर रिड्यूस हो रही है, तो ये तो क्या हुआ, ये हमारा रिटार्डेशन है ना भाई, रिटार्डेशन है ना, acceleration must be negative here, so this value is negative. तो आर्यन, हिमांशु, श्रेयस, हितेश, इन लोगों ने सबसे फास्ट सही किया है। क्लियर है? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। From the following displacement time graph find out velocity of the moving body. बेटा डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ हमें गिवन है, बॉडी की वेलोसिटी बतानी है, ठीक है। और tan 30 की वैल्यू सबको पता है वन बाई रूट थ्री होती है, one by under root three होती है। चलो आंसर इट, एक मिनट का समय है, आंसर इट, एक मिनट का समय है। Tan thirty one by root three, tan thirty one by root three. हाँ कहेंगे सर रूट थ्री तो एक ही ऑप्शन में है, इतना दिमाग तो सर हाई है, 9th क्लास में सर हम भले हैं लेकिन इतना दिमाग तो हाई है। बोलो यार। सो, ये जो ग्राफ तुम्हें गिवन है, इस ग्राफ का स्लोप बेटा रिप्रेजेंट क्या करेगा? इस ग्राफ का स्लोप का मतलब हो गया quantity on y axis upon quantity on x axis, यानी कि इस ग्राफ का स्लोप डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम नहीं बताएगा, ये टाइम अपॉन डिस्प्लेसमेंट बताएगा, यानी कि ये वन अपॉन वेलोसिटी को रिप्रेजेंट करेगा, ठीक। तो वेलोसिटी का मतलब हो गया one upon slope of this graph, तो वेलोसिटी का मतलब one upon tan thirty, tan thirty होता है one by under root three, ये अंडर रूट थ्री जाएगा ऊपर, तो वेलोसिटी की वैल्यू अंडर रूट थ्री बन जाएगी, यानी कि बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल चकाचक सही ऑप्शन है। 95% बच्चों ने बिल्कुल सही किया है। टेन सिक्सटी रूट थ्री होता है जागृत। सो हिमांशु, जागृत, आर्क, सिन्हा, हितेश, हर्ष, आर्यन, भावेश, शौर्य, ठीक है, वेरी गुड।
चलो भाई आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन आ गया है, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, ये आपके एनटीएससी एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। Velocity time graph of a body falling from rest under gravity and rebounding from the solid surface is represented by. एक बॉडी को यहां से बॉल को गिराया गया, नीचे से टकरा के वापस आया है, तो आपको बताना है इनमें से कौन सा ग्राफ सही है। ये ग्राफ हमारा वेलोसिटी और टाइम ग्राफ है। This graph is velocity time graph. चलो भैया देखते हैं कितने बच्चे बिल्कुल चकाचक सही जवाब देते हैं। आंसर करो बेटा। बॉल नीचे आई है, टकराई है और फिर वापस ऊपर गई है। और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो तुरंत लाइक कर दीजिए फटाफट। कौन सा सही जवाब है? देखो यार, इस, इस वाले ग्राफ में कह रहे हैं कि भाई वेलोसिटी पहले निगेटिव थी, बाद में वेलोसिटी पॉजिटिव हो गई है और वो लगातार वेलोसिटी बढ़ती ही जा रही है, बढ़ती ही जा रही है। अच्छा सर, यहां पर कह रहे हैं वेलोसिटी लगातार घटती जा रही है। इसमें कह रहे हैं वेलोसिटी पहले पॉजिटिव में बढ़ रही है, फिर अचानक से वेलोसिटी निगेटिव हुई और फिर निगेटिव से बढ़ने लगी, है ना। ये चीज बता रहे हैं। मतलब अल्टीमेटली पहले वेलोसिटी बढ़ते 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 एक मैक्सिमम वैल्यू तक आई है, फिर निगेटिव में उसी वैल्यू से घटते घटते जीरो तक आई है। ये वाली बात यहां बता रहे हैं। इसमें बता रहे हैं पहले वेलोसिटी बढ़ी है, बाद में वेलोसिटी घट गई है। सो, मेरे प्यारे बच्चों, करेक्ट आंसर यहां पर है आपका C part. C option is absolutely right one. C option बिल्कुल सही ऑप्शन है, क्योंकि ये जब नीचे की तरफ आ रहा था तो उसकी वेलोसिटी लगातार बढ़ रही थी, टकरा के जब वो अपोजिट डायरेक्शन में, भाई अब वो ऊपर की तरफ जा रहा है ना, अपोजिट डायरेक्शन है, तो डायरेक्शन चेंज होना चाहिए था, डायरेक्शन चेंज होना चाहिए था, और अब उसकी वेलोसिटी लगातार घट रही है, राइट। तो सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। 60%, लगभग 59% बच्चों ने सही किया है। अश्वनी, हिमांशु, आर्यन, श्रेयस, ये डीपी स्टार भी हैं, यश, हितेश, इन बच्चों ने बिल्कुल सही क्वेश्चन सॉल्व किया है। वेरी गुड। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। Acceleration versus time graph of an object is as shown in this figure. The corresponding velocity time graph is. देखो ये एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ है, पहले एक्सेलरेशन बढ़ रहा था, मैक्सिमम हुआ, फिर एक्सेलरेशन घट रहा है, ठीक। और हमें बताना है इनमें से कौन सा वेलोसिटी टाइम ग्राफ बिल्कुल सही है। करो, एक मिनट का समय है, सॉल्व it.
एक मिनट का मेरे प्यारे बच्चों टाइम है आपके पास। एक्सेलरेशन पहले बढ़ रहा था फिर घट रहा है, कौन सा ऐसा ऑप्शन है? इसमें पहले वेलोसिटी बढ़ रही है फिर घट रही है, वेलोसिटी बढ़ ही रही है, लेकिन ये वाला ग्राफ देखो ऐसा है फिर ऐसा है, और मैं इन दोनों ग्राफ्स के बारे में बता चुका हूं। ये ग्राफ डिक्रीजिंग स्लोप को रिप्रेजेंट करता है, ये इंक्रीजिंग स्लोप को दिखाता है। मतलब ये दिखा रहा है कि एक्सेलरेशन घट रहा है, ये दिखा रहा है एक्सेलरेशन बढ़ रहा है। ठीक, यहां तो वेलोसिटी कांस्टेंट है, दिख ही रही है। यहां तक ऐसा ग्राफ है, फिर ऐसा ग्राफ है, ठीक, ये ग्राफ है। करेक्ट आंसर है आपका डी। देखो ये तो दिखा रहा है कि वेलोसिटी बढ़ रही है फिर घट रही है, तो वेलोसिटी घटने वाला काम यहां पर नहीं हुआ है, क्योंकि एक्सेलरेशन लगातार कैसा है बेटा, पॉजिटिव है। अगर एक्सेलरेशन पॉजिटिव है तो मैंने आपसे कहा था वेलोसिटी हमेशा बढ़ेगी, ठीक, वेलोसिटी हमेशा बढ़ेगी, घटेगी नहीं। यहां तो बिल्कुल ही गलत है क्योंकि वेलोसिटी कांस्टेंट बीच बीच में दिखा रहा है, तो बिल्कुल ही गलत है। यहां पर देखो ये वाला जो ग्राफ होता है, बोलो ये वाला ग्राफ डिक्रीजिंग एक्सेलरेशन को दिखाता है। वेलोसिटी टाइम ग्राफ का एक्सेलरेशन है, वेलोसिटी टाइम ग्राफ का जो स्लोप है वो एक्सेलरेशन होता है। ये डिक्रीजिंग स्लोप दिखा रहा है, मतलब एक्सेलरेशन घटना चाहिए, तो पहले तो एक्सेलरेशन बढ़ रहा है, तो डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। अगर समझ में आया हो तो फटाफट बता दो भाई। 75% बच्चों ने ए टिक कर दिया, गलत है। 16% बच्चे केवल सही है, जिसमें यशवंत है, अनिल है, यश है और पुलकित है। क्या बाकी बच्चों को अब बात समझ में आ रही है? ये एनटीएससी में आया हुआ क्वेश्चन है आपका। क्या अभी क्लियर है? अगर क्लियर हो फटाफट जरा कमेंट सेक्शन में आग लगा दो भाई एक बार। अगर सही है, समझ में आ गया बात तो फटाफट आग लगा दो, ठीक है। हाँ चलिए, बहुत बढ़िया, चलिए ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन। अच्छा, कह रहे two cars of unequal masses use similar tyres. दो कार्स हैं, मासेस दोनों के अलग-अलग हैं, दोनों सेम टायर्स को यूज करते हैं। If they are moving with the same initial speed, दोनों की इनिशियल स्पीड सेम है, minimum stopping distance के बारे में क्वेश्चन है। Minimum stopping distance is smaller for the heavier car, is same for the both cars, is smaller for the lighter car, depends on the volume of the car. ये क्वेश्चन है, पूरे एक मिनट का समय आपके पास है, ट्राई इट। देखो इस क्वेश्चन में करना क्या है मैं आपको बता रहा हूँ। स्टॉपिंग डिस्टेंस का मतलब होता है कि ब्रेक लगाया, गाड़ी रुकने में भी कुछ डिस्टेंस चल जाती है ना आगे, तो हमें वही बताना है स्टॉपिंग डिस्टेंस किसमें ज्यादा होगा। तो बेटा अगर स्टॉप कर रहे हो तो थर्ड इक्वेशन लगाओ, v square is equal to U square plus two A S. Final velocity obvious है जीरो ही होगी अगर हम रोकना चाहते हैं तो, U square plus two A S, stopping distance is minus U square upon two A. बताओ। So is same for both cars, same for both cars. क्यों? क्योंकि इनिशियल स्पीड दोनों का सेम है। इक्वेशन लगती तभी है जब एक्सेलरेशन कांस्टेंट होता है। ये भी कांस्टेंट है, ये भी सेम है, यानी कांस्टेंट है, तो मिनिमम स्टॉपिंग डिस्टेंस भी दोनों के लिए क्या होगा? सेम होगा। बी ऑप्शन केवल 25% बच्चों का सही है। सी लगा दिया आपने, is smaller for the lighter car, है ना। तो आपने ये सोचा होगा कि अगर कार हल्की है तो एक्सेलरेशन ज्यादा होगा, यही सोचा था ना, कार हल्का है तो एक्सेलरेशन ज्यादा होगा, ठीक है, हाँ ठीक। तो भैया गलत सोचा आपने। देखो एक्सेलरेशन तो कांस्टेंट है, ये इक्वेशंस बोलो अप्लाई ही तभी होती है जब एक्सेलरेशन कैसी होती है, constant. Acceleration is constant, right. तो सबसे आगे है K S creation, Sindhuja, Anil, Aryan, DP star, Rudra, चलो ठीक है। अगला देखो, नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। A body falls freely from a tower and travels a distance of 40 meter in its last 2 seconds. Height of the tower is. Ashwani, ये सब बात मैं समझा चुका हूँ बच्चों को, जो आप कमेंट कर रहे हैं वो मैं बच्चों को समझा चुका हूँ। Body falls freely from a tower, एक टावर से बॉडी गिर रही है, बॉडी आखिरी 2 सेकेंड्स में, आखिरी 2 सेकेंड्स में बॉडी ने 40 मीटर का डिस्टेंस ट्रेवल किया है, तो आपको टावर की हाइट बतानी है। Calculate the height of the tower. चलिए सॉल्व करो, 90 सेकेंड्स का टाइम है।
90 सेकेंड्स का टाइम है, सॉल्व इट। ये 40 मीटर है तो ये h माइनस फोर्टी मान लो। फॉल्स फ्रीली फ्रॉम टावर, तो इनिशियल स्पीड यहां पर जीरो हो जाएगी, है ना। हाइट निकालनी है हमें टावर की। H is equal to U zero है, half g into T square, ठीक। H is equal to half g T square, और टोटल टाइम अगर मैं टी मान लूं पूरा ऊपर से नीचे आने में, तो h माइनस फोर्टी डिस्टेंस जो है उसने t माइनस टू टाइम में चला है। भाई दो सेकंड में चालीस चलता है तो रिमेनिंग टाइम हो गया t माइनस टू। तो h माइनस फोर्टी उसने ट्रेवल किया है half into g into T minus two time में। ये h की वैल्यू अगर मैं यहां उठा के रख दूं, half g T square minus forty is equal to half g, इसको ओपन कर दो, T square minus four T plus four, तो half g T square minus forty is equal to half g T square minus two g T plus two g. ये और ये कैंसिल हो जाएगा, minus forty is equal to G की वैल्यू अगर मैं टेन ले लूँ तो माइनस ट्वेंटी टी और ये बन जाएगा ट्वेंटी, तो ट्वेंटी टी इधर आएगा, ये इधर जाएगा, फोर्टी और ट्वेंटी सिक्सटी होगा, टाइम की वैल्यू आ जाएगी टोटल थ्री सेकेंड्स। तो ऑल टोटल ऊपर से नीचे आने में बेटा तीन सेकंड का टाइम लगेगा। टाइम अगर तीन सेकंड है तो मैं टाइम की वैल्यू यहां रख दूं अगर, तो one by two into ten into तीन का स्क्वायर हो जाएगा नौ, तो ये तुम्हारा बन जाएगा कितना, forty five, forty five metre. B option is the right one. Forty five हमारा बिल्कुल सही जवाब है। ओ हो हो हो, ये फिफ्टी फोर आप लोगों ने कैसे कर दिया? फिफ्टी फोर बेटा कैसे कर दिया आप लोगों ने, है?
देखो टोटल हाइट एच मैंने अज्यूम किया कि उसने टी टाइम में कवर किया, ठीक है, टोटल हाइट उसने टी टाइम में कवर किया है एच हाइट, तो h is equal to u तो जीरो ही था, तो U T plus half G T square, तो h is equal to half G T square. मैं समझा रहा हूं केएस क्रिएशन, ध्यान से सुनो। यहां पर इनिशियल स्पीड देखो जीरो था, अगर मैंने टोटल हाइट टी टाइम में कवर कर रखा है तो एच बराबर U T plus half G T square, U तो जीरो ही है तो हाफ जी टी स्क्वायर के बराबर हो गया, राइट। और ये वाला जो डिस्टेंस है एच माइनस फोर्टी उसने टी माइनस टू टाइम में चला है, क्योंकि लास्ट दो सेकंड में तो वो चालीस मीटर चला है, राइट। तो रिमेनिंग एच माइनस फोर्टी उसने कितने टाइम में चला होगा, टी माइनस टू टाइम में। तो सेम फॉर्मूला मैंने फिर लगाया कि एच माइनस फोर्टी वो चला है, यू जीरो ही है, half g into T square, तो टाइम हो गया टी माइनस टू। एच की value half G T square थी, वो मैंने यहां रख दी, half G T square minus forty बराबर one by two g, T minus two का होल स्क्वायर ओपन किया तो T square minus four T plus four हो गया। इसको अंदर ले जाइए तो half G T square minus two G T plus two g, तो हाफ जी टी स्क्वायर से half G T square cancel हुआ, minus forty is equal to इसको टेन अगर ले लें तो minus twenty T plus twenty, ये इधर जाएगा सिक्सटी होगा, ये इधर आएगा ट्वेंटी टी होगा, टी की वैल्यू थ्री आ गई, यानी टोटल तीन सेकंड लगा। अगर टोटल तीन सेकंड लगा तो बस टाइम की जगह आप तीन सेकंड डाल दो। जैसे ही यहां तीन रखेंगे, तीन का स्क्वायर नौ होता है और ये नाइंटी बाई टू यानी फोर्टी फाइव मीटर आ जाएगा आंसर, करेक्ट है। बोलो यार समझ में आया क्या? सिर्फ एक एक किंग है तो केवल ये किंग साहब का सही है, बाकी सारी प्रजा का क्वेश्चन गलत हो गया। समझ में आ रहा है क्या बेटा? क्या आप सभी को समझ में आ रहा है? बोलो भाई। ठीक है, तो ये एक अच्छा क्वेश्चन है, आप सबने गड़बड़ कर दिया है। अब आ जाइए अगले चैप्टर की तरफ बढ़ते हैं, and next chapter is next chapter is newton's laws of motion. बहुत ही छोटा सा चैप्टर है लेकिन बहुत ही बेहतरीन चैप्टर है, इसलिए हम लोग बहुत ध्यान से इस चीज को सुनेंगे, समझेंगे। आ जाइए न्यूटन साहब के लॉज की बात करते हैं। न्यूटन ने बेटा तीन लॉज दिए थे, ठीक है। न्यूटन का पहला जो लॉ है वो लॉ ऑफ इनर्शिया कहलाता है। लॉ ऑफ इनर्शिया ये कहता है कि कोई ऑब्जेक्ट अगर Motion में है तो वो ऑब्जेक्ट हमेशा Motion में रहना चाहता है। कोई ऑब्जेक्ट अगर रेस्ट में है तो वो ऑब्जेक्ट हमेशा रेस्ट में रहना चाहता है। ऑब्जेक्ट जिस डायरेक्शन में जाना चाहता है उसी में जाना चाहता है, राइट। यानी ऑब्जेक्ट अगर रेस्ट पर है तो रेस्ट पे रहना चाहता है, Motion में है तो Motion में रहना चाहता है, जिस डायरेक्शन में जा रहा है उसी डायरेक्शन में जाना चाहता है। इसी को बोलते हैं हम लोग लॉ ऑफ इनर्शिया। इनर्शिया का लेना देना ऑब्जेक्ट के मास के साथ होता है। So inertia बढ़ता है मास के साथ। अगर मास इंक्रीज हो रहा है तो इनर्शिया भी इंक्रीज हो रहा है। यानी किसी भी हैवी ऑब्जेक्ट को, किसी भी हैवी ऑब्जेक्ट को लीनियर Motion प्रोवाइड करना कठिन होता है, लेकिन हल्के ऑब्जेक्ट को लीनियर Motion प्रोवाइड करना बहुत ही आसान होता है। बिल्कुल इसी तरीके से हैवी ऑब्जेक्ट जो कि चल के आ रहा है उसको रोकना कठिन है, लेकिन हल्का ऑब्जेक्ट अगर चलकर आ रहा है तो उसको रोकना आसान होता है। Right? So higher the mass, higher will be the inertia, lower the mass, lower will be the inertia. So inertia decrease करता है मास के साथ, ठीक है। तो इनर्शिया को मेजर करने का तरीका है आप ऑब्जेक्ट का मास मेजर कर लो, ठीक है। एक मिनट बेटा, चल रहा है वैसे, हाँ भाई, सेल वेल चेंज कर लिया है हमने, अपने माइक को बिल्कुल रिचार्ज कर लिया है फिर से। हाँ आवाज तो आ रही ना बेटा, एकदम चकाचक आवाज आ रही है, आ ही रही होगी, ठीक है ठीक है ठीक है। सो इनर्शिया को मेजर करने का तरीका है ऑब्जेक्ट का मास। इनर्शिया क्या रिप्रेजेंट करता है? Inertia represents obstacle in linear motion. Linear motion में जो चीज ऑब्स्टिकल पैदा करे उसी को इनर्शिया कहते हैं। ऑब्स्टिकल का मतलब अगर हल्का ऑब्जेक्ट है उसको खींचना है, उसमें क्या चीज ऑब्स्टिकल पैदा करेगी, भारी ऑब्जेक्ट है उसको खींचना है तो उसमें क्या चीज ऑब्स्टिकल पैदा करेगी। तो ऑब्स्टिकल यानी रुकावट। तो यहाँ पे रुकावट किस चीज की है? उसके मास की है। मास ज्यादा तो रुकावटें ज्यादा, मास कम तो रुकावटें भी कम है, ठीक है। हाँ, तो ये रहा हमारा न्यूटन साहब का पहला लॉ। दूसरा है बेटा न्यूटन सेकेंड लॉ, जिसको हम लोग लॉ ऑफ मोमेंटम भी कहते हैं। लॉ ऑफ मोमेंटम भी कहा जाता है। Newton's second law is also known as law of momentum. देखो सबसे पहले मैं आपको मोमेंटम सिखा दूँ, फिर लॉ ऑफ मोमेंटम पर आते हैं। मोमेंटम जो है बेटा वो किसी भी मूविंग ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टी होती है। Momentum is property of any moving object, property of any moving object, यानी किसी मूविंग ऑब्जेक्ट के लिए ही हम लोग मोमेंटम को डिफाइन करते हैं। रेस्ट पर रखा हुआ ऑब्जेक्ट है तो उसके लिए मोमेंटम जीरो होता है।
ठीक, तो अगर मोमेंटम की आपको बात करनी है तो समझ जाओ मोमेंटम किसी भी मूविंग ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टी है। P से डिनोट करते हैं, it is denoted by mass into velocity. Object का mass multiplied by velocity of the object is known as momentum. Momentum vector quantity है क्योंकि वो वेलोसिटी पर डिपेंड करता है। मोमेंटम वेक्टर होता है क्योंकि वेलोसिटी कैसी क्वांटिटी है, वेक्टर है। ठीक है, सो जिस डायरेक्शन में वेलोसिटी होती है उसी डायरेक्शन में मोमेंटम भी होता है। ठीक है, सो मोमेंटम जो है that momentum is having direction of velocity. Momentum के पास जो डायरेक्शन है वो किसका डायरेक्शन है बेटा, वेलोसिटी का। जिस डायरेक्शन में मोमेंटम होगा उसी डायरेक्शन में वेलोसिटी होगा। ऋतुराज, इसी को लीनियर मोमेंटम कहते हैं। लीनियर Motion में जो ऑब्जेक्ट के पास मोमेंटम है वही लीनियर मोमेंटम है। So linear momentum is mass into velocity. Object का मास मल्टीप्लाइड बाई उसकी जो वेलोसिटी है वही उसका मोमेंटम कहलाता है। अगर यूनिट की बात किया जाए तो यूनिट बड़ा सिंपल है, that is kilogram metre per second. Kilogram metre per second, mass kilogram में, स्पीड मीटर पर सेकंड में या वेलोसिटी मीटर पर सेकंड में। सीजीएस में देखेंगे तो ग्राम सेंटीमीटर पर सेकंड, ये मोमेंटम का यूनिट होता है, सिंपल। ठीक है, अच्छा, लॉ ऑफ मोमेंटम कहता है कि अगर किसी भी ऑब्जेक्ट पर एक्सटर्नल फोर्स लगा हुआ है तो that external force is directly proportional to delta P upon delta T. So external force applied on the object is directly proportional to rate of change of momentum. Newton साहब का पहला लॉ कहता है, न्यूटन साहब का पहला लॉ कहता है कि अगर एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगाया है तो ऑब्जेक्ट रेस्ट पर है तो रेस्ट पे बना रहेगा, Motion में है तो Motion में बना रहेगा, जिस डायरेक्शन में जा रहा है उसी डायरेक्शन में वो जाता रहेगा अगर कोई एक्सटर्नल फोर्स हमने नहीं लगा रखा है तो। लेकिन अगर एक्सटर्नल फोर्स लगा दिया, प्रोजेक्टाइल भी सिखाएँगे बेटा, परेशान ना हो। अगर एक्सटर्नल फोर्स हमने अभी लगा दिया ऑब्जेक्ट पर, अगर एक्सटर्नल फोर्स हमने ऑब्जेक्ट पर लगा दिया भाई साहब, तो external force rate of change of momentum के बराबर होता है। Rate of change of momentum के बराबर होता है। जो भी फोर्स हम लोग बाहर से अप्लाई करते हैं वो एक्सटर्नल फोर्स कहलाता है। So that external force is equal to delta P by delta T. और यही एक्सटर्नल फोर्स, जरा ध्यान से देखना, डेल्टा पी का मतलब हो गया M V, mass into velocity upon delta T. Delta का मतलब होता है चेंज, तो जिस भी चीज में चेंज हो वही अंदर रखो ना। अगर मास कांस्टेंट है तो मास को बाहर करेंगे, ये बन जाएगा m into delta V by delta T. तो एक्सटर्नल फोर्स मेरे प्यारे बच्चों बन जाएगा मास इंटू एक्सेलरेशन, क्योंकि delta V by delta T तो एक्सेलरेशन होता है। लेकिन ध्यान रहे ये वाला फॉर्मूला सिर्फ तभी अप्लाई होता है, ये तभी अप्लाई होगा जब मास कैसा हो? कांस्टेंट। कंडीशन क्या है? इफ मास इज कांस्टेंट। किसी भी सिस्टम में अगर मास कांस्टेंट है केवल तभी F बराबर ma अप्लाई होगा, अदरवाइज वो अप्लाई नहीं होगा। ठीक है, हाँ, it is only applicable if mass is constant. अगर मास कांस्टेंट नहीं है तो F बराबर ma भी अप्लाई नहीं होता है। यानी कि न्यूटन का सेकंड लॉ क्या है? ये वाला, ये लॉ है, this is law, this is Newton second law, right. लेकिन ये क्या है सर? ये एक रिजल्ट है जो हमें न्यूटन साहब के सेकंड लॉ से मिलता है। ठीक है, ये सिर्फ तब अप्लाई होता है मेरे प्यारे बच्चों जब मास कांस्टेंट हो, अदरवाइज ये अप्लाई नहीं होता है। ठीक, ओ हो हो हो, आ, आ गया भैया वापस। ठीक है, ठीक है, ठीक है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। ठीक, तो मोमेंटम मैंने आपको समझा दिया है। अब यहां पर जरा समझना, एक्सटर्नल फोर्स अगर delta P upon delta T के बराबर है तो मेरे प्यारे बच्चों डेल्टा पी जो है वो external force into time interval के बराबर हो जाएगा। ठीक, डेल्टा पी का मतलब क्या होता है? Change in momentum. Delta P का मतलब बेटा क्या है? Change in momentum. This is change in momentum. So change in momentum delta P is equal to external force multiplied by time. ठीक है, सो चेंज इन मोमेंटम जो है वो external force into time interval के बराबर होता है। ठीक है, फोर्स इनटू टाइम इंटरवल को ही मेरे प्यारे बच्चों इंपल्स भी कहा जाता है। This is also is equal to impulse. ठीक है, तो what is impulse? Impulse is defined as the product of the external force and time interval. कोई भी फोर्स जितने टाइम के लिए अप्लाई होता है, फोर्स और टाइम का जो प्रोडक्ट है वही प्रोडक्ट हमारा इंपल्स कहलाता है, और इंपल्स चेंज इन मोमेंटम के बराबर है। यही है इंपल्स मोमेंटम थ्योरम। यही क्या है? Impulse momentum theorem. Impulse momentum theorem. Impulse momentum theorem क्या कहता है कि चेंज इन मोमेंटम जो है delta P change in momentum is equal to impulse. Change in momentum हमारा इंपल्स के बराबर होता है, राइट।
सो इंपल्स और चेंज इन मोमेंटम दोनों की जो यूनिट्स हैं वो सेम होती हैं, चाहे आप उसको न्यूटन सेकंड बोलो या आप उसको किलोग्राम मीटर पर सेकंड बोलो, एक ही बात है। चाहे फोर्स का दूसरा यूनिट होता है ना डाइन, तो चाहे आप डाइन सेकंड बोलो या आप उसको ग्राम सेंटीमीटर पर सेकंड बोलो, एक ही बात है। ठीक, रेट का मतलब होता है बेटा जब डिवाइडेड बाई टाइम हो तब वहाँ पर रेट टर्म यूज किया जाता है। Rate of change of momentum का मतलब हो गया change in momentum upon time interval. Rate of change of velocity का मतलब हो गया change in velocity upon time interval. जब डिनोमिनेटर में टाइम इंटरवल होता है तब उसी को हम लोग कहते हैं रेट ऑफ चेंज ऑफ। अभी समझ में आया संकेत? हाँ ठीक है भाई। सो, ये हमारा हो गया इंपल्स, ये है इंपल्स मोमेंटम थ्योरम। अब आ जाओ इसी में आपको मैं एक कंडीशन बताऊँ। अगर मेरे प्यारे बच्चों एक्सटर्नल फोर्स की वैल्यू जीरो हो जाए, अगर एक्सटर्नल फोर्स की वैल्यू जीरो हो जाएगा तो बोलो delta P by delta T भी जीरो हो जाएगा, तो ऐसे में डेल्टा पी की वैल्यू जीरो हो जाएगी। डेल्टा पी का मतलब चेंज इन मोमेंटम, यानी final momentum minus initial momentum zero हो जाएगा, यानी फाइनल मोमेंटम और इनिशियल मोमेंटम आपस में बराबर हो जाएगा। इसी को बोलते हैं कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम। इसी को क्या कहा जाता है? Conservation of momentum. तो कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम हम लोग कब अप्लाई करेंगे? जब एक्सटर्नल फोर्स जीरो के बराबर हो। अगर किसी भी सिस्टम पर लगने वाला एक्सटर्नल फोर्स जीरो के बराबर हो, है ना, जीरो के बराबर हो, एक्सटर्नल फोर्स अगर जीरो हो गया तो वहाँ पर मोमेंटम की वैल्यू कांस्टेंट हो जाती है। इसी कॉन्सेप्ट को कहा जाता है कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम। किसी भी चीज के कंजर्वेशन का मतलब होता है उस चीज का कांस्टेंट हो जाना। कंजर्वेशन का मतलब बेटा क्या है? उस चीज का कांस्टेंट हो जाना। अगर मैं मोमेंटम का कंजर्वेशन करा रहा हूँ मतलब मोमेंटम की वैल्यू वहाँ पर कैसी हो जाए? कांस्टेंट हो जाए। तो कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम का मतलब यही हुआ कि अगर एक्सटर्नल फोर्स की वैल्यू जीरो है तो इनिशियल मोमेंटम बराबर final momentum of the system. क्या ये फील आया? क्या ये फील आया बेटा? हाँ आ सकता है, किसी भी तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं, राइट? ठीक है भाई। तो F is equal to M A formula आप सबको समझ में आ गया होगा, इंपल्स समझ में आ गया होगा, फोर्स और टाइम इंटरवल का जो प्रोडक्ट होता है वही इंपल्स कहलाता है। इंपल्स चेंज इन मोमेंटम के बराबर होता है। अगर एक्सटर्नल फोर्स जीरो हो जाए तो मोमेंटम कांस्टेंट हो जाता है। इसी प्रोसेस को कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम हम लोग कहते हैं। यशवंत कह रहे हैं सर मास कैसे चेंज होता है? यशवंत देखो मैं आपको बताता हूँ, मास चेंज होने का मतलब जैसे मान लो एक रॉकेट है, एक रॉकेट, आपको पता है रॉकेट के अंदर फ्यूल भरा होता है और उस फ्यूल को हम लोग बहुत हीट करते हैं, फ्यूल बर्न होता है, ढेर सारी एग्जॉस्ट गैसेस बनती हैं और वो सारी की सारी एग्जॉस्ट गैसेस जो होती हैं, जो ये एग्जॉस्ट गैसेस होती हैं, वो सारी एग्जॉस्ट गैसेस को यहाँ नीचे से हम लोग इमिट कराते हैं, ठीक है, एग्जॉस्ट गैसेस को नीचे से इमिट कराते हैं। अब सोचो अगर एग्जॉस्ट गैसेस बेटा नीचे से निकल रही हैं तो भैया इसका जो मास है बेटा तुम ही बताओ, वो मास लगातार डिक्रीज होगा कि नहीं होगा? अगर मास की बात करें तो यहाँ पर मास डिक्रीजेस, तो रॉकेट का जो मास है वो लगातार डिक्रीज हो रहा होता है, ठीक है, हाँ लगातार मास डिक्रीज हो रहा होता है। एक, एक फॉर्मूला मैं आपको और बता रहा हूँ, ये है थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी से एक फॉर्मूला है हमारे पास, थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी से एक फॉर्मूला और है अपने पास, क्योंकि आपने पूछा इसलिए मैं इसकी बात कर रहा हूँ, अदरवाइज इसकी कोई रिक्वायरमेंट आपको नहीं है अभी फिलहाल, ठीक। थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी की अगर मैं बात करूँ तो m is equal to m naught upon under root one minus v square upon c square होता है, ठीक। ये फॉर्मूला मेरे प्यारे बच्चों आपको दो चीजों से कनेक्ट करता है। सबसे पहला है ऑब्जेक्ट का मास एम नॉट, जिसको कहा जाता है ऑब्जेक्ट का रेस्ट मास, यानी जब कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट पर हो, यानी कि ऑब्जेक्ट की अगर स्पीड जीरो है तो उस समय उसका मास रेस्ट मास कहलाता है, राइट। अगर स्पीड जीरो है, ऑब्जेक्ट रेस्ट पर है तो उसका मास रेस्ट मास कहलाता है। एम क्या है? M is the, uh, mass of object, mass of object at speed v। जब ऑब्जेक्ट की स्पीड v थी तब उसका मास m है, ठीक। एम नॉट मतलब ये जीरो, नीचे जो जीरो लिखा है ना छोटा सा, उसी को एम नॉट बोलते हैं, नॉट बोलते हैं, राइट। सो एम नॉट का मतलब हो गया रेस्ट मास। जब ऑब्जेक्ट रेस्ट पर है तो उसका मास रेस्ट मास कहलाता है। एम क्या है? M is the mass of the object when its speed was v, ठीक। वी क्या है? स्पीड ऑफ ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट की स्पीड है बेटा, ऑब्जेक्ट की स्पीड है v। और c क्या है? That is speed of light in vacuum, speed of light in vacuum, vacuum में लाइट की स्पीड। और वैक्यूम में लाइट की स्पीड हम सबको पता है थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड होती है। तो मेरे प्यारे बच्चों, अब इस फॉर्मूले का मतलब समझो। इस फॉर्मूले का मतलब यह है, अगर ऑब्जेक्ट की स्पीड बढ़ रही है, अगर ये ऑब्जेक्ट की स्पीड बढ़ रही है तो बेटा v square upon c square की वैल्यू बढ़ रही है। अगर इसकी वैल्यू बढ़ रही है तो one minus v square upon c square की वैल्यू घट रही है। यानी कि जब स्पीड बढ़ती है तो डिनोमिनेटर यहाँ पे डिक्रीज होता है, और अगर डिनोमिनेटर डिक्रीज होगा तो मास बढ़ेगा। यानी कि जब ऑब्जेक्ट की स्पीड बहुत ज्यादा हो रहा हो, ऑब्जेक्ट की स्पीड अगर बहुत ज्यादा बढ़ रही हो तो उसका मास भी बढ़ रहा होता है। तो मैं यहाँ लिख रहा हूँ, when speed of object increases to very large value, जब ऑब्जेक्ट की स्पीड बहुत लार्ज वैल्यू में पहुँच जाए, यानी कि comparable to speed of light, speed of light, its mass also increases, उसका मास भी वहाँ पर बढ़ रहा होता है, राइट। यानी कि अगर कोई ऑब्जेक्ट ऐसा है जिसकी स्पीड बहुत हाई किसी भी तरीके से कर दी गई, अगर उसकी स्पीड लाइट की स्पीड के आसपास पहुँचने लगे, देखो लाइट की स्पीड के बराबर तो पहुँचा पाना असंभव है, लाइट के स्पीड के बराबर पहुँचा पाना मेरे प्यारे बच्चों असंभव है, लाइट की स्पीड के बराबर तो हम लोग पहुँच ही नहीं पाएँगे, ठीक है। लेकिन अगर उसके आसपास भी, अगर उसके आसपास भी हम ऑब्जेक्ट को पहुँचा पाए तो उसकी जो मास है वो बढ़ने लगता है। So this is the case of variable mass, जब उसका मास चेंज हो रहा होगा। तो जब ऑब्जेक्ट की स्पीड बहुत ज्यादा बढ़ रही होती है तो उसका मास भी बढ़ने लगता है, राइट। अदरवाइज ये डिक्रीजिंग का केस है भैया, और नॉर्मल अगर हम देखें तो मास जनरली कैसा होता है, कांस्टेंट। शुभम बेटा Class 9th 10th में यही बोला जाता है मास कांस्टेंट है, लेकिन जब बात आप कर रहे हैं यहाँ पर Olympiad की, तो मैंने थोड़ा सा हाई लेवल की चीज आपको बता दिया है कि जब ऑब्जेक्ट का स्पीड लाइट की स्पीड के आसपास हो रही, बहुत हाई स्पीड हो रही हो, जो कि बहुत रेयर होता है, एक्सट्रीमली रेयर होता है, इंपॉसिबल है अभी फिलहाल, राइट, तो वहाँ पर ऑब्जेक्ट का जो मास है वो इंक्रीज होने लगता है, है ना। हाँ, स्नेहा, स्नेहा आर्य ने एक फॉर्मूला भी लिखा है, E बराबर एम सी स्क्वायर, बिल्कुल सही है, आइंस्टाइन्स मास एनर्जी फार्मूला E बराबर एम सी स्क्वायर। लेकिन छोड़ो, उसकी बात हमें नहीं करनी है यहाँ पर, है ना। तो फिलहाल मैंने आपको ये दो लॉज अभी आपको बताए हैं, law of inertia, law of momentum. अब आओ आगे की बात करते हैं आपको, और तीसरा लॉ आपको सिखाते हैं। थर्ड लॉ है action reaction law. Third law is action reaction law. To every action there is always equal and opposite reaction. तो इसको कहा जाता है एक्शन रिएक्शन लॉ। गीता में भगवान श्री कृष्ण ने भी यही कहा है, भैया कर्म करोगे तो फल जरूर मिलेगा, एक्शन करोगे तो रिएक्शन भाई साहब हंड्रेड परसेंट आपको मिलेगा ही मिलेगा। तो जब आप ग्राउंड पर खड़े होते हैं, ठीक है, आप ग्राउंड पर खड़े हैं, आपने अपना वेट, भाई आपका वेट हमेशा डाउनवर्ड्स लगता है, ठीक है, so weight of the person which is acting downward, है ना, which is acting downward is action. Weight आपका क्या है? एक्शन है, ठीक है। हमने वेट किधर लगाया? डाउनवर्ड्स, अर्थ की तरफ। तो अर्थ ने हमारे ऊपर एक क्या लगाया? अपवर्ड डायरेक्शन में एक रिएक्शन अप्लाई किया, तो हमारे ऊपर एक नॉर्मल रिएक्शन अप्लाई हो जाता है। नॉर्मल का मतलब होता है बेटा परपेंडिकुलर, राइट। तो हम लोगों के ऊपर एक रिएक्शन अप्लाई हो जाएगा और इस रिएक्शन का नाम क्या है? परपेंडिकुलर रिएक्शन। इसी को कहते हैं हम लोग नॉर्मल रिएक्शन। तो वेट लगा नीचे और नॉर्मल रिएक्शन लग गया ऊपर। और न्यूटन साहब का थर्ड लॉ कहता है कि action is equal and opposite to reaction, यानी कि ये जो नॉर्मल रिएक्शन है और ये जो वेट है they are just equal and opposite, क्योंकि दोनों ही फोर्सेज हैं, दोनों ही वेक्टर क्वांटिटीज हैं। तो हम लोग यहां पे लिख सकते हैं कि normal reaction is equal to negative of weight vector, है ना, यानी कि दोनों जस्ट इक्वल एंड अपोजिट हैं। दूसरी बात, एक्शन और रिएक्शन बेटा साइमल्टेनियसली लगते हैं, तुरंत अप्लाई होते हैं, कोई टाइम डिले इसमें नहीं होता है, है ना, और वो भी on different objects, on different objects. Action और रिएक्शन दोनों ही अलग-अलग ऑब्जेक्ट्स पर अप्लाई किया जाता है, ठीक है। एक्शन लगा अर्थ पर और रिएक्शन किधर मिला? ऑब्जेक्ट पर। क्या आपको बात समझ में आ रही है? क्या आप सभी को बात समझ में आ रही है? अगर बात समझ में आ रही है फटाफट जरा एक बार यहां पर हार्ट स्पैम कर दो, सभी का दिल दिखाई पड़ जाना चाहिए। हाँ, फटाफट दिल दिखाई पड़ जाना चाहिए।
हाँ सर, वेरिएबल मास के केस में वेलोसिटी कांस्टेंट होता है। अरे एंगुलर मोमेंटम का यहाँ से कोई लेना देना नहीं है भाई, तुम लोग कहाँ कहाँ उछल उछल के भाग रहे हो। एंगुलर मोमेंटम का इस चैप्टर से कोई लेना देना नहीं है। एंगुलर मोमेंटम की बात किया जाता है रोटेशनल Motion में। ऋतुराज, ऐसे थोड़ी ना होता है बेटा कि पढ़ रहे हो अभी कोई चैप्टर तुरंत उछल के पहुँच गए रोटेशनल Motion में, ऐसा नहीं होता भाई, सब लोग कंफ्यूज हो जाओगे। इसलिए एज अ टीचर मेरा काम आपको कंफ्यूज करने का नहीं है, मेरा काम है आपको अच्छे से समझाने का, राइट। थोड़ा सा आने दो, है ना। सो एक्शन रिएक्शन जो है वो हमेशा डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स पर लगता है, साइमल्टेनियसली अप्लाई हो रहा होता है, ठीक है। तो ये है हमारे न्यूटन बाबा के तीनों लॉज, राइट। और उन लॉज पर बेस्ड इंपल्स मोमेंटम थ्योरम भी मैंने आपको बताया है, कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम भी मैंने आपको बताया है। अब आ जाओ पहले कुछ क्वेश्चंस देखते हैं, फिर आपको और कॉन्सेप्ट सिखाते हैं। Force of 20 newton acting on a mass of m1 produces an acceleration of 4 meter per second square. कह रहे फोर्स 20 न्यूटन का है, मास m1 है और एक्सेलरेशन उसके ऊपर है 4 मीटर पर सेकंड स्क्वायर का, ठीक है। Same force is applied on the mass m2, यानी फोर्स की वैल्यू फिर से 20 न्यूटन है, मास m2 है, एक्सेलरेशन प्रोड्यूस्ड इज, एक्सेलरेशन है 0.5 metre per second square. What acceleration would the same force, force फिर से सेम है, कह रहे what acceleration will the same force produce when both masses are tied together. दोनों मासेस को अगर बाँध दोगे तो total mass m1 plus m2 हो जाएगा, है ना, total mass m1 plus m2 हो जाएगा। एक्सेलरेशन की वैल्यू पूछ रहा है। तो भैया न्यूटन साहब का सेकंड लॉ से हम अगर अप्लाई करें तो 20 is equal to m1 into four, तो बेटा m1 की वैल्यू 20 बाई फोर यानी कि 5 केजी आ जाएगी, right. Similarly F is equal to M two into A two होता है, तो 20 is equal to M two into zero point five भी है, तो एम टू की जो वैल्यू है वो 20 मल्टीप्लाइड बाई 2 हो जाएगी, यानी कि 40 किलोग्राम भी हो जाएगा, राइट। अब एम वन है 5 केजी और ये है 40 केजी, तो 5 प्लस 40 करोगे तो टोटल मास हमारा 45 केजी हो जाएगा। एक्सेलरेशन निकालना है, सेम फार्मूला लगा दो एफ बराबर एम ए, ये है 20, ये है 45, एक्सेलरेशन निकालना है, एक्सेलरेशन की वैल्यू आएगी 20 बाई 45, 5 से कैंसिल करेंगे बोलो 4 by 9 metre per second square, ये हमारा आंसर आ जाएगा।
क्या ये बात सही है? Himanshu very good, arc very good, very good, very good. आपको समझ में आया, बहुत अच्छी बात। अगला क्वेश्चन देखो, next question we have, next question is find the value of impulse for the time t is equal to 0 to 2 second. T बराबर 0 से 2 सेकंड तक, ये 0 से 2 सेकंड तक है ना, इंपल्स की वैल्यू हमें बतानी है। फिर से कह रहे हैं for t is equal to 2 to 6 second, 2 से 6 सेकंड के बीच में इंपल्स बताना है और 4 से 6 सेकंड के बीच में भी इंपल्स बताना है। देखो अगर मैं डिफरेंशियल फॉर्म में तुम्हें बताऊँ तो फोर्स जो है वो dp by dt के बराबर होता है, यही dp जो है वो FDT के बराबर होता है, यही FDT बेटा इंपल्स कहलाता है, राइट, ठीक है। तो अगर मैं इसी को दोनों तरफ इंटीग्रेट कर दूँ तो मैं ये भी कह सकता हूँ, ये भी मैं कह सकता हूँ, आपको फॉर्मूला डायरेक्ट बता रहा हूँ कि इंपल्स जो है that is integration of force dt। Impulse जो है that is integration of force dt। Impulse जो है that is integration of force dt, ठीक है। This is the value of impulse. That means impulse को मैं ये भी कह सकता हूँ, इंपल्स का मतलब होता है area under force time graph, क्योंकि इंटीग्रेशन का लेना देना बेटा एरिया अंडर द ग्राफ से होता है, ठीक है। तो इंपल्स का मतलब आप area under force time graph से भी निकाल सकते हो। ये देखो, अब सब लोग जरा कमेंट करके बताओ मेरे को, अब जरा बताओ सब लोग कि भैया 0 से 2 सेकंड के केस में, 0 से 2 सेकंड के केस में इंपल्स कितना होगा? 0 से 2 सेकंड के केस में इंपल्स कितना होगा बताओ बेटा, इंपल्स की वैल्यू बोलो। T is equal to 0 to T is equal to 2 second में अगर हम इंपल्स निकाल रहे हैं तो that impulse is half base into height, 1 by two base 2 है, हाइट 10 है, ठीक है, 2 से 2 कैंसिल होगा, दिस इज 10, और इंपल्स का यूनिट होता है फोर्स इंटू टाइम यानी न्यूटन सेकेंड। क्लियर है? ठीक है सर, ठीक है sir. T is equal to 2 से t is equal to 6 second के बीच में अगर मैं आपसे इंपल्स पूछूँ तो अब इसका मतलब जरा समझना, सिक्स का मतलब यहाँ तक, यहाँ तक, ये सिक्स का मतलब है, राइट। तो रेड वाला एरिया अपने को निकालना है। रेड वाले एरिया में लेफ्ट साइड वाला जो रेड वाला एरिया है वो तो पॉजिटिव है, सो हाफ बेस दो से चार यानी कि दो और हाइट टेन है। नीचे वाला जो है वो निगेटिव होगा, तो हाफ उसका बेस कितना है फोर टू सिक्स यानी टू और हाइट फिर से कितनी है टेन। तो ये तुम्हारा बन जाएगा ना टेन माइनस टेन, तो ये बेटा कितना आ गया इंपल्स जीरो के बराबर। वेरी गुड, वेरी गुड। और, और t is equal to six to, नहीं t is equal to four to six अगर पूछे, फोर टू सिक्स है ना, फोर टू सिक्स या सिक्स टू एट एक ही बात है। सिक्स टू एट अगर मैं आपसे पूछूँ या six to four to six पूछूँ, एक ही आंसर आएगा दोनों केसेस में। तो इंपल्स की वैल्यू तुम्हारी आ जाएगी निगेटिव में, minus one by two into two into ten, यानी माइनस का ten newton second. I hope सभी को बात समझ में आ गया होगा। क्लियर है ना भाई? दिव्यांशु बेटा इंटीग्रेशन एक मेथड है, है ना, ये इन लोग को पढ़ाया गया है, बच्चों को बताया गया है, आप शायद देर से आए हैं। हाँ, तो ये एरिया निकालना था शेडेड, हमने तुरंत निकाल दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओ हो हो हो, रिकॉइल वेलोसिटी भी है। चलो तो आपको रिकॉइल सिखा देते हैं पहले। रिकॉइल क्या होता है भैया? रिकॉइल वेलोसिटी ऑफ गन। देखो देखो, अगर हम लोग किसी भी एक गन की बात करते हैं, इस गन में एक ये लगा हुआ है, ठीक है, और गन का अपना मास m के बराबर है, ठीक, गन में एक बुलेट है, so this is basically gun and this is bullet. एक है गन और एक है बुलेट, ठीक। जब भी, भी बुलेट फायर होती है तो बुलेट आगे निकलेगा, है ना। गन यहीं पर है, बुलेट आगे निकला, बुलेट का मास m मान लो, बुलेट की स्पीड v मान लो, ठीक है, गन का मास कैपिटल M मान लेते हैं, ठीक है। अब जरा देखो होता क्या है मेरे प्यारे बच्चों। हाँ बिल्कुल भैया, ब्लेस मी, बिल्कुल ब्लेस हैं आप, ब्लेस्ड हैं, स्टे ब्लेस्ड, खूब बढ़िया पेपर करिए, लेकिन भाई पढ़ने से होगा। हाँ पता शैलेंद्र सर ने आशीर्वाद तो दिया था, पेपर नहीं सही हुआ। <laughs> तो भाई पढ़ाई कर लो, अच्छे से पढ़ लो, ठीक है, पेपर अपने आप अच्छा हो जाएगा।
है ना? यस। तो देखो जरा, ये एक बुलेट है, ये गन है, है ना, ये गन से हम बुलेट फायर करने वाले हैं। जैसे ही बुलेट बाहर निकलेगी तो बुलेट वी स्पीड से भाग रही है, ये गन है, ठीक है। ये गन जो है बेटा वो पीछे की तरफ आती है, जब बुलेट जाता है आगे तो गन आता है पीछे। यही जो गन की पीछे वाली जो वेलोसिटी है, यही वेलोसिटी कहलाती है recoil velocity of the gun. This velocity is known as recoil velocity of this gun, ठीक है। इसी प्रोसेस को कहा जाता है रिकॉइलिंग ऑफ द गन। तो जरा देखो बेटा, क्योंकि इस गन के फायरिंग वाले केस में कहीं कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं है मेरे प्यारे बच्चों, एक्सटर्नल फोर्स यहां पर कतई अप्लाई नहीं हो रहा है। That means in firing of gun, in firing of bullet या gun, F external, external force की वैल्यू कितनी है? जीरो। क्योंकि बेटा कोई यहां पर एक्सटर्नल फोर्स नहीं है, यही कारण है, क्योंकि कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं है, यही कारण है momentum is conserved. External force बेटा जब जीरो होता है तो बोलो मोमेंटम कैसा होता है? कंजर्व्ड होता है। मोमेंटम इज कंजर्व्ड, मोमेंटम का कंजर्वेशन होता है। अगर मोमेंटम कंजर्व्ड होता है इसका मतलब इनिशियल मोमेंटम और फाइनल मोमेंटम बराबर होगा। इनिशियल मोमेंटम जरा चेक करो, इनिशियली ना तो गन मूव कर रही है ना तो बुलेट मूव कर रहा है, ठीक है। तो अगर मैं इनिशियल मोमेंटम की बात करूं तो गन का मास m, गन की स्पीड जीरो, बुलेट का मास स्मॉल एम, उसकी स्पीड भी जीरो। बट फाइनली अगर मैं चेक करूं तो गन की वेलोसिटी कैपिटल वी है और बुलेट के केस में उसकी वेलोसिटी स्मॉल वी है। तो आप यहां देख सकते हैं लेफ्ट हैंड साइड जीरो हो गया, m capital V plus m small v, तो यहां से अपन लोग कैपिटल वी निकालेंगे, दैट इज माइनस का m small v upon capital M. यही है recoil velocity of that gun, gun का रिकॉइल वेलोसिटी, है ना। रिकॉइल वेलोसिटी कभी आपसे पूछी जाए, रिकॉइल वेलोसिटी अगर आपसे कभी पूछी जाए तो आप कह सकते हैं that is negative momentum of bullet. Bullet का मोमेंटम चेक करो, बुलेट का मोमेंटम भाई एमवी क्या हुआ, बुलेट का momentum divided by mass of gun, bullet का मोमेंटम डिवाइडेड बाई गन का मास, यही है recoil velocity of the gun. क्या आप सभी को मेरी पूरी बात एकदम चकाचक क्लियर है बेटा?
राइट है? यस। सो रिकॉइल वेलोसिटी का वैल्यू आ गया है minus M V upon capital M. ठीक, आ जाओ इस पर बेस्ड क्वेश्चन आपको कराते हैं। A field gun, field gun of mass 1.5 tons, यानी गन का जो मास है वो 1500 किलोग्राम के बराबर है। 1 टन का मतलब 1000 केजी, 1 टन मतलब 1000 केजी, ठीक है। Fires a shell of mass, small m हमारा कितना है 15 KG, with a velocity of, with a velocity of 150 metre per second, 150 metre per second. कह रहे हैं calculate the velocity of recoil of the gun. Capital V निकालना है। कैपिटल वी होता है minus small m small v upon capital M, तो माइनस स्मॉल एम कितना है भाई 15 केजी, स्मॉल we कितना है 150 डिवाइडेड बाई 1500। तो आप देख सकते हैं ये इसको काटेगा 10 आएगा, minus 1.5 metre per second. Yes, कई लोग आंसर भी दे रहे हैं, very good. Himanshu, Shreyas, Yashwant, very nice, very nice. So minus one point five metre per second ये हो गया। माइनस का साइन क्या शो कर रहा है कि रिकॉइल वेलोसिटी, ये माइनस क्या शो करता है, ये शो करता है recoil velocity is in direction opposite to, opposite to velocity of bullet. Bullet की वेलोसिटी के अपोजिट डायरेक्शन में रिकॉइल होता है। बुलेट जाएगी आगे तो रिकॉइलिंग होगा पीछे की तरफ, सही है। हाँ, तो ये इसका आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है, कह रहे हैं मशीन गन। हाँ भाई, अब आ गई ए के फोर्टी सेवन, तड़ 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 तड़, है ना। सो ए के फोर्टी सेवन की बात हो रही है। Machine gun has a mass of 30 KG. The machine gun fires 35 gram bullets. Bullet का मास है 35 grams at a rate of 400 bullets per minute. 400 bullet per minute with a speed of 400 metre per second. Bullets की स्पीड भी पता है, 400 बुलेट एक मिनट में वो तड़ातड़ हाँ फायर करता है। What force must be applied to the gun so that gun is kept in motion? देखो यहाँ पे खेला क्या होता है, थोड़ा सा समझो, फील आएगा आपको और ज्यादा। जब भी, भी गन और बुलेट की बात किया जाता है ना बेटा, जब गन का मैकेनिज्म ऐसा होता है कि गन इस बुलेट के ऊपर फोर्स अप्लाई करता है, जिसकी वजह से बुलेट इतना तेजी से बाहर निकलता है, तो गन ने फोर्स लगाया बुलेट पर, तो न्यूटन के थर्ड लॉ के अकॉर्डिंग बुलेट भी फोर्स लगाता है किसके ऊपर, गन पर।
जो फोर्स, जो फोर्स बुलेट ने अप्लाई किया है गन के ऊपर, force applied by the bullet on gun, ठीक है, और ये जो फोर्स अप्लाई हुआ, force applied by gun on bullet, ये दोनों forces just equal and opposite होते हैं। इसी वजह से अगर मैं इस पूरे को एक सिस्टम मान लूँ, इस पूरे को एक सिस्टम मान लूँ, तो इस सिस्टम पर एक्सटर्नल फोर्स जीरो है। तो यहाँ पर एक्चुअलिटी में यह हो रहा होता है कि गन ने फोर्स लगाया बुलेट पर, बुलेट ने उतना ही इक्वल एंड अपोजिट फोर्स लगा दिया गन के ऊपर, राइट। तो as a system there net force is zero. यहाँ पर फोर्स है, ऐसा नहीं कि फोर्स ही नहीं है, लेकिन उन फोर्सेस का सम कितना हो गया, जीरो के बराबर। इसने फोर्स उस पे लगाया, उसने फोर्स इस पे लगाया है, तो नेट फोर्स बेटा यहाँ पर कितना हो गया है, जीरो के बराबर। अब यहाँ पर वही बात कह रहे हैं, what force is applied to the gun. तो गन पे फोर्स कौन लगा रहा था, बुलेट। तो बुलेट गन पे कितना फोर्स लगा रहा है ये हमसे पूछा गया है। चार ऑप्शंस आपके सामने हैं, पूरे पूरे 90 सेकंड्स का टाइम है, सॉल्व करो, सॉल्व कर लीजिए। हाँ, वीडियो को भैया दबा के शेयर करिए अपने सारे फ्रेंड्स के साथ, उनको भी बुलाइए, तब मजा आवे, है ना। F is equal to delta P by delta T होता है, ये एक बुलेट की वजह से। अगर ऐसे एन बुलेट्स हैं तो एन का मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, एन बुलेट्स हैं तो उनका मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर्स की वैल्यू देखो कितनी आएगी। 400 बुलेट पर मिनट है तो 400 बुलेट अपॉन 60 कर देंगे तो पर सेकेंड आ जाएगा। Multiplied by, multiplied by change in momentum कितना है तो अपॉन टाइम। बुलेट्स का मास है 35 ग्राम, 35 ग्राम की बुलेट है, ठीक है, इनटू उसकी वेलोसिटी कितनी है 400, राइट, इतने ग्राम, हाँ सही है, ये इसका मोमेंटम हो गया। बस इसी को I think solve करना है अपने को।
400 upon 60 multiplied by 35 multiplied by 400 divide by 1000, so 93.3, 93.33 newtons के बराबर। A option is absolutely right one. A option is absolutely right one. बोलो भाई, बात समझ में आई है क्या? केवल 7% बच्चा, यानी केवल एक बच्चे ने सही किया है और वो है समीर। समीर ने सही किया है, बाकी सबने गलत कर दिया है। तो भैया ऐसा आप लोगों ने क्यों किया? ऐसा मेरे प्यारे बच्चों आप लोगों ने क्यों किया है? देखो फोर्स जो यहां पर हो रहा है, देखो कोई भी एक बुलेट, मैं आपको सिखा रहा हूं, कोई भी एक बुलेट जब इस तरीके से मूव करती है आगे की तरफ, तो बुलेट का इनिशियल मोमेंटम बेटा कितना था? जीरो के बराबर। जैसे ही बुलेट आगे बढ़ती है उसका मोमेंटम कितना हो जाता है? एमवी के बराबर, right. So change in momentum, change in momentum कितना हुआ बेटा? Final momentum minus initial momentum, so that is MV, है ना। एक बुलेट की वजह से चेंज इन मोमेंटम कितना हुआ है? एमवी की वजह से, और total 400 bullets per minute, so total change in momentum अगर करोगे तो एन से मल्टीप्लाई होगा। टोटल चेंज इन मोमेंटम अगर आप निकालोगे सारी बुलेट्स की वजह से, तो that is N times MV, है ना, एन टाइम्स एमवी, तो N times MV upon time, तो ले ही चुके हैं हम लोग। आंसर आपको कमेंट में लिखना है, और कहां बताओगे भाई। A option is the right one. Next, next question. हाँ भाई, सो अब ये कुछ प्रोजेक्टाइल Motion की बात हो गई है, तो आ जाइए मैं आपको प्रोजेक्टाइल Motion के बारे में भी थोड़ा सिखाता हूं। प्रोजेक्टाइल Motion के बारे में भी आप लोगों को थोड़ा सा सिखाते हैं, क्योंकि आप लोग का भी इंटरेस्ट था कि सर प्रोजेक्टाइल Motion सिखा दो। कितने बच्चे प्रोजेक्टाइल Motion सीखना चाहते हैं, जल्दी से बता दो यार जरा। कितने बच्चे प्रोजेक्टाइल Motion सीखना चाहते हैं कि हाँ सर सिखा दो, थोड़ा सा बता दो, बताओ। न मन हो तो हम स्किप भी कर सकते हैं, हैं बच्चे पढ़ने वाले, सिखा दे, ठीक है। चलो देखो, प्रोजेक्टाइल Motion का मतलब क्या है। अगर कोई ऑब्जेक्ट है, जिस डायरेक्शन में ऑब्जेक्ट की इनिशियल स्पीड है, अगर उसी डायरेक्शन में आप एक्सेलरेशन भी प्रोवाइड कर दोगे तो इसी को एक्सेलरेशन बोलते हैं। जिस डायरेक्शन में स्पीड हो, अगर एक्सेलरेशन उसके अपोजिट डायरेक्शन में प्रोवाइड किया जाए तो इसको हम लोग रिटार्डेशन बोलते हैं, है ना।
जिधर की तरफ वेलोसिटी हो उधर ही एक्सेलरेशन अगर दे दिया जाए तो वो एक्सेलरेशन है, ऐसे में ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी बढ़ेगी। और जिधर वेलोसिटी उसके अपोजिट में एक्सेलरेशन दे दो तो रिटार्डेशन हो जाएगा, ऐसे में वेलोसिटी लगातार डिक्रीज हो रही होगी। लेकिन इन दोनों ही केसेस में ऑब्जेक्ट का जो Motion है वो स्ट्रेट लाइन Motion होगा। वेलोसिटी बढ़ रही होगी या घट रही होगी, बट Motion बेटा उसका कैसा होगा, स्ट्रेट लाइन Motion. तो सर प्रोजेक्टाइल क्या होता है? प्रोजेक्टाइल Motion का मतलब है कि अगर ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी, इनिशियल वेलोसिटी इधर की तरफ हो और एक्सेलरेशन आप किसी दूसरी डायरेक्शन में दे दो, एक्सेलरेशन आप इधर की तरफ दे दो, ठीक है, या नीचे की तरफ एक्सेलरेशन दे दो, यानी कि इनिशियल वेलोसिटी और एक्सेलरेशन के बीच में अगर कुछ भी एंगल है मेरे प्यारे बच्चों, इनिशियल वेलोसिटी और एक्सेलरेशन के बीच में अगर कुछ भी एंगल है, तो अब इस ऑब्जेक्ट का जो पाथ होगा वो एक कर्व्ड पाथ होगा, जिसको हम लोग प्रोजेक्टाइल Motion कहते हैं। तो ये ऑब्जेक्ट जो मूव तुम्हारा कर रहा होगा, ये ऑब्जेक्ट का पाथ कुछ, अ, इस तरह का पाथ हो जाएगा, ये ऑब्जेक्ट एक कर्व्ड पाथ पर मूव कर जाएगा, है ना। इसी को हम लोग प्रोजेक्टाइल पाथ बोलते हैं। इसी Motion को बेटा हम लोग प्रोजेक्टाइल Motion कहते हैं। This is projectile motion. तो आइए थोड़ा सा इन डेप्थ आपको सिखाते हैं और ज्यादा डिटेल में ले चल के आपको सिखाते हैं, ठीक है। मान लो एक ऑब्जेक्ट ओरिजिन पे रखा था, यहां पर हमने एक ऑब्जेक्ट को रखा हुआ था, इस ऑब्जेक्ट को मैंने एक इनिशियल स्पीड u दे दिया, making an angle theta with x direction. एक ऑब्जेक्ट, अक्षज जरा ध्यान से मेरी बात को सुनो, अगर मैंने किसी ऑब्जेक्ट को u velocity दिया making an angle theta with the horizontal, तो जैसे ही ऑब्जेक्ट अर्थ को छोड़ेगा, बोलो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी किधर लग रहा है बेटा, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी बोलो किधर लग रहा है, डाउनवर्ड्स। तो ये ऑब्जेक्ट हमेशा एक कर्व्ड पाथ पर मूव करता है, यही कर्व्ड पाथ पैराबोलिक पाथ कहलाता है या प्रोजेक्टाइल पाथ कहलाता है, यही प्रोजेक्टाइल Motion होता है। तो इसकी ये जो इनिशियल वेलोसिटी है, ये एंगल थीटा है, तो इधर की तरफ इसका कंपोनेंट हो जाता है u cos theta और इधर की तरफ कंपोनेंट हो जाता है u sin theta, ठीक। वेलोसिटी के दो कंपोनेंट हो जाते हैं, ये हमारा देखो x डायरेक्शन है, ये हमारा देखो y डायरेक्शन है, ठीक। तो यहां पर वेलोसिटी का x कंपोनेंट, वेलोसिटी का y कंपोनेंट। अगर मेरे प्यारे बच्चों मैं आपको हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में बताऊं।
अगर मैं आपको हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में अगर मैं आपको बताऊँ तो ऑब्जेक्ट की इनिशियल स्पीड कितनी है, u cos theta, ठीक, u cos theta, लेकिन एक्सेलरेशन x direction में जीरो है, यानी x direction में कोई भी एक्सेलरेशन इसके ऊपर नहीं लग रहा है, यानी x direction की जो इसकी वेलोसिटी होगी that velocity will be constant. X direction की वेलोसिटी बेटा कैसी होगी, कांस्टेंट, और वो वेलोसिटी लगातार कितनी बनी रहेगी, u cos theta. यानी ऑब्जेक्ट कहीं भी जाए x direction में ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी हमेशा उसकी कांस्टेंट बनी रहेगी, और वो कांस्टेंट वेलोसिटी कितनी है, u cos theta के बराबर। तो ऑब्जेक्ट यहां पर जब है तो भी u cos theta, जब ये ऑब्जेक्ट यहां पर पहुंचेगा ना तो भी हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी उसकी u cos theta ही रहेगी, जब वो यहां पर पहुंचेगा ना तो भी हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी उसकी u cos theta ही रहेगी, ठीक। तो चेंज यहां पर कौन सी वेलोसिटी हो रही है बेटा, y direction वाली। यानी कि अगर मैं वर्टिकल डायरेक्शन में देखूं, अगर मैं वर्टिकल डायरेक्शन में अगर चेक करूं तो इनिशियल वेलोसिटी y direction में है u sin theta, acceleration y direction में अगर मैं आपको बताऊं, अब देखो ऑब्जेक्ट जा रहा है ऊपर लेकिन अर्थ उसको खींच रहा है नीचे, तो ये कितना हो जाएगा हमारा माइनस जी के बराबर। एक्सेलरेशन की वैल्यू मेरे प्यारे बच्चों कितनी होगी, फटाफट जरा बता दीजिए कमेंट करके, that acceleration will be minus g. तो ऐसे में y direction की जो उसकी वेलोसिटी है वो डिक्रीजिंग होगी, जैसे जैसे ऑब्जेक्ट यहां से यहां पहुंचेगा उसकी वेलोसिटी घट रही होगी, इसके बाद उसकी वेलोसिटी लगातार इंक्रीज हो रही होगी। तो y direction के Motion में आप इक्वेशंस ऑफ Motion अप्लाई कर सकते हो। X direction के Motion में आपके पास सिर्फ एक फॉर्मूला है, वो है speed is equal to distance upon time. X direction के लिए सिर्फ एक फॉर्मूला, क्योंकि यूनिफॉर्म Motion है ना। तो what is projectile motion? Projectile motion के बारे में मैं यहां लिख रहा हूं। प्रोजेक्टाइल Motion क्या है? It is combination of, projectile motion is combination of uniform motion. ये जो Motion है ये कॉम्बिनेशन है uniform motion in x direction and non uniform motion and non uniform motion in y direction.
ठीक है, एक्स डायरेक्शन में यूनिफॉर्म और वाई डायरेक्शन में नॉन यूनिफॉर्म, राइट, जो होता है यही आपका प्रोजेक्टाइल Motion है। प्रोजेक्टाइल Motion में कुछ दो तीन हमारे पास फॉर्मूले हैं। सबसे पहला फॉर्मूला है यहां से यहां तक पहुंचने का टाइम, तो उसको कहा जाता है time period of projectile. Time period of the projectile, तो टाइम पीरियड प्रोजेक्टाइल की वैल्यू क्या होती है, two U sine theta by G. Time period of projectile की वैल्यू होती है two U sine theta upon G. अगला फॉर्मूला है रेंज ऑफ प्रोजेक्टाइल। देखो इनका डेरिवेशन आप क्लास 11 में पढ़ोगे, अभी मैं सिर्फ फॉर्मूला बता दे रहा हूं। U square sine two theta upon G, ये रेंज का फॉर्मूला है। अगला है मैक्सिमम हाइट का फॉर्मूला। रेंज ये होता है बेटा, प्रोजेक्टाइल को वहां से फेंका, मैक्सिमम कितनी दूरी पे जाकर के गिरेगा वो रेंज कहलाता है, ठीक। टोटल टाइम यहां से यहां तक का टाइम, और हाइट आप जान रहे हैं ये वाली हाइट है, राइट। तो हाइट की वैल्यू होती है U square sine square theta upon two G, ये हाइट का फॉर्मूला है। सो ये तीन, हाँ टाइम ऑफ फ्लाइट वही है, टाइम पीरियड और टाइम ऑफ फ्लाइट एक ही बात है बेटा, एक ही बात है, कोई अंतर नहीं है। ये तीन फॉर्मूले हैं आपके पास, ये तीन फॉर्मूले आपको पता होने चाहिए, राइट। बस ये तीन जाने रहो अभी फिलहाल, तो आपका काम चल जाएगा प्रोजेक्टाइल Motion में। अब आ जाओ प्रोजेक्टाइल पर बेस्ड आपके एनटीएससी पे देखो क्या क्वेश्चन आया है। क्वेश्चन है ball having total kinetic energy E is projected at an angle 45 degree with the horizontal. एक बॉल है उसको 45 डिग्री पर फेंका गया है, ये this angle is 45 degree. Its kinetic energy at the highest point of the projection is, यहां पर काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी? अगर यहां पर स्पीड u के बराबर है मेरे प्यारे बच्चों, तो यहां पर आपसे बोल रहे हैं काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी। चलो आंसर इट, एक मिनट का समय है आपके पास, आंसर करो बेटा। Kinetic energy at highest point कितना होगा? देखो यहां पर जो काइनेटिक एनर्जी है वो हाफ एम यू स्क्वायर है। अभी मैंने सिखाया था हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी बोलो you cos theta होगा तो you cos 45 हो जाएगा, इधर you sine 45 हो जाएगा, लेकिन उससे मतलब नहीं है। और हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी मैंने कहा था वो सेम रहती है, यानी यहां की वेलोसिटी भी you cos 45 ही है, है ना। तो इनिशियल काइनेटिक एनर्जी निकाल चुका हूँ, फाइनल काइनेटिक एनर्जी हो गई उस पॉइंट की, that is half m into u cos 45 का होल स्क्वायर। तो हाफ एम यू कॉस 45 यानी कि वन बाई रूट टू का होल स्क्वायर, तो it will become one by two of one by two M U square. One by two M U square initial kinetic energy उसको ई लिख सकते हैं, so that will become one by two E. तो करेक्ट ऑप्शन बेटा कौन सा हुआ? B option. करेक्ट ऑप्शन कौन सा हुआ? B option. B is the right answer. 66% बच्चों ने सही जवाब दिया है। आर्क, सांत्वना, हिमांशु, शौर्य, ऋतु, ऋषभ, शिवम और आर्यन। वेरी गुड गाइस, बहुत बढ़िया। तो ये था आपका प्रोजेक्टाइल पर बेस्ड क्वेश्चन। एक क्वेश्चन देखो हमारे पास और है, और हम लोग का ये स्टॉक क्वेश्चन का लगभग लगभग खत्म हो रहा है। दो तीन क्वेश्चंस अपने पास और हैं, तो आइए जरा इन क्वेश्चंस को भी देखते हैं, इन क्वेश्चंस में क्या है। कह रहे two bodies of masses m and 3m moving with the velocity of 3v and v। ये मास m है, ठीक है, और एक मास 3m है, moving with the velocities 3v and v respectively along same direction, collide with each other, दोनों कोलाइड कर गए। After collision they stick together and move with the velocity v in the same direction. Collision के बाद दोनों स्टिक कर गए, चिपक गए भैया। अब दोनों सेम वेलोसिटी v से मूव कर रहे हैं, आपको उस v की वैल्यू बतानी है, v की वैल्यू आपको बतानी है। एक मिनट का समय है, पूरे एक मिनट का समय है। देखो बेटा, कभी भी कोलिजन की बात अगर आपसे किया जा रहा हो मेरे प्यारे बच्चों, तो आप सभी को वहाँ पर कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम अप्लाई करना है। कोलिजन में कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम अप्लाई करना है, कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम अप्लाई करना है, right, conservation of momentum. So m1 u1 m2 u2 m1 v1 plus m2 v2। इसका मास m, उसकी स्पीड 3v, इनका मास 3m, उनकी स्पीड v। आफ्टर कोलिजन अगर स्टिक कर गए तो टोटल मास हो गया m प्लस थ्री एम और टोटल वेलोसिटी हो गई v के बराबर। तो three M V, three M V, six M V is equal to थ्री एम ऐड करेंगे four M capital V, M से एम कैंसिल, कैपिटल वी की वैल्यू आ गई सिक्स वी अपॉन फोर, यानी कैपिटल वी आ गया three V upon two. Three V upon two जैसा ऑप्शन हमारा बी पार्ट है, so B option is absolutely right. 57% बच्चों ने बिल्कुल सही जवाब दिया है। सबसे फास्ट हैं अनिल, शौर्य, सिंधुजा, सांत्वना, ऋतु, रौनक और फैजुल्ला और आर्क। ठीक है भाई, ठीक है, बात समझ में आ रही है मेरे प्यारे बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन देखो, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में कह रहे हैं सिंगल हॉरिजॉन्टल फोर्स एफ, एक एफ फोर्स हमने लगाया, is applied to a block of mass M1 which is in contact with another block of mass M2। ये M1 मास है, ये M2 मास है, दोनों कांटेक्ट में है, इसके ऊपर एफ फोर्स हमने अप्लाई किया है। If the surfaces are frictionless, force between the block is, दोनों ब्लॉक्स के बीच का फोर्स क्या होगा। देखो अगर मैं इस कैपिटल M1 वाले ब्लॉक की बात करूं तो बेटा इस पर आपने इधर से फोर्स अप्लाई किया है, स्मॉल, और ये जो M2 वाला फोर्स है इसकी मैं बात करूं तो जरा ध्यान से देखो, तुमने इसके ऊपर फोर्स अप्लाई किया होगा, ठीक, क्योंकि ये दोनों ऑब्जेक्ट्स कांटेक्ट में है, कोई भी दो ऑब्जेक्ट्स अगर कभी भी कांटेक्ट में होते हैं तो दोनों एक दूसरे के ऊपर रिएक्शन का फोर्स बेटा अप्लाई करते हैं। M2 वाला इसके ऊपर फोर्स इधर अप्लाई करेगा तो M1 वाला इसके ऊपर इधर की तरफ फोर्स अप्लाई कर रहा होगा। ये फोर्स रिएक्शन का फोर्स कहलाता है, इसको मैं आर लिख रहा हूं, और ये फोर्स हमेशा इक्वल एंड ऑपोजिट होता है। तो यहां पर क्वेश्चन में हमसे वही रिएक्शन वाला फोर्स पूछा जा रहा है कि आखिर रिएक्शन वाला फोर्स कितना होगा। आइए देखते हैं आप में से कौन बच्चा इसको बिल्कुल सही कर पाता है। सॉल्व इट। रिएक्शन का फोर्स देखो, ये कैपिटल एफ फोर्स जो है, this is responsible for motion of both blocks. दोनों ब्लॉक्स के Motion के लिए अगर कोई फोर्स रिस्पॉन्सिबल है तो वो कैपिटल एफ फोर्स है। So that capital F force must be equal to M1 plus M2 times A. तो ये ए हमें मिल गया जो कि दोनों ब्लॉक्स का एक्सेलरेशन है। हमको ए मिल गया जो कि दोनों है मेरे प्यारे बच्चों एक्सेलरेशन है। तो इन दोनों ब्लॉक्स का एक्सेलरेशन अपने को पता है। अब आप लोग जरा ध्यान से चीजों को समझो।
इस वाले ब्लॉक को, M2 वाले ब्लॉक को मूव कराने वाला फोर्स बोलो कौन है? कमेंट करो। M2 वाले ब्लॉक को मूव कराने वाला, M2 वाले ब्लॉक पर फोर्स कौन सा है? F वाला या R वाला? कौन सा फोर्स है जो F2 को, सॉरी M2 वाले मास को मूव कराएगा? बताओ। केवल R फोर्स, केवल R है जो इस M2 को आगे ले जाता है। M1 को आगे ले जाने वाला F है, लेकिन M2 को आगे ले जाने वाला R है। तो बोलो R is equal to M2 into A होना चाहिए। तो R is equal to M2 into A, और एक्सेलरेशन की वैल्यू मैं निकाल चुका हूं। तो करेक्ट आंसर कौन सा है? M2F upon M1 plus M2। That means C option is absolutely right one. 50% बच्चों ने सही जवाब दिया है। सो हर्ष, सिंधुजा, आर्क, शिवम, यशवंत, फैजुल्ला, हिमांशु, ये बच्चों ने जो है सही जवाब दिया है। बोलो फील आया क्वेश्चन का कि नहीं आया? मेरे प्यारे नन्हे मुन्ने बच्चों, एक क्वेश्चन आ जाइए, आखिरी क्वेश्चन पूरी एनर्जी के साथ, last question with full energy, सभी लोग बता दो, बहुत आसान है। Momentum of an object at, at a given instant is independent of its. Momentum जो है इनमें से किस चीज पर इंडिपेंडेंट है? इनर्शिया, स्पीड, वेलोसिटी या फिर एक्सेलरेशन। 45 सेकंड्स का टाइम है, आंसर इट। मोमेंटम इनमें से किस चीज पर डिपेंड मेरे प्यारे नन्हे मुन्ने बच्चों नहीं करता है? मोमेंटम किस चीज पर डिपेंड नहीं करता है? मोमेंटम का मतलब होता है मास इनटू वेलोसिटी। इनर्शिया का लेना देना ऑब्जेक्ट के मास से है। ऑब्जेक्ट स्ट्रेट लाइन में चल रहा है तो स्पीड वेलोसिटी वैसे भी सेम है, यानी कि लेना देना किससे नहीं है भैया? एक्सेलरेशन से। लेना देना किससे नहीं है? एक्सेलरेशन से। केवल 17% बच्चों ने सही किया है, बाकी लोगों ने गलत कर दिया, देख लो। इंडिपेंडेंट मैक्सिमम बच्चे 41% बच्चों ने वेलोसिटी टिक किया है। क्यों? क्योंकि उनको यह समझ में आया कि मोमेंटम किस चीज पर डिपेंड करता है। भाई क्वेश्चन बहुत ध्यान से बेटा सुना करो, नहीं तो गलती हमेशा होएगी। सो यशवंत, निरुपमा और हिमांशु, केवल 3 बच्चों ने इस क्वेश्चन को सही किया है। मेरे प्यारे बच्चों, ये था एक क्वेश्चन और है, एक क्वेश्चन और है, चलो हाँ, that was second last question है ना, लास्ट क्वेश्चन आ जाओ, एक क्वेश्चन और है हमारे पास। If the momentum of a moving body is increased by 50%, अगर मोमेंटम 50% बढ़ा दिया जाए, then kinetic energy will increase by. Momentum को अगर 50% बढ़ा दिया जाए तो काइनेटिक एनर्जी पर क्या फर्क पड़ेगा? ठीक है, बताओ जरा, सोचो। तब तक मैं आपको एक चीज बताता हूं। काइनेटिक एनर्जी होती है हाफ एम वी स्क्वायर। अगर मास का मल्टीप्लाई और मास का डिवाइड कर दूं तो ये बन जाएगा एम वी का whole square upon two M. इसी को बोल सकते हैं मोमेंटम का स्क्वायर अपॉन टू एम। तो एक फार्मूला आ गया। काइनेटिक एनर्जी का मतलब होता है P square by two M. इस फार्मूले का यूज करो। Kinetic energy is equal to P square by two M. कह रहे हैं मोमेंटम को 50% बढ़ा दें तो काइनेटिक एनर्जी का क्या होगा? नई काइनेटिक एनर्जी के डैश, मोमेंटम अगर 50% बढ़ गया तो P और P by two और ऐड जाएगा, मास सेम है, three P by two, so nine P square by four upon two M, so nine by eight P square by M, ठीक। और परसेंटेज चेंज का मतलब होता है delta K upon K into hundred, so that will be nine P square upon eight M minus P square upon two M upon original value P square upon two M multiplied by hundred. तो एलसीएम तुम्हारा आ जाएगा एट एम, तो बन जाएगा nine P square minus four P square upon P square upon two M into hundred. तो five P square, P square तो कैंसिल ही हो जाना है, इधर से बचेगा फाइव, ये एट है, ये भी कैंसिल होगा, फोर आएगा, five by four multiplied by hundred, ये इसको काटेगा पच्चीस। सो काइनेटिक एनर्जी में जो चेंज आएगा वो 125% का आएगा। काइनेटिक एनर्जी में जो चेंज आएगा वो कितना आएगा, 125% का चेंज आने वाला है, 125%। 44% बच्चों ने सही किया है। यशवंत, ऋतु, राज, सुप्रभा, भावेश, हर्षित, हर्ष, सिंधुजा, ठीक है। क्या आप लोग को समझ में आया है यहाँ पे क्या किया गया है बेटा?
बोलो भाई, क्या आपको समझ में आया है क्या किया गया? देखो काइनेटिक एनर्जी जो होता है उसका एक रिलेशन है मोमेंटम के साथ कि kinetic energy is P square by two M, right. तो वही हमने यूज किया कि पहले काइनेटिक एनर्जी इतना था, अगर मोमेंटम को 50% बढ़ा दिया जाए तो मोमेंटम की फाइनल वैल्यू कितनी हो जाएगी भाई? इनिशियल मोमेंटम प्लस मोमेंटम का 50%, ठीक है। तो ये कटेगा 2 आएगा, तो ये बटा बन जाएगा three P by two, three P by two. तो P plus P by two यानी three P by two, three P by two का स्क्वायर करोगे तो nine by four P square बनेगा, टू एम एन, तो nine by eight P square by M. बस final minus initial upon initial into hundred, simplify कर लिया, वैल्यू आ गई है 125%। क्लियर है क्या? क्लियर है क्या? सो, ये था हमारा आज का सेशन। आज के सेशन में हम लोगों ने दो चैप्टर्स को फुल डिटेल में कंप्लीट किया है। पहला है Motion चैप्टर, दूसरा है force and laws of motion, right. So आज के सेशन में मेरे प्यारे बच्चों हम लोग यहीं तक रखते हैं। नेक्स्ट सेशन में आगे आपको आकाश सर, अ, 9th के जो बाकी चैप्टर्स हैं यानी कि वर्क, एनर्जी, साउंड, ग्रेविटेशन, ये तीन चैप्टर्स को आकाश सर कंप्लीट कराएँगे। मैं फिर से आपसे मिलूँगा नेक्स्ट वीक यानी कि 5 अक्टूबर को। 5 अक्टूबर को मैं और रक्षक सर हम दोनों लोग मिलकर के क्लास 10th का आपका जो सिलेबस है Olympiad के लिए उसकी बात हम लोग करेंगे, राइट। सो मेरे प्यारे नन्हे मुन्ने बच्चों, मिलते हैं अपने अगले सेशन में जो कि क्लास 10th वाला सेशन रहेगा। तब तक के लिए good bye and take care. अच्छा, फाइनल लीडर बोर्ड भी दिखा देते हैं भाई। Final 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 leader board यहां पर कहां है? ये है। हाँ भाई। सो आज की क्लास में पहले नंबर पर है हिमांशु, फिर अनिल है, युविक्स, फिर आर्क है, ऋतु है, हर्ष, यशवंत, आर्यन, श्रेयश और ये आर्यन। तो ये टॉप 10 स्टूडेंट्स हैं, 440 ये इनके मार्क्स बन रहे हैं। ठीक है भाई। नेक्स्ट सेशन Physics का आएगा 5 अक्टूबर को। मैं रहूँगा, रक्षक सर रहेंगे, हम दोनों टीचर्स मिलकर के आपको क्लास 10th का पूरा सिलेबस एक ही दिन में कंप्लीट करेंगे, राइट। सो मेरे प्यारे नन्हे मुन्ने बच्चों, मिलते हैं भैया अपनी अगली क्लास में। जरा एक बार सभी लोग ये वीडियो एंड होने के बाद कमेंट में, अभी लाइव चैट नहीं, लाइव चैट तो यार गायब हो जाएगा, कमेंट में आप सभी लोग जरूर बताइएगा कि ये सेशन कैसा लगा आप सभी लोगों को, और वीडियो लाइक ना किया हो तो अभी तक लाइक कर देना, और सभी लोग कमेंट करके जरूर बताएँगे, फिर मैं आपका कमेंट्स पढ़ने वाला हूं। मिलते हैं भैया नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए good bye and take care.